सर हमारा चैप्टर है प्रेफरेंस शेयर, हमारा चैप्टर है प्रेफरेंस शेयर, इसके अंदर हमें कितने टॉपिक कवर करने हैं और करने चाहिए। आप जब पढ़ने बैठोगे तो ये बातें आपको पता होना चाहिए कि सर इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है और कितने टॉपिक्स हैं। इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले हमें पढ़ना होता है आपका redemption, redemption of preference share, redemption of preference share. Sir redemption किस तरीके का? जब सिंपल आपका होता है आउट ऑफ प्रॉफिट, सिर्फ आउट ऑफ प्रॉफिट, यानी सर जब आप रिडम्पशन करते हो आउट ऑफ प्रॉफिट तो इस सिचुएशन में हमें सिर्फ सीआरआर बना के रिडम्पशन करना होता है, जो कि हमने सीखा है। क्या बना के? सीआरआर। दूसरे टॉपिक पे चलें तो रिडम्पशन कैसे होगा सर? दूसरे टॉपिक की बात करें तो रिडम्पशन जो होने वाला है, दूसरे टॉपिक की बात करें तो जो रिडम्पशन होने वाला है वो कैसे होगा? वो हो सकता है हमारा आउट ऑफ फ्रेश इशू, वो हो सकता है आउट ऑफ फ्रेश इशू। मतलब सर हम जो आपके प्रेफरेंस शेयर के रिडीम करेंगे बदले में सारा फ्रेश इशू करेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में हमें जो कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व एक अकाउंट बनता है उसे बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। दोनों पॉइंट सीख लिया। तीसरा पॉइंट हमें इसमें सीखना होता है सर, जब रिडम्पशन करते हैं हम, रिडम्पशन जब करते हैं हम, और जब रिडम्पशन करेंगे तो यहाँ पे कुछ चीजें और एड ऑन हो जाएगी जिसका हमें ख्याल रखना है। जैसे आप प्रेफरेंस शेयर को तो रिडीम करोगे ही करोगे, साथ के साथ इसके हमें प्रेफरेंस शेयर को तो हम कैपिटल को तो रिडीम करेंगे, साथ के साथ हमें कुछ बातें सीखनी पड़ेगी, जैसे बोनस। सर बोनस के साथ साथ आपको शेयर फोरफीचर भी थोड़ा पता होना चाहिए, शेयर फोरफीचर भी थोड़ा पता होना चाहिए। सर जब ये वाला सीख लेते हैं तो हमें सीखना होता है redemption by conversion, redemption by conversion, redemption by conversion, जो कि हमने कैसे करना है नहीं करना है वो बातें देख ली। जैसे ही रिडम्पशन बाय कन्वर्जन खत्म होता है तो एक और लास्ट टॉपिक बच जाता है इसमें सीखने वाला। सर वो क्या टॉपिक बचता है सर इसमें सीखने वाला? सर इसमें लास्ट टॉपिक बन जाता है इक्वेशन मेथड।
Equation method. Last topic बच जाता है सर यहाँ पे इक्वेशन मेथड। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, जब कभी भी हम रिडेम्पशन ऑफ चैप्टर करेंगे तो ये टॉपिक हमें करने हैं इसके अंदर कवर। जब हम ये सारे टॉपिक कर लेते हैं और कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं तब जाके हमारा पूरा चैप्टर क्या हो जाता है, यहाँ पे खत्म हो जाता है। मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से यहाँ तक आपको पॉइंट क्लियर, मतलब क्या पढ़ने, पढ़ना चाहिए हमें इस चैप्टर में क्लियर होगा। एक न्यू चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं और ये आपने अभी से पहले नहीं करा हुआ। हालाँकि मैं यूनिट वन एक बार डिस्क्राइब करता हूं आपका। जो यूनिट नंबर वन है ना, उसमें पहला चैप्टर है शेयर कैपिटल, ठीक है। दूसरा चैप्टर है हमारा ESOP, employ stock option plan. तीसरे चैप्टर की मैं बात करूं तो यहां पे आ जाता है बाय बैक। चौथे चैप्टर का मैं बात करूं तो आ जाता है बोनस। पांचवें चैप्टर की मैं बात करूं तो राइट इशू। छठे चैप्टर की मैं बात करूं तो redemption of preference share, redemption of preference share. ये ना हमारा पूरा यूनिट है एक, यूनिट वन, जिसके ऊपर हम ये पूरा हमारा यूनिट है यूनिट वन। इसमें से एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही आते हैं। सर कितने नंबर का इसमें से सवाल बन के आएगा एग्जाम में? तो इसमें से हमेशा ऑलवेज जो बन के आएगा आपके एग्जाम में वो फिफ्टीन मार्क्स का। अब कौन सा आएगा हम ये नहीं कह सकते। इस यूनिट में से हमने ये वाले चैप्टर अभी अभी जो चल रहा था हमारा, अब ये चैप्टर अकेला अलग कर दो और ये सारे चैप्टर अलग कर दो, बात बराबर है। यानी सर अगर मैं बात करूं ना तो ये तीनों चैप्टर आपका वन डे में खत्म होता है और ये वाला चैप्टर आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम थ्री डेज में, और थ्री प्लस में मैं टू लेके चलूंगा मैं। सर थ्री प्लस में टू किस लिए? क्योंकि ये वाले जो चैप्टर है ना सारे छोटे छोटे हैं, एक दूसरे से लिंक है। और फाइनली जब ये वाला चैप्टर आएगा ना तो इसके अंदर आपका इस चैप्टर का भी थोड़ा बहुत आ जाएगा, इस चैप्टर का भी आ जाएगा, इस चैप्टर का भी आ जाएगा और इस चैप्टर का भी आ जाएगा, इसमें सारा इनकॉर्पोरेट हो जाएगा। तो मैं ना ये वाले चैप्टर आप सभी बच्चों को, ये वाला चैप्टर मैं वन डे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन सभी चैप्टर को दो दिन जो मैंने एक्स्ट्रा आपसे मांगा है ये इसी में मैं कवर कर लूँगा। यानी जब मैं रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर करूँगा ना तो उसी टाइम पे मैं बोनस इशू भी समझा दूँगा, बायबैक भी समझा दूँगा और आपका राइट इशू भी इसी टाइम पे समझाऊँगा जब हम ये चैप्टर पढ़ रहे होंगे ड्यूरिंग द आपका ड्यूरेशन में। फिर जैसे ही ये चैप्टर के सारे क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लेंगे, जो भी 15-17 क्वेश्चन है कंप्लीट करेंगे, फिर हम इस पे आएँगे ना, तो इस पे बस मुझे आपको बताना है कि देखो ये चीजें कर रखा है, आपको आता होगा ये चैप्टर। तो इन चैप्टर के अंदर मच मोर टाइम हमें इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए मैंने सबसे पहले जो चैप्टर पिक किया है यूनिट वन का, वो करा है रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर। और ये इसके अंदर से मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होता है कि 15 नंबर का सवाल पूछा जाए, क्योंकि 15 और 15 और करके आएगा, ऐसा रहेगा, तो इसमें से चांसेस है 15 का पूछा जाए आपका, ठीक है ना। तो जब हम स्टडी कर रहे हैं तो क्लियर रहना, कोई बच्चा बीच में ये सोच के परेशान बिल्कुल भी ना हो कि सर हमारा बोनस इशू तो कराए नहीं, बायबैक तो कराए नहीं, या फिर आपने इसॉप का टॉपिक तो छोड़ दिया है। हाँ, जो इशू ऑफ शेयर्स है उसके अंदर इंटरेस्ट वाला टॉपिक मैं वीडियो अरेंज करके डालूँगा और उसके अलग से मैं डाउट सेशन लूँगा, मैं उसका, उसको इससे कंबाइन मत करना। लेकिन जब मैं ये चैप्टर आऊँगा तो मैं ये सारे टॉपिक्स कवर कर लूँगा। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, बुक के हिसाब से सीक्वेंस से चले जाते हैं और वो बोलते हैं सर शेयर कैपिटल कराया तो आप इसॉप क्या नहीं कराओगे, क्या सर बायबैक नहीं कराओगे। इसलिए मैंने चैप्टर लिख दिया, हम ये सारा चैप्टर जब तक कंप्लीट नहीं करेंगे इस यूनिट को छोड़ने वाले नहीं है, दूसरे यूनिट पे नहीं जाएँगे। तो हम कर रहे हैं पहले start redemption of preference share. हमारा है chapter redemption of preference share. तो सर अगर रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर की हम बात करें, redemption of preference share, redemption of preference share, तो सबसे पहले हमें जानना होगा सर शेयर के कैटेगरी और शेयर कितने तरीके का होता है। तो अगर मैं बात करूँ ना कंपनी का, किसी भी कंपनी के बारे में बात करें, हम बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे। अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी ना अपना शेयर कैपिटल रजिस्ट्रेशन करवाता है और इस रजिस्ट्रेशन को ही हम पता है क्या बोलते हैं, ऑथराइज कैपिटल।
इसको क्या बोलते हैं हम? ऑथराइज कैपिटल। और सर जब हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, जो भी नंबर ऑफ शेयर्स हो, तो इस ऑथराइज कैपिटल के अंदर दोनों बातें जुड़ी होती है। इसके अंदर इक्विटी शेयर कैपिटल भी होता है हमारा, और इसके अंदर हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी होता है। दोनों ही होता है, इसमें इक्विटी शेयर कैपिटल भी होता है और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी होता है इसमें। तो सर इसमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी है और इक्विटी शेयर कैपिटल भी है। अब ये ऑथराइज में है। अब हम इक्विटी में से ना कुछ पार्ट इशू कर देते हैं, जिसको हम बोलते हैं इशूड कैपिटल, जो हम चैप्टर अभी तक पढ़ रहे थे इसमें पढ़ रहे थे। और प्रेफरेंस शेयर में से भी कुछ शेयर हम इशू कर देते हैं, इसमें से भी कुछ शेयर इशू कर देते हैं, जो कि आज हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। मजे की बात है सर, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस देखिएगा, इन दोनों में डिफरेंस यह है कि इस वाले के अंदर डिविडेंड की हम बात करें ना, तो डिविडेंड यहां पे फिक्स नहीं होता, यहां पे डिविडेंड फिक्स नहीं होता, और यहां पे डिविडेंड पहले से ही फिक्स होता है, यहां पे पहले से ही डिविडेंड फिक्स होता है। यानी अगर कंपनी ने एक लाख रुपए कमाया है तो एक लाख रुपए के प्रॉफिट दो लोगों में बट जाते हैं, एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पास चला जाता है पैसा, एक इक्विटी शेयर होल्डर। लेकिन सर पहले किसके पास जाएगा? तो पहले जाएगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पास। तो प्रेफरेंस का मतलब यही हो गया प्रायोरिटी। और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकेला ऐसे नहीं लिखा होता, इसके आगे जरूर लिखा होता है कोई ना कोई सर्टेन परसेंटेज, जैसे कि मैंने यहां पे लिख दिया है दस परसेंट। अगर मैंने यहां दस परसेंट लिखा है तो इसका मतलब सर अगर आपका एक लाख रुपए का प्रेफरेंस शेयर है, अगर आपका एक लाख रुपए का प्रेफरेंस शेयर है तो इस पे दस परसेंट का डिविडेंड पहले इस एक लाख में से दस हजार रुपए इसके खाते में चला जाएगा। अब जो बचेगा नब्बे हजार रुपए, वो नब्बे हजार रुपए डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा बिटवीन इक्विटी शेयर होल्डर में। यानी अगर हम इक्विटी शेयर होल्डर मान के चले के दस हजार है सर, तो बिल्कुल ये जो नब्बे हजार है ये दस हजार लोगों में डिवाइड हो जाएगा, that is आपका, आ, नाइन रुपीज, नाइन ही आएगा ना, हाँ नाइन रुपीज हर किसी को डिविडेंड मिल जाएगा। तो ये हो गया प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड और ये हो गया इक्विटी शेयर डिविडेंड, ठीक है। तो अब इन दोनों में डिफरेंस, हमारे एग्जाम में डिफरेंस नहीं पूछा जाता। अब प्रेफरेंस शेयर के अंदर भी दो पार्ट होता है हमारा, एक होता है हमारा क्यूमुलेटिव, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव। तो अगर मैं प्रेफरेंस शेयर के टाइप की पूछा जाए मेरे से, सर प्रेफरेंस शेयर होता है कितने टाइप का है, तो हम दो तरीके का प्रेफरेंस शेयर इशू करते हैं। सर दो तरीके का प्रेफरेंस शेयर कौन सा इशू कर देते हो, एक कर देते हैं क्यूमुलेटिव, एक कर देते हैं नॉन क्यूमुलेटिव।
सर इन दोनों में फर्क क्या है क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव में? अब जिस साल प्रॉफिट होगा सिर्फ उसी साल हम कंपनी डिविडेंड देंगे अपने डिबेंचर शेयर होल्डर को। अगर आपका नॉन क्यूमुलेटिव है तो मान लेते हैं जीरो वन ईयर के अंदर हमारा जीरो वन ईयर के अंदर कंपनी लॉस में रही, तो ऐसे सिचुएशन में ना तो इक्विटी वाले को डिविडेंड कभी मिलने वाला है इस साल में और ना ही किसको मिलेगा। लेकिन अगर क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर की बात करें तो जीरो वन ईयर में अगर कंपनी किसमें रही, लॉस में रही, तो इस साल मान लेते हैं इसका डिविडेंड दस हजार बन रहा है, तो इन फ्यूचर जब कभी भी कंपनी प्रॉफिट में आएगी तो जितना पुराना डिविडेंड इसका नहीं मिल पाया था उन सभी को जोड़ करके उसको डिविडेंड दिया जाएगा। That is क्या हो गया, क्यूमुलेटिव। क्या कर दिया हमने, जोड़ दिया। और नॉन क्यूमुलेटिव में जिस साल आपको लॉस होने की वजह से नहीं मिला डिविडेंड, भूल जाइए, वो डिविडेंड आपको कभी भी मिलेगा। सर जब जब इक्विटी शेयर था ही तो प्रेफरेंस शेयर लाने की क्या जरूरत हुई? अपने वोटिंग पावर को डाइल्यूट करने के लिए। प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पास पावर कम होता है compare to equity share holder, यानी ये भी एक तरीके से कंपनी का ऑनर ही है, लेकिन इतना ज्यादा पावर नहीं होता, इसको वोटिंग पावर नहीं मिलता, इसको वोटिंग पावर मिल जाता है। मतलब किसी चीज में कंपनी में कोई ज्यादा मेजर चेंजेस करना हो ना तो इक्विटी शेयर वाले मीटिंग बिठा के कर सकते हैं, लेकिन प्रेफरेंस शेयर वाले के पास राइट नहीं है कि वो कर सकते हैं। तो सर प्रेफरेंस शेयर इशू ही क्यों किया जाता है? कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका इन्वेस्टमेंट करने का थॉट ये होता है कि हमें फिक्स अमाउंट तो मिले एटलीस्ट। अब दो तरीके के, मैंने बोला भैया यहाँ करोगे तो दस परसेंट फिक्स मिलेगा ही मिलेगा, और यहाँ कुछ नहीं पता बीस भी मिल जाए और जीरो भी, तो आप यहीं पे जाना पसंद करोगे, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में प्रेफरेंस शेयर, तो लॉ क्या कहता है इस सिचुएशन में जो हमारा प्रेफरेंस शेयर है, प्रेफरेंस शेयर में हमारा एक लॉ और एक कानून बनाया गया स्पेशली गवर्नमेंट का। हमारा यहाँ पे सेक्शन लेके आया गया सेक्शन 55, सेक्शन 55 लाया गया, और ये सेक्शन 55 लाया गया कि आप प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करोगे। प्रेफरेंस शेयर को आप क्या करने वाले हो, रिडीम। मैंने बोला सर मैंने इशू तो कर दिया, बोला आप जब कभी भी इशू करोगे ना किसी भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, जब कभी भी इशू करोगे तो आप उसके पैसे रिटर्न करना कंपलसरी है, आपको इसके पैसे रिटर्न करने होंगे एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद। ऐसा नहीं है इक्विटी में, ऐसा नहीं है आपने मेरी कंपनी में पैसे लगाए मैं कभी आपके पैसे वापसी ही नहीं करूँगा, मेरी मर्जी। अगर मेरी इच्छा बनती है बीच में कि मैं वापस करना चाहता हूं तो फाइन कर दूँगा, मेरा मन नहीं कर रहा वापस करने का, मेरे पास नहीं है, हम, हम नहीं करेंगे। लेकिन प्रेफरेंस शेयर में नहीं है। प्रेफरेंस शेयर में कंपनी ने बोला कि भैया आप जब पैसे लोगे ना तो सेक्शन 55 लेके आए किसका सर, कंपनी एक्ट का।
कंपनी एक्ट 2013। हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं सर रिडम्पशन की बात कर रहे हैं, तो हमें ये सेक्शन का ज्यादा ध्यान रखना ज्यादा जरूरी है। इशू का पार्ट हमारे सिलेबस में है ही नहीं, और इशू क्या होता है, जैसे इक्विटी करते हैं वहां पे बस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल लगा दिया जाता है और कोई फर्क नहीं है। तो बोला गया सर आपको ना इस प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसे रिटर्न करने हैं। रिटर्न करने, जब हम किसी के पैसे रिटर्न कर देते हैं ना, अगर हम किसी का पैसा क्या कर दें, रिटर्न कर दें, तो उसी को बोला जाता है, जब किसी के पैसे को रिटर्न करते हैं तो उसी को बोला जाता है रिडम्पशन करना। पहले तो पॉइंट क्लियर होना चाहिए, उसी को क्या बोलते हैं हम, रिडम्पशन। सर अब उसके पैसे आपको रिटर्न करने जरूरी हैं। जब आपको उसके पैसे रिटर्न करने तो कब करने हैं? लॉ कहता है सर उसके पैसे आप 20 साल के अंदर अंदर रिटर्न करिए। आप किसी भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पैसे को अपने पास इन्वेस्टमेंट के रूप में 20 साल से ज्यादा टाइम के लिए रख ही नहीं सकते, ये लॉ नहीं अलाउड करता। मान लेता हूं आपसे मैंने प्रेफरेंस शेयर करा, प्रेफरेंस शेयर आपने मेरी कंपनी में पैसे लगाए, कितने पैसे लगाए सर? आपने लगा दिए 10 लाख। उस 10 लाख पे हर साल तो मैं डिविडेंड दे ही रहा हूं, आपके पैसे मुझे 20 साल के रिटर्न करने हैं। अगर 20 साल तक मैंने रिटर्न नहीं करा तो हमारे ऊपर कंपनी एक्ट एक्शन लेगी और हमारी कंपनी पे पेनल्टी फाइन भी लगाया जाएगा। लेकिन लॉ ने बोला सर 20 साल, लेकिन सम कंपनी ऐसे हैं, कुछ कंपनी ऐसे हैं जहां पे ये टाइम पीरियड हम 20 साल नहीं देंगे, उसके बजाय हम कितना दे देंगे, 30 ईयर। कुछ ऐसी कंपनी है जिसको हम थोड़ा ज्यादा रिलैक्सेशन देंगे कि अपने प्रेफरेंस शेयर होल्डर के पैसे कि कब वापस कर सकते हो, 30 साल बाद। सर ऐसे कौन से कंपनी है? कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, पावर जनरेशन कंपनी है, पेट्रोलियम कंपनी है, तो ऐसे कंपनी क्या कर सकते हैं, उसके पैसे को रिफंड कर सकते हैं 30 साल में। सर अगर वो 30 साल में रि-, रि-, रिफंड करेंगे तो कोई कंडीशन भी है? जी हाँ, इसके ऊपर कंडीशन लगाया गया कि आपको 30 साल का टेन्योर तभी दिया जाएगा, आपको हर साल, हर साल लगभग लगभग 10% पार्ट भी आपको रिडीम करना है। यानी आपको 30 साल के टाइम दिया गया तो 20 साल के एक्सपायरी जैसे खत्म होगा, जैसे ये एक्सपायरी खत्म हो जाता है उसके बाद आपको हर साल 10 10 10% करके खत्म करना है और 10 सालों में पूरा कंप्लीट ही कर देना है। समझे क्या क्राइटेरिया रखा गया? यानी सर ऐसा नहीं है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है तो 30वें साल में पैसा रिटर्न, नहीं, आपको पैसा रिटर्न करना स्टार्ट कर देना होगा कब, 20 साल के एक्सपायरी के बाद। और 20 साल के एक्सपायरी के बाद जब आपके रिटर्न करना हम स्टार्ट करेंगे तो 10-10% मिनिमम क्राइटेरिया, आप चाहो तो 21वें साल में पूरा रिटर्न कर दो, आप चाहते हो 5वें साल में प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पैसा वापस करना तो पूरा करिए, कोई लॉ आपको मना नहीं करेगा, लेकिन इससे ज्यादा टाइम के बाद मना करेगा लॉ आपको। तो सर ये कुछ लॉ हैं जो कि हमें पढ़ना है। ये सारी बातें कहां लिखा हुआ है, सेक्शन 55 में।
अब मजे की बात है सेक्शन 55 में यह भी लिखा है, और इसके बाद सेक्शन 55 एक बात तो ये बोलता है 20 साल वाली बात, दूसरी बात क्या बोलता है सेक्शन 55 के आप जब कभी भी रिडीम करेंगे तो fully paid up, fully paid up share, ऐसा नहीं कि आप पार्टली पेड अप शेयर को भी रिडीम कर लें, आप फुल्ली पेड अप शेयर्स को ही रिडीम करेंगे। रिडीम करने का मतलब क्या है? पैसे वापस करना। अब चैलेंज हमारे पास निकल के आता है, सर आप रिडीम तो करोगे, तो रिडीम जब आप करोगे तो पैसे दोगे कहां से आप इनको? आपको रिडीम करोगे तो दोगे कहां से? तो बोला भैया इनको गवर्न सेक्शन 55 करता है, तो सेक्शन 55 ही आपको बताएगा कि पैसे कहां से आएंगे। उन्होंने बोला इसके पैसे को रिटर्न करने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन अवेलेबल है। तीन ऑप्शन अवेलेबल दिया उन्होंने। सर तीन ऑप्शन कौन सा अवेलेबल दिया उसने? नंबर वन कहा कि आप इनके पैसे को, नंबर दो और एक ले लेते हैं नंबर तीन, तीन ऑप्शन दिए उन्होंने। बोला सर सबसे पहले आपके पास ऑप्शन नंबर वन अवेलेबल है कि आप ऐसा करिए, आप इसके पैसे को रिटर्न करना चाहते हैं अगर, तो आप ना आउट ऑफ प्रॉफिट कर दीजिए, यानी आपके पास प्रॉफिट कमा कमा के जो पैसा आप इकट्ठा कर रहे हैं ना, उस प्रॉफिट में अगर आपके पास बैलेंस अवेलेबल है तो वहां से आप इसको रिडीम कर दीजिए, मतलब उसके पैसे लौटाने हैं ना तो उस प्रॉफिट में से निकाल के दे दीजिए। दूसरा बोला गया अगर आप प्रॉफिट नहीं कर सकते तो आपको करना होगा फ्रेश इशू। फ्रेश इशू यानी आप नए और शेयर इशू करके पैसा जमा करिए और उनको लौटा दीजिए, किसको? पुराने वाले को। अब जब नए फ्रेश इशू को लौटाने की बात आई तो यहां दो कंफ्यूजन क्रिएट हुआ, सर हम कौन से वाले नए इशू करेंगे? क्या हम यहां पे प्रेफरेंस शेयर इशू करेंगे हम, क्या हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इशू करेंगे या फिर इक्विटी शेयर इशू करेंगे हम? तो लॉ ने बोला भैया आप दोनों करिए, आप दोनों करिए, या प्रेफरेंस शेयर करने का मन करता है प्रेफरेंस शेयर करिए और इक्विटी करने का मन करता है इक्विटी। मैं अभी इस पे सवाल भी लूंगा, क्वेश्चन भी लूंगा, पूरा क्लियरिटी आ जाएगा थ्योरेटिकल। मैं थ्योरेटिकल को इसके बाद के चैप्टर में इन डेप्थ में ही लेके जाऊंगा, क्योंकि भैया पिछली बार ऑनर्स का पेपर जब हुआ था तो कम से कम मैंने देखा था 30 से 35 नंबर का एमसीक्यू पूछा गया था थ्योरी के बेस पे, और उसमें से ये सारे पॉइंट्स भी पूछ लिए गए थे। सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने से नहीं होगा, आप थ्योरेटिकल भी करना होगा। और ये सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूं, हालांकि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी हो सेमेस्टर 3 में तो वहां पे कंपनी लॉ के अंदर इसमें से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो जो कंपनी लॉ के अंदर पढ़ते हो वही पढ़ रहे हैं। दूसरा ऑप्शन बोला गया सर आप बोथ से कर सकते हैं, इसका इंतजाम बोथ से। सर बोथ का मतलब क्या हो गया, आप या तो कर लीजिए थोड़े से फ्री रिजर्व, फ्री रिजर्व या आउट ऑफ प्रॉफिट कह लूँ, मैंने फ्री रिजर्व को ना इसे आउट ऑफ फ्री रिजर्व भी कह देते हैं इसको, मैं एक और नाम लिख देता हूँ आउट ऑफ प्रॉफिट, और इसको हम फ्री रिजर्व भी कह देते हैं। एक वर्ड आ ही गया मन में, तो आप कर लीजिए फ्री रिजर्व, या फिर आप कहाँ से कर लीजिए सर, आप कर लीजिए fresh issue. Sir fresh issue करके यानी हम पैसे रिटर्न करने की बात कर रहे हैं ना, बड़ी बेसिक सी बात है। हमें क्या रिटर्न करना है, पैसे वापस करना है। तो पैसे वापस करने के लिए पैसे का ही तो इंतजाम करना है। तो पैसे के इंतजाम में बोला गया आउट ऑफ प्रॉफिट कर लीजिए या फिर फ्री रिजर्व कर लीजिए, या फिर आप नए शेयर इशू कर लीजिए, पैसा आएगा आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दे दीजिए, पैसे चुकता कर दोगे, या फिर ऐसा कर लीजिए थोड़े जो प्रॉफिट पड़े हैं वो दे दीजिए और जितना कम पड़ रहा है उसके लिए आप फ्रेश इशू कर दीजिए और फिर ले सकते हैं। लेकिन बोला गया भैया तुम पुराने प्रेफरेंस शेयर के पैसे वापस नहीं कर रहे हो और फिर प्रेफरेंस शेयर इशू करके फिर ले लोगे, तो आपने क्या करा, आपने डेट को सिर्फ और सिर्फ शिफ्टिंग किया है, पेमेंट करने के आप कैपेबल नहीं हो, आपकी कंपनी की हालात खराब चल रहा है। इसका मतलब यानी मेरे पास बहुत सारा कर्जा है और मैं एक लोन ले लूँ और दूसरे लोन का पेमेंट करूँ, फिर लोन ले लूँ फिर दूसरे लोन का पेमेंट करूँ, तो मेरे, इसका मतलब मेरी कंपनी के हालात ठीक नहीं है। सेम इसी पैटर्न की बात करूँ, थोड़ा सा मुझे याद आया है कि बहुत लोग क्रेडिट कार्ड पे यही काम करते हैं, एक क्रेडिट कार्ड का पेमेंट दूसरे में ट्रांसफर, दूसरे का तीसरे में ट्रांसफर, थोड़ा सा अपने बर्डन को कम करते हैं। तो लॉ ने कहा कि भैया तुम प्रेफरेंस शेयर इशू करो, लेकिन इसमें हम कंडीशन लगा रहे हैं। कंडीशन ये लगा रहे हैं कि 75% प्रेफरेंस शेयर जो पुराने हैं वो बोले कि आप प्रेफरेंस शेयर को इशू करके ही पेमेंट कर दो, हम परमिशन दे रहे हैं तब कर पाओगे। यानी 75 शेयर जो पुराने प्रेफरेंस शेयर होल्डर हैं वो आपको परमिशन दे दे कि फ्रेश इशू करो तभी आप कर पाओगे। या फिर आपको कौन दे दे, आपको सीएलबी अप्रूवल दे दे। सीएलबी का मतलब है कंपनी लॉ बोर्ड। यहाँ पे कंपनी लॉ बोर्ड का मतलब होता है ट्राइब्यूनल। क्या होता है हमारा ट्रिब्यूनल? ट्रिब्यूनल क्या होता है? कोर्ट होता है। सबसे पहले पता है क्या होता है, हमारा केस जाता है, आ, जैसे कि हमारा कोर्ट का भी ना सेक्शन डिवाइडेड है। एक सबसे पहले आप लड़ोगे जिला के बेसिस पे, जिला के बाद जाओगे आप स्टेट के बेसिस पे, स्टेट के बाद जाओगे आप नेशनल के बेसिस पे, नेशनल के बाद जाओगे आप इंटरनेशनल। तो ये सीक्वेंसिंग है। लेकिन आप जिला तक तो आप तब पहुंचोगे जब आप पहले पुलिस थाने में रजिस्ट्रेशन कराओगे, केस बनेगा। पुलिस थाने से पहले जाता है मजिस्ट्रेट के पास। मजिस्ट्रेट कौन होता है? जो कि आईएएस ऑफिसर वगैरह उस कलेक्टर होते हैं। गाँव में तो और भी चेन होता है, मुखिया, मुखिया से यहाँ जाता है। तो सेम ऐसे हमारा केस जो है ना सबसे पहले ट्रिब्यूनल के पास जाता है। ट्रिब्यूनल उसको अगर देखता है, सारी चीजें बताता है, अगर वहाँ से बात नहीं बन पाई तो फिर हम उससे ऊपर जाते हैं, फिर हम लास्ट में कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट से फिर आगे फर्दर बढ़ता है। तो ट्रिब्यूनल कौन है? जो हमारी सारी समस्याओं का समाधान करेगा। अगर वो ट्रिब्यूनल बोल देता है, पहले ये हुआ नहीं करता था, लेकिन 2013 एक्ट के अंदर ये लाया गया। अगर वो बोलता है कि भैया ठीक है तू इशू कर लो यार, परमिशन दे दिया तो हम कर पाएँगे। समझ में आ रही है बात?
सबसे बड़ा चैलेंज और सबसे बड़ी दिक्कत कब आई, अब जब मैं एग्जांपल लूंगा तो आप देखिएगा, तब आपको पता चलेगा ये हुआ क्या और ऐसा क्या करना चाह रहे हैं। ये बोला गया सेक्शन 55 कहता है कि भाई तुम प्रेफरेंस शेयर को इशू करो, हम कुछ नहीं कहेंगे, आप जो मर्जी करो हम कुछ भी नहीं कहेंगे। लेकिन जब सेक्शन 55, क्योंकि जब कानून बनता है ना तो सारी चीजों को देख के बनाया जाता है। मैं आपके सामने एक पुरानी वाली बैलेंस शीट रखने जा रहा हूं, हालांकि इस चैप्टर के अंदर जितने भी बैलेंस शीट बनाएंगे, इस किताब के अंदर ही जितने भी बैलेंस शीट बनाएंगे, सिर्फ सारी नई बैलेंस शीट बनेगी जो कि हमारी कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग शेड्यूल 3 वाली होगी। लेकिन समझ में ना हमें ज्यादा ना पुरानी वाली से अच्छे से आ जाता है, क्योंकि हम पढ़ते स्टार्टिंग से यही है। तो ये हमारा बैलेंस शीट, ये क्या हमारा बैलेंस शीट है। बच्चों के डाउट नीचे तो नहीं चले गए, ठीक है। ये बैलेंस शीट है, आपको अच्छे से पता है इधर क्या लिखते हैं हम सर, लाइबिलिटी, इधर क्या लिखते हैं अमाउंट, इधर क्या लिखते हैं हम एसेट्स, इधर क्या लिखते हैं अमाउंट, इधर मान लेते हैं फिक्स एसेट्स है, फिक्स एसेट्स मान लेते हैं 5 लाख का है। इसके बाद करंट एसेट्स मान लेते हैं 2 लाख का है। इसके बाद इन्वेस्टमेंट वगैरह मान लेते हैं, इन्वेस्टमेंट मान लेते हैं आपका 7-8 लाख रुपए का है। तो टोटल हमारे कंपनी का वैल्यू जो है वो कितने का है, 15 लाख। सर ये 15 लाख का है। अब मैंने बोला कि हमारे पास equity share capital, equity share capital basically लिखते नहीं है हम, पता है क्या लिखते हैं यहाँ पे, शेयर कैपिटल लिखते हैं। शेयर कैपिटल के अंदर दो भाग होते हैं जो कि पहले नोट्स टू अकाउंट्स में चला जाता है कि इक्विटी शेयर कैपिटल होगा और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होगा। सर मैंने मान लिया कि मेरा यहाँ पे इक्विटी शेयर, मैं ऐसे समझा रहा हूं, मैं अमाउंट डायरेक्ट लिख दूंगा, ये 3 लाख रुपए है और ये हमारा 2 लाख रुपए है, यानी सर इक्विटी शेयर ये कितने हो गए हमारे 5 लाख रुपए। इसके बाद हमारा डिबेंचर जो है, डिबेंचर जो है वो डिबेंचर कितना है सर हमारा, वो हो गया 10 लाख रुपए। कानून कहता है कि अगर आपका डेट इक्विटी रेशो ना, डेट इक्विटी रेशो अगर आपका टू इस टू वन है तो आप सही रास्ते पे चल रहे हो। अगर आपको लोन चाहिए ना तो बैंकर सबसे पहले आपका डेट इक्विटी रेशियो चेक करेगा, टू इस टू, यानी अगर आपका कैपिटल 2 रुपए है तो आपके ऊपर कर्जा 4 है तो चलेगा, 2 आपका पैसा लगा हो और 4 रुपए का बाहर का पैसा लगा हो तो चलेगा, लेकिन आपका पैसा 1 रुपए लगा है और कर्जा आपके 10 रुपए है तो दिक्कत है। डेट इक्विटी का मतलब क्या होता है सर, ये डेट है और ये क्या है इक्विटी, यानी 1 रुपए इक्विटी के बदले 2 रुपए तक का कर्जा बिजनेस के अंदर हेल्दी माना जाता है।
आपको सुन के अजीब लगेगा, सर एक रुपए का हमने पैसा लगाया, दो का कर्जा तो खराब ही चल रहा है। नहीं, बिजनेस हेल्दी माना जाता है। अभी बड़ी सिंपल सी बात है, आपने केसेस देखे होंगे जो कि अडानी ग्रुप के साथ चल रहा है, तो उनका कैश, जो आपका कैश रेशो है और डेट इक्विटी रेशो बहुत बिगड़ा हुआ है उनका। सिर्फ इसी बात पे ऑब्जेक्शन लगाया है क्योंकि उनका कैपिटल कम है और डेट बहुत सारा है। तो कह रहे हैं भैया तुम्हारा डेट इक्विटी रेशो ही खराब है तो तुम्हारी कंपनी का भरोसा कैसे करें हम। मेजर वहाँ पे ये है। उनका करंट रेशो बहुत बिगड़ा हुआ है, करंट रेशो हमारा टू इस टू वन होना चाहिए, लेकिन उनका बहुत बेकार जा रहा है वहाँ पे, तो इसलिए ऑब्जेक्शन उठाया जा रहा है। तो बड़ी सीधी सी बात है ये है, लॉ ने हमारे साथ क्या गेम खेला, लॉ ने बोला कि भैया अब लॉ अपनी जगह सही है, अगर हम प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करते हैं, ठीक है ना, अगर हम प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करते हैं तो शेयर कैपिटल कौन है सर, शेयर कैपिटल ऑनर है। यानी ऑनर कितने का है सर, यहाँ पे देखा जाए तो ऑनर हमारा यहाँ पे कितने का है सर, पाँच लाख रुपए का है। लॉ कहता है कि आप कभी भी जीवन में, लाइफ में कभी भी ऑनर अपना कैपिटल नहीं निकाल सकता, एक बार लगा दे तो लाइफ में कभी भी नहीं निकाल सकता। लॉ ने यह लिखा हुआ है। सर क्यों नहीं निकाल सकता? अगर लॉ बोल दे कि भैया अपना कैपिटल रिडीम करो तो ऐसे तो ये भी क्या करेगा, रिडीम हो जाएगा, ठीक है ना, और रिडीम होने के बाद ये भी बच जाएगा जीरो, और ये भी इक्विटी वाले भी अपने पैसे निकाल लेंगे, ये भी जीरो। तो इस कंपनी के अंदर मालिक तो बचा ही नहीं, कंपनी तो बिना मालिक का चलने लग जाएगा ऐसे। तो लॉ कहता है कि कोई भी ऑनर, कोई भी ऑनर किसी भी कंडीशन में अपने कैपिटल को रिडीम नहीं कर सकता। आप समझना, क्योंकि बिजनेस चलाने वाला कौन है, ऑनर है। अगर ऑनर ही अपने पैसे निकाल के साइड हो जाए, मैंने इस कंपनी में पैसे लगाए तीन लाख रुपए और मैं बोलता हूँ मैं अपने इक्विटी को वापस बाय बैक कर लेता हूँ, इसको बाय बैक बोला जाता है इक्विटी के लिए, और प्रेफरेंस शेयर को वापस के लिए रिडम्पशन बोला जाता है। तो मान लेते हैं आप सभी ने, अगर मान लेते हैं तीन लाख रुपए कंपनी में लगाए हुए हैं, तो आप सब ऑनर हो, आप सब बोलो पैसे वापस करो, मैंने क्या करें आपके पैसे वापस कर दिए, मैं मतलब कंपनी आपके पैसे वापस, तो यहाँ पे इक्विटी शेयर कितना बचा, जीरो। फिर प्रेफरेंस शेयर को भी बोला बीस साल के बाद वापस करो, उसको भी कर दिया, तो यहाँ पे शेयर कैपिटल कितने बच गए, जीरो बच गए ना। और जब हमारे कंपनी के अंदर ऑनर ही नहीं है, माल, जिस दुकानदार के अंदर मालिक नहीं, वहाँ तो चोरी चोरी पड़ा हुआ है, कुछ तो होगा ही नहीं। तो लॉ ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि सर आप ना इसको कम नहीं कर सकते, आप इसको यानी जो ये आपका, आप इसमें हेर फेर करिए, दो को तीन ले जाइए, तीन को दो ले जाइए, अल्टा पल्टी करिए, लेकिन याद रखिएगा इसको आप घटा नहीं सकते। आपने इसको घटा दिया तो फिर आपके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा।
तो सर अब इसको घटा नहीं सकते, लेकिन आपका लॉ बोलता है कि आपको रिडम्पशन करना है 20 साल के अंदर, तो ये क्यों लाए लेके आए फिर आप? अगर आपको घटाना ही नहीं था तो ये क्यों नहीं लेके, ये क्यों लेके आए? लॉ ने कहा देखो मैं सीधी सी बात जानता हूँ, इसको घटा नहीं सकते, लेकिन इसको मेंटेन रखने का मैं आपको तरीका जरूर बता दूँगा। यानी सर मेंटेन रखने का तरीका का मतलब यानी आप इसका जैसे ही पेमेंट करोगे, पेड करोगे, तो आपने क्या करना है, यहाँ से ये दो रुपए हटा, यहाँ से ये दो, दो लाख रुपए हटा, यानी मान लेते हैं कि यहाँ से क्या हटेगा, आप इसको रिडीम करोगे ना तो ये यहाँ से हटा, इसकी जगह पे मैं दो रुपए कुछ और बैठा दूँगा, तो आपका कैपिटल कितना रह जाएगा पूरा, पाँच ही, यानी इसके हटा के कुछ और डलवा दूँगा आपसे वहाँ पे, ताकि आपका इन्वॉल्वमेंट बना रहे उसके अंदर, ऐसा नहीं कि मालिक ही छोड़ के भाग जाए, समझ रहे हो? तो सर क्या क्या कहा उसने, आप ध्यान से समझना इस बात को। लॉ ने कहा कि आप इसका पेमेंट करिए आउट ऑफ प्रॉफिट से, आउट ऑफ प्रॉफिट से। सर आउट ऑफ प्रॉफिट का मतलब आपके पास अगर कोई भी पैसा पड़ा हुआ है, जैसे आपके पास जनरल रिजर्व है, आपके पास प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस है, कोई भी पैसा पड़ा हुआ, अभी हम आएँगे आउट ऑफ प्रॉफिट पीछे क्या होता है, तो कोई भी पैसा पड़ा हुआ है तो पहले इसमें से पैसे निकाल के पेमेंट जरूर करेंगे, लेकिन इस पैसे को आपको रिजर्व कर देना है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व में। लॉ कहता है इस पैसे को आप क्या करिए, यहाँ पैसा, क्योंकि जो आपका जनरल रिजर्व होगा ना, मैं थोड़ा सा जनरल रिजर्व भी यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करके लिख देता हूँ सो that आपको थोड़ा क्लियर रहे। मैं यहाँ पे इसका अमाउंट भी बदल देता हूँ, इनफैक्ट हटा देते हैं इसको, अमाउंट यहाँ पे कर देते हैं सात लाख रुपए और यहाँ जीआर कर दिया, मान लेते हैं हम तीन लाख रुपए, ठीक है, सही चल रहा है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है, सात पंद्रह चल रहा है। तो इसने कहा कि आपके अगर जनरल रिजर्व में पैसा है, आपके प्रॉफिट एंड लॉस पैसा है, तो उससे पहले पैसा निकाल लीजिए। मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर देखिए पैसा है और मुझे कितने के पेमेंट करने हैं, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के करने हैं, कितना पेमेंट करना है हमें, दो लाख रुपए, तो हमारे पास पैसा कितना है, तीन लाख रुपए, तो मैं यहाँ से निकालूँगा दो लाख रुपए और इस पैसे को निकाल के ऐसा नहीं कि उसको पेमेंट कर देंगे, क्योंकि प्रॉफिट कभी पैसा होता ही नहीं है, पैसा तो हमारे बैंक साइड में होता है करंट लाइबिलिटी में, है ना। अगर मैं बोलूं मैं आपको प्रॉफिट में से पैसे दे रहा हूँ तो प्रॉफिट में से पैसा अल्टीमेटली तो कैश ही दूँगा ना, प्रॉफिट तो कभी देखा ही नहीं होता कैसा है, तो बस वो मेंटेन करके रखता है। तो हमने क्या करा, यहाँ से प्रॉफिट में से पैसा निकाल के इस पैसे को कहीं और हटा के रख देना है, that is कहाँ पे रख देना है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। यानी सर आप इसका करना चाहते हो, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में आज के बाद बोलने वाला हूँ मैं C R R, C R R exam में आप ऐसा कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व ही लिख के आओगे। तो सर अब मैं इसको शिफ्टिंग करके दिखाता हूं, यानी ये यहां से मैं रिडीम करूंगा तो रिडीम करूंगा तो ये यहां से गायब हो गया और यहां पे एक नया आ जाएगा क्या, सी आर आर दो रुपए। और मजे की बात है, और क्या होगा, ये भी कितना हो जाएगा, एक लाख। मैच तो हो ही नहीं रहा। अरे भैया पेमेंट किया है तो ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ध्यान देना, आप ध्यान से देखना। तो ये देखो कितना हो गया टोटल, छह सात तेरह और आठ पांच तेरह। तो यानी अब नए वाला देखा जाए तो कितना हो गया, तेरह लाख। बैलेंस शीट मेरा मैच है, बैलेंस शीट पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा ना, तो बड़ी सीधी सी बात है। अब मुद्दे की बात है सर, आप सीआरआर में अगर डाल दिया तो ये पांच लाख रुपए आपका जो था, उसने बोला सर पांच लाख रुपए ना आपका जो होना चाहिए ना शेयर कैपिटल की जगह पे एक वर्ड यूज कर दिया, हाँ चलो ये, लेकिन शेयर कैपिटल तो स्टिल आपका देखा जाए तो शेयर कैपिटल पांच लाख नहीं है, क्योंकि ये पांच लाख तो बचा ही नहीं, आपका शेयर कैपिटल तो बच गया कितना, तीन लाख, और जो सीआरआर है अलग से आ गया दो लाख, तो आपकी कंडीशन तो टूट गई ना यहां पे। आपने बोला शेयर कैपिटल को हम कम ही नहीं करने देंगे आपको, लेकिन यहां तो कम हो गया शेयर कैपिटल। सेक्शन 55 ने बोला रुको, आपने जो ये दो लाख रुपए यहां पे अलग से रखा है ना सीआरआर में, आप कभी इस्तेमाल ही नहीं कर सकते इसका, सिर्फ एक रीजन की वजह से इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी शेयर इशू करने के लिए, फ्री के बोनस शेयर इशू करने के लिए। यानी सर आपके सीआरआर में पैसा पड़ा है, इस पैसे को आप यूज नहीं कर सकते। चलो आपका मन कर रहा है यूज करने का करो, और मन कर रहा है तो आप क्या करो सर, बोनस इशू कर दो। आप क्या कर दो, बोनस इशू। जैसे ही बोनस इशू करोगे तो आपका यहां पे दो लाख रुपए प्लस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, जीरो। तो अल्टीमेटली वहीं चले जाएंगे। यानी आपको ऐसे रिस्ट्रिक्ट करा, आपको रिडम्पशन करने का ऑप्शन दिया गया लेकिन आपको बांध दिया गया। तो यानी बोला गया आप पेमेंट कैसे करोगे, out of profit. Out of profit में से पैसा सबसे पहले कहां ट्रांसफर मारोगे ले जाके, सीआरआर में। और सीआरआर का पैसा भी इस्तेमाल नहीं करना। सीआरआर का पैसा सिर्फ एक काम के लिए इस्तेमाल हो सकता है, वो भी बोनस शेयर। तो जैसे ही सीआरआर को आप इस्तेमाल करने के लिए जाओगे शेयर कैपिटल बढ़ जाएगा, अल्टीमेटली वहीं पहुंच जाएंगे हम। दूसरा ऑप्शन बोला गया सर आप फ्रेश इश्यू से कर सकते हो। चलिए आप फ्रेश इशू से कर सकते हो। कहानी दोबारा से हम वहीं पे लेके जाते हैं, इस पूरी कहानी को फिर से हटा देते हैं, जो पहले की कहानी थी हम वहीं पे लेके चलते हैं। हम पहले की कहानी को वहीं लेके चलते हैं, इसको हटा के।
यानी अब मैं कहना चाह रहा हूं कि हम सीआरआर क्रिएट नहीं करेंगे। मैं कहना चाह रहा हूं सीआरआर क्रिएट नहीं करेंगे। मैं कहना चाह रहा हूं अब मैं फ्रेश इशू से करूंगा, आप बताओ क्या करोगे? तो फ्रेश इशू से जैसे ही करोगे तो आप दो लाख रुपए का फ्रेश इशू करोगे ना, तो बोला हाँ, तो ये यहां से गया और यहां पे एक नया इक्विटी शेयर कैपिटल आ गया, कितने का हो सकता है नया प्रेफरेंस शेयर कैपिटल आ गया, ये तो मेंटेन ही हो गया। इसकी पेमेंट करने की बारी आए तो जो आपने फ्रेश इशू करा वहां से दो लाख आया, आपने इसको देख निपटा दिया, हमारा कोई फर्क ही नहीं पड़ा बैलेंस शीट में। तो ये दो ही मेथड बताए हुए हैं। अभी सीआरआर पे आएंगे, टेंशन मत लीजिए। अभी सीआरआर और काफी क्वेश्चन भी करेंगे बेसिक बेसिक। तो अभी मैं सिंपल सा क्या बताना चाहता हूं, सेक्शन 55 ने क्या बोला, सेक्शन 55 बेसिकली बोलता है आप प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करिए, लेकिन कंपनीज एक्ट क्या कहता है कि भैया अपने शेयर कैपिटल को आप रिड्यूस रिड्यूस करना है तो उसके जगह पे एक चीज हटाओगे तो उसके जगह दूसरी चीजें आपको रखनी पड़ेगी, यानी टोटल पांच लाख मेंटेन होना चाहिए। और रिडम्पशन करने के इसलिए दो तरीके बताए गए, या तो आप क्या करो वहां पे आउट ऑफ प्रॉफिट करो या फ्रेश इशू करो, या दोनों मिला के भी कर सकते हो। जैसे मेरा मन कर रहा है यहां पे भैया मैं फ्रेश इशू एक लाख कर दूं, एक लाख जनरल रिजर्व ले लूं, तो एक लाख मिला के ये चार लाख हो जाएगा और सीआरआर में कितना चला जाएगा। समझ में आया मैंने क्या बोला? जैसे मैंने बोला फिफ्टी फिफ्टी कर लेते हैं दोनों, तो दो लाख का रिडीम करूंगा तो दो लाख का रिडीम में फ्रेश इशू एक लाख आ गया। अब एक लाख रुपए का और इंतजाम करना है, वो कहां से ले लेंगे प्रॉफिट, तो जनरल रिजर्व से निकाल के कहां भेज देंगे सीआरआर में, तो अल्टीमेटली ऊपर का पांच लाख का प्रोविजन मेंटेन हो जाएगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो इसका मतलब सर यानी हमें प्रेफरेंस शेयर रिडीम करना भी कंपलसरी है और हमारा शेयर कैपिटल कम भी नहीं होना चाहिए। इसलिए बोला गया कि जब कभी भी आप प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करोगे तो आउट ऑफ प्रॉफिट या आउट ऑफ रिजर्व करोगे, या फ्रेश इशू से करोगे या बोथ से कर सकते हो। सर अब मुद्दे की बात है सर, आउट ऑफ प्रॉफिट और आउट ऑफ जब भी होगा तो यहां का पैसा आपको यूज पेमेंट के लिए नहीं करना है, यहां का पैसा आपको यूज करना है ट्रांसफर करने के लिए। अब बताओ कहां ट्रांसफर करेंगे यहां का पैसा? तो सीधी सी बात है, इस पैसे को पहले हम कहां कर देंगे ट्रांसफर, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व में। अब मुझे बताना कि यह पैसा होगा कहां पड़ा हुआ। सर ये पैसा होगा कहां, बड़ी बेसिक सी बात है, लाइबिलिटी में। अब इससे जब आप पैसा निकालोगे तो लाइबिलिटी को खत्म करने के लिए जनरल एंट्री देखो आपका क्या हो जाएगा, आपका फ्री रिजर्व डेबिट हो जाएगा। फ्री रिजर्व क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, है कि नहीं? और आप एक और लाइबिलिटी क्रिएट कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा, टू सीआरआर। जर्नल एंट्री भी देख लो। तो जब कभी भी हम रिजर्व से पैसे निकाल के कहां दे देंगे, सीआरआर में, तो क्या एंट्री बनेगा, फ्री रिजर्व डेबिट और टू सीआरआर। अब एक क्वेश्चन बच्चों का आता है, सर अगर रिजर्व के अंदर पहले ये बता दो कि फ्री रिजर्व होता क्या क्या है। तो फ्री रिजर्व आपका हो सकता है जनरल रिजर्व, मैं लिख देता हूं फ्री रिजर्व या फिर आउट ऑफ प्रॉफिट में क्या क्या हो सकता है। तो फ्री रिजर्व हो सकता है हमारा, फ्री रिजर्व हो सकता है हमारा पॉइंट नंबर वन, शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा general reserve. Point number two profit and loss. Point number three workman compensation reserve. Point number four, point number four और कौन से रिजर्व होते हैं, एनी अदर फ्री रिजर्व कर देता हूं, एनी अदर, मैं अभी लिस्ट दे दूंगा, इसका दिखा दूंगा, मैंने लिखा हुआ है वो दिखा दूंगा, ठीक है। यानी इसको कॉल करते हैं फ्री रिजर्व। लेकिन सर रिजर्व एंड सरप्लस नहीं लिखा यहां, रिजर्व एंड सरप्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम भी आता है रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर, क्योंकि एक रिजर्व एंड सरप्लस ना हेडिंग है, तो रिजर्व एंड सरप्लस नहीं लिखा, सिर्फ यही दो है। आउट ऑफ फ्री रिजर्व का मतलब है इस प्रॉफिट को खर्च करने के आप अपनी जहां इच्छा है वहां खर्च करिए, कोई गवर्नमेंट आपसे एक शब्द भी नहीं पूछेगा कि ये प्रॉफिट गया कहां, आपने कमाया खर्च करो आप। लेकिन एक होता है हमारा वो रिजर्व जिसके लिए आप फ्रीली नहीं होते, जैसे सिक्योरिटी प्रीमियम, उसको खर्च नहीं करना। वो पांच जगह बताया हुआ था यूज करने के लिए सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 के अंदर, कहां कहां पे सर, कहां कहां बताया गया था, वहां बताया गया था एक तो बोनस इशू, बाय बैक और फिर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस राइट ऑफ, तो वो जो चार पांच जगह बताया गया था वहां के लिए। समझ में आई बात आपको? सर फ्रेश इशू के अंदर प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर आ गया, और यहां बोध में फ्री रिजर्व में भी आपको पता चल गया कि क्या आ गया। तो अब सबसे पहले तो इसकी जर्नल एंट्री आपको समझ में आया लॉजिकली। अब पता है दिक्कत क्या आता है, आपको ना पैसे की जरूरत है, मान लेते हैं। अब दिक्कत पता है कहां आता है, बच्चे परेशान जो होते हैं, और इस वजह से काफी बच्चों का आंसर अलग आता है, लेकिन बच्चे डर जाते हैं। मान लेते हैं मेरे पास जनरल रिजर्व में एक लाख रुपए है और पी एंड एल के अंदर मेरा मान लेते हैं दो लाख रुपए है, करेक्ट। यहां पे मेरे कितने हैं, दो लाख, टोटल तीन लाख हो गए, पांच तीन आठ सात पंद्रह, ठीक है ना। अब मुझे अगेन मैं बोलूं कि मुझे क्या करना है, इसको हटा देते हैं एक पल के लिए, इसको हटा देते हैं, हटा दिया, और हम इसको लेके चलते हैं, इसको लेके चलते हैं, इसको भी हटा देते हैं। चलो भाई प्रेफरेंस शेयर, और इसको हमें रिडीम करना है। तो आप बोलोगे सर हमें पहले मैंने बोला आउट ऑफ प्रॉफिट करना है, तो क्या हमारे पास प्रॉफिट अवेलेबल है दो लाख रुपए का इसको रिडीम करने के लिए? तो हाँ सर, दो लाख रुपए से तो ज्यादा है। प्रॉफिट का मतलब है चाहे प्रॉफिट बोल लो चाहे फ्री रिजर्व बोल लो, ठीक है दोनों। क्या हमारे पास दो लाख का इंतजाम है इसको रिडीम करने के लिए? तो जवाब सर हाँ, दो की जगह पे हमारे पास कितना है, तीन। अब बच्चा कंफ्यूज होता है, सर, एक लाख रुपए ये लें और एक इसमें से लिए, ये फिर दोनों इसी में से ले लें। तो आपकी इच्छा है जैसे मर्जी जो मर्जी इस्तेमाल करिए, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो कुछ बच्चे पता है क्या इसमें से प्रॉफिट यूज करने के लिए क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा आप। मान लेते हैं एक बच्चे ने आंसर किया सर प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट कर दिया और आपने क्या कर दिया, जनरल रिजर्व को डेबिट कर दिया। एक लाख यहाँ से ले लिया, एक लाख यहाँ से ले लिया और इस पैसे को भेज दिया कहाँ पे आपने, सीआरआर में दो लाख रुपए। एक बच्चे ने क्या किया सर, एक बच्चे ने कर दिया GR account debit to CRR, कितने रुपए, दो लाख रुपए। ठीक है, एक बच्चे ने क्या कर दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पचास हजार इससे निकालते हैं, बाकी जीआर से ले लेते हैं 1.5 लाख और टू सीआरआर ले लेंगे, टू सीआरआर दो लाख। यानी तीनों बच्चों ने अलग अलग एंट्री करा, तीनों बच्चे का हंड्रेड परसेंट ठीक है, तीनों बच्चों का हंड्रेड परसेंट ठीक है। समझ में आई बात आपको?
सर जनरल रिजर्व एक ही लाख।
जनरल रिजर्व दो लाख है ना, अच्छा पी एंड एल कर रखा है, थोड़ा सा गलत हो गया, ध्यान देना, मैं इसको थोड़ा शिफ्टिंग कर दूँ, मैं जो ले रहा था इसको इधर ले आते हैं और इसको इधर ले जाते हैं, ठीक है। अब अब वो मैंने सोचा कि मैंने यहाँ रख रखा है, तो आप वो टेंशन मत लीजिएगा, कोई बच्चा इस पे क्वेश्चन, ठीक है। तो यानी आप जो आपके पास फ्री रिजर्व का क्राइटेरिया दे रखा है, क्या होता है फ्री रिजर्व, उसमें से अगर बहुत सारे ऑप्शन, बहुत सारे जगह पैसे हैं तो आप कहीं भी पैसा इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कुछ फ्री रिजर्व ऐसे होते हैं, जैसे कि आपका फ्री रिजर्व मैंने लिखा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, ये रिजर्व अगर इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी बना हुआ है तो उतना यूज नहीं करना, उसके अलावा अगर एक्सेसिव बना लिया है आपने तो यूज कर सकते हो। तो सर फ्री रिजर्व होता क्या है, कुछ बच्चे बता भी रहे हैं कि सर डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व भी होगा क्या, मैं अभी बता देता हूं फ्री रिजर्व कौन से हैं, फ्री रिजर्व कौन से नहीं है। तो ये बातें देख ही लेते हैं तो टेंशन ही खत्म हो जाएगा। ये आपकी किताब की सारी बातें मेरे पास लिखी हुई है। तो सर क्या कहता है, डिविजुअल प्रॉफिट, फ्री प्रॉफिट, वो वाले प्रॉफिट जो फ्री है other than available dividend, dividend के अलावा सर एक तो सरप्लस का पैसा, एक सर जनरल रिजर्व जो मैं बता ही रहा था आपको, एक डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व और फंड, ये भी हमारा फ्री रिजर्व का ही पार्ट है। एक कौन सा आपका रिजर्व फंड, कोई भी नाम से दे दे, एक इंश्योरेंस फंड हो सकता है, एक वर्कमैन कंपनसेशन फंड हो सकता है, वर्कमैन एक्सीडेंट कंपनसेशन फंड हो सकता है, कॉन्टिजेंसी रिजर्व हो सकता है, प्रोविजन रिजर्व हो सकता है, आपका प्रोविजन फॉर टैक्सेशन हो सकता है। हर किसी के आगे नोट लिखा हुआ है, नोट में यही लिखा हुआ है कि जैसे मान लेते हैं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है और हमारे पास वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो है ना वो हमने बना रखा है, मान लेते हैं कि पांच लाख रुपए, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, बस बता रहा हूं कितना बना रखा है, पांच लाख। उसमें से तीन लाख का क्लेम आया हुआ है, यानी तीन लाख रुपए किसी वर्कर को मुझे पेमेंट करना है। हमारे पास फंड में कितना पड़ा हुआ है, पांच लाख, तो हमारे पास फ्री वाला कौन सा अवेलेबल है सिर्फ, तो वो दो यूज कर सकते हैं। यही नोट में लिखा हुआ है कि ऐसे जिसके आगे नोट मैंने लिखा है ना, तो मतलब वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वो रिजर्व है भैया जो कि फ्री नहीं है, सरकार से बिना पूछे इसको छू भी नहीं सकते। सबसे पहला कौन सा, फिर आपका पूछना पड़ेगा सर, परमिशन लेना पड़ेगा। इसके बाद कैपिटल रिडम्पशन जिसको सीआरआर बोल रहे हैं, और ओल्ड और या फिर ओपनिंग बैलेंस। फिर प्रॉफिट प्रायर इनकॉर्पोरेशन और प्री इनकॉर्पोरेशन आपके सिलेबस का पार्ट है नहीं, वैसे मैं बता देता हूं, कई बार ना हमें कंपनी बनने से पहले ही प्रॉफिट हो जाता है, क्योंकि कंपनी बनने में छह महीने लग गए, लेकिन हम काम थोड़ी ना रोकेंगे, हम पार्टनरशिप फर्म है, पार्टनरशिप से हम कंपनी में जा रहे हैं, तो पार्टनरशिप में तो काम चल ही रहा है ना। तो किस दिन से हमारा कंपनी कमेंसमेंट होगा, तो प्रायर इनकॉर्पोरेशन होता है, BCom ऑनर्स का पार्ट होता है, प्रोग्राम के अंदर अभी है नहीं, हम बाद में इसको अलग से देख लेंगे इसमें कि कैसे करा जाता है। इसके बाद sir revaluation reserve, revaluation reserve तो बहुत सारा बारहवीं में किया होगा, एसेट्स का वैल्यू बढ़ गया घट गया, जो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते थे। Profit on on sale of fix assets तो सर ये भी नहीं होगा। डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व जिसको हम क्या बोलते हैं सर, डी आर आर, आगे आएगा चैप्टर उसमें भी देखेंगे। सर डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व ये भी हम आगे देखेंगे, इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व ये भी। तो ये कुछ काइंड ऑफ रिजर्व है, अगर आपको बैलेंस शीट में दिखता है तो इस पैसे का भूल के भी इस्तेमाल मत करना, क्या बनाने के लिए, सीआरआर बनाने के लिए। और अगर इस टाइप के नाम आपको बैलेंस शीट में दिखता है तो इनका नाम इस्तेमाल कर सकते हो कहां पे सर, सीआरआर। तो मैंने यहां बड़े कम वर्ड लिखे हैं, लेकिन बस एक मोटा मोटा टेंटेटिव आइडिया दे दिया है मैंने कि कैसे लिखेंगे सर। लेकिन जे आर तो एक लाख है, अच्छा अभी वो बच्चे बोल रहे थे जी आर एक लाख है, वो मैंने चेंज कर दिया, ठीक है ना, यहां तक हर किसी को क्लियर है। अब सर मुद्दे की बात ये आ गई सर, ठीक है सीआरआर भी बन गया, फ्रेश इशू भी बन गया, बोथ भी हो गया, क्या क्या कंडीशन लिखी हुई है वो जो किताबों में लिखी हुई बातें हैं ना वो मैं एक बार रीड कर देता हूं। वैसे मेरा ऐसे रीड करने का मन नहीं करता क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूं इन सारी बातों को, तो बस रीड करना है। सेक्शन 55 इसको गवर्न करता है सर, आप पढ़ लीजिएगा अपनी किताब में से। कहता है कि no issue irredeemable preference share, कहता है कि आप कोई भी शेयर ऐसा नहीं इशू कर सकते जो कि इररिडीमेबल हो, मतलब जिसको वापस पैसा ना देना हो। आपको रिडम्पशन करना है 20 साल के अंदर, लेकिन रिडम्पशन एक्सीड हो सकता है 20 साल से जगह 30 साल। कब? जब कंपनी का, कंपनी के पास कुछ पावर है। कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जहां पे 30 साल मिलेगा। टेली कम्युनिकेशन कंपनी है, इंडस्ट्रियल कंपनी है जो कि सोशल डेवलपमेंट का काम कर रही है, आपका पावर जनरेशन कंपनी है, पेट्रोलियम कंपनी है, इनको 30 साल का वक्त दिया जाता है। लेकिन मैंने इसके अंदर आपको 10% वाली बात यहां नहीं लिखी, लेकिन वहां पे बता दिया। और दूसरा आपका ट्रिब्यूनल जो हमें अप्रूवल देगा, वो दोनों बातें वहां पे मैंने अलग से बता दिया आपको। यहां तक क्लियर है पॉइंट आपको? तो इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। 20 साल और 30 साल आप पढ़ना चाहते हैं, आपकी किताब में गिवन है, आप वो पढ़ सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको इजीली। चलिए सर, अब क्वेश्चन आता है, इतनी देर से इतनी सारी बातें कर ली, C R R, C R R, C R R, लेकिन सवाल ये आता है सर सीआरआर बनाना कितना है, यानी सीआरआर बनाना कितना है। सीआरआर तो बोला गया भैया सीआरआर बनाना है equal to redeemable Redeemable equal to redeemable equal to redeemable. आ Vishnu अभी मैं पहले अपना कॉन्सेप्ट खत्म कर लूं, फिर आप सभी को मौका दूंगा बात करने के लिए, जो भी होगा देखेंगे, या शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं। C R R is equal to आपका जो रिडम्पशन करोगे ऑफ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, यानी अगर आपको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दो लाख का रिडीम करना है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दो लाख का रिडीम करना है, तो सीआरआर कितना बनाना है आपको? सिर्फ दो लाख का बनाना है। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट में तीन लाख पड़ा हुआ तो चलो डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कितना बनाओगे? दो लाख का ही बनाओगे। कितने बनाने वाले हो? दो लाख का ही। ये क्या दिक्कत आ रही है? अभी हैंड रेज का डाउट बिल्कुल भी नहीं लेंगे, अभी पहले हम कॉन्सेप्ट को खत्म कर लें। अमाउंट लेकिन सर जीआर में ठीक है, वो अमाउंट बता दिया मैंने, लिख दिया यहाँ पे। पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करने दीजिए, जितना मुझे आता है मैं तो बता दूं, तभी तो आपके सवाल पूछूंगा। तो सबसे पहले सीआरआर का ये सवाल आता है, लेकिन सर लेकिन एक दिक्कत है, जब आप फ्रेश इशू करोगे क्या तब भी सीआरआर बनाना है? तो जवाब जब फ्रेश इशू कर ही दिया तो सीआरआर बनाने की जरूरत, क्योंकि अगर फ्रेश इशू हो गया तो कैपिटल तो हमारा कंपनसेट हो गया, तो सीआरआर बनेगा ही नहीं। लेकिन दोनों अगर कर रहे हैं फ्रेश इशू भी और, और जनरल रिजर्व भी, तब बनाना पड़ेगा। कितना बनाना पड़ेगा? तो बोला गया sir redemption value of preference share, यानी sir redemption value of preference share का मतलब यहां पे आप कंसीडर करना फेस वैल्यू, यहां पे कंसीडर करना फेस वैल्यू। कुछ एक एग्जांपल मैं लेने वाला हूं। मान लेते हैं कि मैंने टेन परसेंट, आप बताइएगा इसके ऊपर, वैसे क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी, लेकिन ऐसे ही कर लेते हैं। पॉइंट नंबर वन, मान लेते हैं टेन परसेंट मुझे प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीम करना है, रुपीस है दस लाख का, तो मेरा आंसर बताइएगा क्या होगा हमारा सीआरआर, सीआरआर कितना बनेगा बताइए फटाफट, सीआरआर कितना बनेगा? कितना रिडम्पशन करना है हमें? दस लाख, तो कितना बनेगा? दस लाख। दूसरा क्वेश्चन, अगर टेन परसेंट, दूसरा question, ten percent preference share capital हमें रुपीस दस लाख रुपए का है और रिडीम करना है एट टेन परसेंट प्रीमियम पे। टेन परसेंट प्रीमियम का मतलब हम आपको एक्स्ट्रा पैसा देंगे, तो इसका मतलब हमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो लौटाना है पैसा, दस लाख तो देना ही देता, प्लस में दस परसेंट और ज्यादा देंगे, यानी सर कितना, ग्यारह लाख रुपए आपको लौटाना पड़ेगा। जब हमें ग्यारह लाख रुपए और लौटाना पड़ेगा तो मुझे सिंपल सी बात बताइए, बेसिक सी बात बताइए कि जब हम प्रेफरेंस शेयर को ग्यारह लाख लौटाएंगे तो अब हमें बताइए सीआरआर कितना बनाना है।
सीआरआर आपको बनाना होगा। मैंने बोला हमेशा रहेगा, समझ में आई बात आपको? यानी कितना? अब मान लेते हैं कि हमारा वैसे डिस्काउंट पे कभी भी प्रेफरेंस शेयर रिडीम नहीं होगा, डिस्काउंट पे नहीं होगा, हमेशा होगा, या तो पार होगा या फिर, तो एक बात यहाँ से समझ में आ गया कि जितना प्रेफरेंस शेयर हमें रिडीम करना है उसके फेस वैल्यू के बराबर हमें क्या बनाना पड़ेगा, सीआरआर। अगर partly paid up preference share है तो पहले उसे fully paid up preference share बनाओगे, उसके बाद। चलो एक और एग्जांपल ले लेते हैं, तीसरा। तीसरा एग्जांपल है टेन परसेंट हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है और ये नंबर है हमारा कितना सर, दस हजार, और पेड अप वैल्यू यहाँ पे पेड जो किया हुआ है वो करा हुआ है इन्होंने अस्सी रुपए, यानी सर टोटल मिला के आठ लाख रुपए हमारे पास आ चुका है। अब बताइए हमें सीआरआर कितना बनाना है, सीआरआर कितना बनाना है? तो सर जवाब यहाँ पे भी सीआरआर फेस वैल्यू के बराबर बनेगा, that is दस लाख। सर यहाँ पे तो आठ ही लाख है, तो पहले आप इसके अंदर और भी कॉल मंगवाएँगे, दो लाख रुपए का और कॉल मंगवाएँगे, तब आपका ये प्रोसेस सीआरआर का स्टार्ट हो सकता है। अगर आपका आठ लाख रुपए ही पेड अप, आठ लाख रुपए पेड अप रह गया तो आप सीआरआर के यानी रिडम्पशन के प्रोसेस पे बढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि लॉ क्या कहता है सर, लॉ कहता है कि आपको प्रेफरेंस शेयर रिडीम करने के लिए fully paid up preference share होना जरूरी है। तो अगर ये पार्टली पेड अप है तो रिडम्पशन के प्रोसेस में आगे बढ़ सकते हो क्या? नहीं बढ़ सकते। तो पहले इसको किसमें कन्वर्ट करोगे? जब फुल्ली पेड अप में आप कन्वर्ट करोगे, चाहे जैसे भी करो, what ever वे हो, तो आपका दस लाख तो हो ही जाएगा नहीं ये। तो सीआरआर उसके बाद कितना बनेगा हमारा, दस लाख बनेगा। ठीक है, अगर मान लेते हैं यही हम फ्रेश इशू की बात करता हूं तो यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता है दस लाख, यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता है दस लाख, और यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता दस लाख रुपए का। समझ में आ रही है बात आपको? समझ में आ रहा है सर? सेकंड पॉइंट दोबारा एक्सप्लेन कर दो। बिल्कुल, सेकंड पॉइंट कौन सा है हमारा? ये सेकंड पॉइंट में क्या है कि टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है और हमारा रिडीमेबल था टेन परसेंट प्रीमियम पे। सर रिडीमेबल किस पे था? टेन परसेंट प्रीमियम पे, मतलब दस लाख रुपए तो फेस वैल्यू है। मैं कहूँ दस रुपए वाले सामान को दस परसेंट प्रीमियम पे लौटाऊँगा तो मतलब मैं आपको ग्यारह रुपए लौटाऊँगा। तो सेम दस लाख रुपए पे दस परसेंट प्रीमियम का मतलब मैं आपको लौटाऊँगा कितना? ग्यारह लाख रुपए। लेकिन लॉ कहता है आपको सीआरआर सिर्फ फेस वैल्यू के बराबर बनाना है, प्रीमियम का नहीं बनाना है। तो सर आप कितना प्रीमियम, फेस वैल्यू कितना है इसका दस लाख, तो इसलिए हमने सीआरआर कितना बनाया यहाँ पे दस लाख रुपए का यहाँ पे फेस वैल्यू बता दिया।
डिस्काउंट पे तो था ही नहीं अभी। डिस्काउंट वाला मैंने ये कहा कि कंपनी जो है वो प्रेफरेंस शेयर को रिडम्पशन जो डिस्काउंट पे नहीं कर सकते, और आप करना भी क्यों चाहोगे? आप मुझे सौ रुपए दो मैं आपके लौटाऊँगा, तो that is redemption. मैंने बोला आप सौ दे दो आपको नब्बे लौटा दूँगा, तो क्या ऐसा पॉसिबल? अगर ऐसा पॉसिबल होगा तो दिन भर मैं यही करता रहूँगा, सौ रुपए ले लूँगा नब्बे देता रहूँगा, सौ रुपए ले लूँगा नब्बे, बीस साल का क्या इंतजार करना, दिन में सौ बार कर लेंगे, कमाई हो जाएगी दिन भर की। तो आपसे जितने पैसे मैं लूँगा आपको रिटर्न उससे कम नहीं करूँगा, क्योंकि आप ही एग्री नहीं होगे, मुझे उससे ज्यादा ही करना होगा। तो डिस्काउंट पे रिडम्पशन पॉसिबल नहीं होता, लेकिन कई बार हो सकता है वो लॉ के अगेंस्ट जाएगा, लेकिन फिर भी हम करेंगे, आगे देखेंगे हम कन्वर्जन वाले केस में, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। हमारे पास क्या गिवन है सर? हमारे पास गिवन है प्रेफरेंस शेयर, और हमें ऐसे क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ मतलब किससे है? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल से। इक्विटी शेयर किसी काम का नहीं है। तो प्रेफरेंस शेयर कहता है पचास हजार बीस रुपए का एक। तो मैं पहले हिसाब किताब बना लूँ सर। हिसाब किताब का मतलब प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का जो पैसा है वो है हमारा दस लाख रुपए का, तभी तो उसी के अकॉर्डिंग मैं सीआरआर बनाऊँगा, फ्रेश इशू करूँगा, सारी चीजें। और कहता है कि हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम के अंदर पैसा है, हमारे पास जनरल रिजर्व के अंदर पैसा है, हमारे पास सरप्लस के अंदर पैसा है, हमारे पास करंट लायबिलिटी का तो कोई काम ही नहीं है। The company, आपका एक्साइज क्या कंपनी चाहती क्या है? It's option to redeem all preference share. Company बोल रही है कि हम ऑप्शन दे रहे हैं सारे प्रेफरेंस शेयर रिडीम करेंगे एट अ प्रीमियम पे। इसका मतलब सर मैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को प्रीमियम भी देने वाला हूँ। सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को प्रीमियम दोगे तो दस लाख का पांच परसेंट दोगे, that is आपका कितना आ जाएगा? पचास हजार रुपए। यानी आपको प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट देना है, टोटल पेमेंट देना है वो दस लाख पचास हजार रुपए का पेमेंट देना है। क्लियर यहां तक? दस लाख पचास हजार का देना। आगे बढ़ते हैं। To finance of the redemption, इसको पैसे देने के लिए ऑल इन्वेस्टमेंट वर सोल्ड 560 का। तो इस कंपनी का कुछ इन्वेस्टमेंट है, इस इन्वेस्टमेंट को बेच दिया कंपनी ने सर, क्योंकि इसके पैसे चुकाने थे। और कितने रुपए बेच दिए? पांच साठ। तो इसका सीआरआर से कोई लेना देना नहीं है। सीआरआर क्योंकि इसको बेच के पैसे आ रहे हैं, लेकिन हमारा लाइबिलिटी साइड मेंटेन नहीं हो रहा, तो ये तो फंड अरेंजिंग के लिए था। अब फ्रेश इशू कंपनी ने कर दिया, इसके लिए दस हजार ऑर्डिनरी शेयर बीस रुपए का था, जिसको हमने बेचा चौबीस रुपए का। सर इसके लिए हमने एक फ्रेश इशू भी किया। सर फ्रेश इशू किए हमने दस हजार, जिसका फेस वैल्यू था बीस रुपए, यानी सर कितने का, that is दो लाख रुपए। और इसी के ऊपर हमने सिक्योरिटी प्रीमियम भी लिया। कितना सिक्योरिटी प्रीमियम लिया? चार रुपए, that is आपका चालीस हजार रुपए। तो यहां से पैसा हमारे पास टोटल कितना आ गया? दो लाख चालीस हजार रुपए। और यहां पे हमें देना कितना ये। अगर मुझे अब सीआरआर का मैं ऑप्शन पूछूँ तो सीआरआर का क्या होता है? आपका face value to face value comparison होता है, यानी आपको पैसा कितना सीआरआर के लिए चाहिए सर, शेयर कैपिटल में चाहिए दस लाख रुपए, और कहीं से अरेंज करके उस लाइबिलिटी को कंपनसेट कर पाओ जो कि लाइबिलिटी साइड घट ना जाए। तो इसके लिए आपने ऑलरेडी इंतजाम कितना कर लिया है सर, दो लाख फेस वैल्यू का तो फ्रेश इशू कर दिया। तो अब सीआरआर कितने की जरूरत होगी, दिमाग लगाओ।
सीआरआर कितना चाहिए होगा? आपके पास पहले से कितना है preference शेयर? आपका preference शेयर रिडीम करना है दस लाख, दस में से आपने इंतजाम, यानी सर ये preference शेयर होने वाला है लड्डू जीरो जीरो होने वाला है। इसकी जगह पे आपका इक्विटी शेयर जो है ना ये अब अठारह का नहीं रहेगा, दो लाख का और आ गया बीस लाख। पहले टोटल कैपिटल कितना बन रहा था? अट्ठाईस लाख, अट्ठाईस में से बीस तो हो ही गया, तो और कितना इंतजाम करना है? सिर्फ आठ लाख रुपए का और इंतजाम करना होगा ना। सिंपल सी बात है, दिमाग लगाओ कितना इंतजाम करना होगा, क्योंकि दस का आप यहां से लाइबिलिटी हटाओगे और दो का फिर से डाल दिया, लाइबिलिटी का मतलब शेयर कैपिटल, दो का डाल ही चुके हो, तो और ऐसा क्या करें कि हमारे पुराने लाइबिलिटी का स्ट्रक्चर में चेंज ना आए। तो हमारे पास एक ऑप्शन अवेलेबल है क्या करने का, सीआरआर। तो कितना सीआरआर बनाएंगे हम? तो that is आपका आठ लाख रुपए का सीआरआर बनेगा। तो सर अगर मैं सीआरआर की बात करूं तो आपको समझ में आना चाहिए, यहां पे सीआरआर जो बनाना है हमें कितने का बनाना है सर? आठ लाख। अब आठ लाख के सीआरआर बनाने के लिए पैसा कहां से चाहिए? फ्री रिजर्व से चाहिए। क्या फ्री रिजर्व में पैसा है? बिल्कुल, जनरल रिजर्व में चार लाख नौ लाख रुपए पैसा पड़ा हुआ है, कोई टेंशन वाली यहां पे बात ही नहीं है, काफी पैसा हमारे पास पड़ा हुआ है। आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या कहता है, these were duly subscribe and fully amount was receive. कहता है भैया जो इशू किया ना ये वाले शेयर एकदम ठीक ठाक गया, पैसे भी मिल गए टाइम पे, कोई दिक्कत नहीं है। Director wish only minimum reduction made in the revenue reserve. Director बोलता है कि हमारा रिजर्व कम से कम इस्तेमाल हो, तो भैया इससे कम तो इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, इतना तो करना ही पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास। समझ में आ रही है बात आपको? आगे क्या कहता है, you are required to draft a journal entry relating to the cash record transaction and etcetera etcetera, और बैलेंस शीट भी बनाना है। तो हम सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्री पे फोकस करेंगे। पहला सवाल है हमारा, बैलेंस शीट पे नहीं जाएंगे, अगली क्लास से हम बैलेंस शीट पे जाएंगे। तो जर्नल एंट्री सबसे पहले जो जो काम किया वो करते जाएंगे। तो मैं जर्नल एंट्री का फॉर्मेट भी पहली क्लास है तो फॉर्मेट बना के करना बनता है, तो वही फॉर्मेट रहेगा जैसे कि पहले करते आए हो। चलिए आपको टॉप पे लिखना है जर्नल एंट्री या इन the books of. पहले आपने सबसे पहला काम क्या किया, इन्वेस्टमेंट बेचा। तो इन्वेस्टमेंट आप बेचोगे तो ये वाला इन्वेस्टमेंट खत्म, कितने का, छह लाख का बेच कितना दिया आपने, तो बैंक में पैसा आया होगा आपके, बैंक अकाउंट डेबिट, कितने का पैसा आया, पांच साठ, और इसमें तो नुकसान कर गए आप, तो आप लॉस आ जाएगा। यहां पे लॉस की जगह पे लिखेंगे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, या सरप्लस भी लिख देते हैं, वैसे लिखा जाएगा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस। कितने का नुकसान कर लिया, चालीस का। अब आपको जो यहाँ पे सरप्लस दिख रहा है ना पांच लाख रुपए, ये पांच लाख है ही नहीं, क्योंकि चालीस हजार का लॉस भी कर दिया, तो एक्चुअल सरप्लस कितना होगा बताओ। जब नए वाले बैलेंस शीट में हम मूव करेंगे, अगर बनाना हुआ इनकेस, तो हमारे नए वाले बैलेंस शीट में क्या सरप्लस हमें पांच लाख रुपए दिखेगा? जवाब है नहीं दिखेगा वहां पे, क्योंकि हम लॉस कर, कर लिया हमने यहाँ। और हमारे पास से क्या चला गया सर, इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट कितने का चला गया सर? छह लाख का। तो ये पहला जर्नल एंट्री हुआ। बीइंग में क्या लिखना है? बड़ी बेसिक सी बात लिखना है बीइंग में इन्वेस्टमेंट सोल्ड। बीइंग में क्या लिखना है? इन्वेस्टमेंट सोल्ड, बस। अब अगली एंट्री, इसके बाद हमने क्या करा सर? फ्रेश इशू करा। तो फ्रेश इशू की पहले एंट्री करिए। तो फ्रेश इशू की एंट्री क्या होता है? वही जो शेयर कैपिटल में सीखा है, बैंक अकाउंट। ये तो आपको बेसिक है, ये मैं क्या बताऊंगा। Bank account to share application, याद है आपको या भूल गए? अभी अभी चल रहा था ये तो। बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, कितने पैसे आ जाएंगे बैंक टू शेयर, इसका बीइंग क्या लिखना, वही लिखना जो वहां पे सीखा था, ठीक है। कितने पैसे आ जाएंगे? प्रीमियम पे किए भाई, दो लाख का सामान दो चालीस में, तो बैंक में आया होगा आपका, और यहां भी क्या आएगा? दो चालीस। अगली एंट्री पे चलते हैं सर। अगली एंट्री कौन सी आएगी हमारी? Share application to equity share capital to. अब मुझे कौन बच्चा बचाएगा, बताएगा हमारे बैलेंस शीट में सिक्योरिटी प्रीमियम है या नहीं है? बताओ, बैलेंस शीट में सिक्योरिटी प्रीमियम है? पुरानी वाली बैलेंस शीट जो दिख रही है आपको सामने, ये पुरानी बैलेंस शीट है। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम है इसमें? है। ये दो लाख आएगा और ये चालीस हजार। अब बताओ अगर मैं नई बैलेंस शीट यहीं से ड्राफ्ट कर दूं तो क्या सिक्योरिटी प्रीमियम दो लाख रहेगा, दो लाख ही रहेगा या बढ़ जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि ये वाला भी नए वाला जुड़ जाएगा। तो मैं आपको बताता जा रहा हूं कनेक्ट, जब नई बैलेंस शीट बनाऊंगा तो ये सारी बातें याद रखना आप वहां पे, क्योंकि यही काम वहां पे होना है। अब सर इसके बाद क्या करा, इसके बाद हमें सर सीआरआर बना लेना है, पहले तैयारी कर लेनी है। हमने फ्रेश इशू कर दिया, अब क्या बना लेंगे हम? सीआरआर। तो सीआरआर के लिए हमें कितना जाना है? आठ लाख। आठ लाख में से देखा जाए तो हम यहां से अगर बोले ना कि पांच लाख इस्तेमाल कर लेंगे तो not possible, क्योंकि पांच तो है ही नहीं यहाँ। तो मैं एक काम करता हूं, जनरल रिजर्व से कितना इस्तेमाल कर रहा हूं? चार। जनरल रिजर्व से इस्तेमाल कर रहा हूं चार लाख, और चार लाख दूसरे में से ले रहा हूं, किसमें? रिजर्व एंड सॉरी सरप्लस में से, सरप्लस, सरप्लस में से कितना ले रहा हूं? चार लाख, और टू यहां पे आ जाएगा सी आर आर, कितने आ गए? आठ लाख। अब आपको ये कहानी समझ में आ रहा होगा क्यों बना रहे हैं हम। बीइंग जरूरी है ये बनाना, being C R R created लिख दो उसे। यहां तक कोई दिक्कत? सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। अब क्या करेंगे भैया, सब कुछ इंतजाम हो चुका है, आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लो। क्यों बुलाए? पैसे देने हैं ना, तो बुलाने का मतलब उसके ड्यू कर दो अमाउंट को। तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाने का मतलब कैसे बुलाया जाएगा, देखिए ध्यान से। सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर कैसे बुलाएंगे अभी देखते हैं। बोला भैया आ जाओ, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो आपको पहले क्रेडिट किया था, कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है? नौ परसेंट। मैंने बोला नौ percent preference share capital account debit, जैसे ही डेबिट किया तो वो आ गए। उसके कितने पैसे देने हैं सर? देने हैं टोटल ये वाला दस लाख रुपए।
ठीक है, मैंने बोला ओके सिक्योरिटी प्रीमियम भी आपको देंगे हम। बोला जी हाँ आप सिक्योरिटी प्रीमियम, मेरे लिए तो नुकसान है, डेबिट हो गया। कितने का? पचास हजार का। मैंने बोला आपके लिए मैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर नाम का इस्तेमाल करूंगा वर्ड, क्योंकि आपको पेमेंट देना है। कितना? दस लाख। क्या मैंने इसको पेमेंट दे दिया या नहीं दिया? बताइए, क्या मैंने पेमेंट दे दिया या नहीं दिया? हाँ जी,
पाँच लाख दे रखा है,
हाँ,
चार लाख लिखा है शायद।
तो जरूरत ही नहीं पड़ी ना, आपको आठ लाख ही चाहिए टोटल।
आठ लाख
हाँ, तो जरूरत ही नहीं पड़ी। अगर जरूरत पड़ती तो मैं पांच भी इस्तेमाल करता, पांच वैसे बचता नहीं उसके अंदर, चार साठ ही बचता हमारा। ठीक है, यहां तक किसी को दिक्कत आ रहा है? अब इसके बाद हम इसको क्या कर देंगे, पेमेंट कर देंगे। सर पेमेंट करने के लिए क्या नेक्स्ट पेज पे जाया जाए? मेरे हिसाब से तो यहीं पे अरेंज कर दिया जाए। ये तो इधर ही, ये तो समझ में आ ही गया, यहीं पेमेंट करते हैं, छोटी छोटी एंट्री कर देते हैं यहाँ पे। चलिए और थोड़ा सा स्मॉल साइज कर देते हैं, हमारे पास जगह मिलेगा। इसको इधर क्या पेमेंट करते हैं सर। ये सर पेमेंट करेंगे कैसे? Preference share holder account debit to bank. कितना पेमेंट देना है? दस लाख पचास हजार। आप ये भी चेक कर लीजिएगा एक बार, क्योंकि बैलेंस शीट बनाना होता है, क्या हमारे पास दस पचास वाक्य में है भी पैसा? तो आप देखिए आपके पास पैसा तो आया दो चालीस यहां से, और दो चालीस आने के बाद आपके यहाँ पे कितना है, पांच साठ। तो दो चालीस मैं इधर कर देता हूँ इसको रफली, ये आपको चेक करना है सर। दो चालीस आपका आया फ्रेश इशू से, और कितना पांच साठ, तो कितने होते हैं तीन, कितने होते हैं ये आठ लाख हो गए, ये आठ लाख। और पहले से कितना पड़ा हुआ है बैंक में, तीन साठ पहले से पड़ा हुआ है, तो कितने हो गए हमारे पास ग्यारह साठ तो हमारे पास है। तो और हमें देना कितना है दस पचास, तो हाँ इजीली दे सकते हैं। हमारे बैंक में कुछ पैसा बचेगा, आप बताओ दिमाग लगा के कितना बचेगा बैंक में पैसा,
एक दस बजे।
एक दस। तो नई बैलेंस शीट जब बनाएंगे तो वहां पे हम बैंक के कॉलम में लिखेंगे कितना, एक लाख दस हजार। तो इसी तरीके से नई बैलेंस शीट बनना है, बड़ा आसान होता है, लेकिन आप कोऑर्डिनेट करके चलोगे तो ठीक है। चलिए सर अब आ जाते हैं हम इसके सिक्योरिटी प्रीमियम को ना, इसे हमें राइट ऑफ भी करना है। इस सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है। राइट ऑफ का मतलब क्या होता है, इस सिक्योरिटी प्रीमियम को हमें वापसी भी देना है। मतलब ये प्रीमियम डेबिट हो गया और इसको क्रेडिट करके हम खत्म करेंगे। तो ये सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा वर्ड और एक्सप्लेन कर देता हूँ। सर ये सिक्योरिटी प्रीमियम जो है ना, ये सिक्योरिटी प्रीमियम है रिडेम्पशन वाला, security premium on redemption, on redemption. अब इसको राइट ऑफ करने के लिए लॉ क्या कहता है कि इस प्रीमियम को आपको राइट ऑफ करना है, तो राइट ऑफ करने के लिए या तो आप सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा इस्तेमाल कर लीजिए या फ्री रिजर्व इस्तेमाल कर लीजिए, आपकी इच्छा है।
तो अगर आपके पास सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा हुआ है तो प्रायोरिटी उसको लेना है, क्योंकि आप पहले उस पैसे को खत्म करोगे कंपनी में से जिसको इस्तेमाल करने में कठिनाई आती है। तो सिक्योरिटी प्रीमियम फ्रीली तो यूज हो नहीं सकता, तो पहले हम उसको इस्तेमाल कर लेंगे। तो प्रीमियम कितना लौटाना है हमें सर? प्रीमियम लेन लौटाना है पचास हजार। और हमारे पास प्रीमियम के अंदर यहां भी पड़ा हुआ है दो लाख और इनफैक्ट चालीस हजार तो और आए थे। तो टोटल प्रीमियम अगर मैं बात करूं, सिंपल सी बात करूं तो टोटल प्रीमियम हमारे पास कितना था? दो चालीस, और इसमें से मैं पचास हजार रुपये अब निकालने वाला हूं, तो बचेगा कितना? नई बैलेंस शीट बनाएंगे तो वहां पे सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से अलग से एंट्री करेंगे और वहां पे कितना जाएगा? एक लाख नब्बे हजार। तो अब यहाँ पे पहले ये वाला सिक्योरिटी प्रीमियम को हम राइट ऑफ करेंगे। राइट ऑफ मतलब जीरो कर दो, तो ये डेबिट है तो इसको क्रेडिट कर देंगे। और यहां से सिक्योरिटी प्रीमियम निकालूंगा, लाइबिलिटी से जब सिक्योरिटी प्रीमियम निकालूंगा तो डेबिट हो जाएगा। सिक्योरिटी प्रीमियम कौन से वाला है सर? ये बैलेंस शीट वाला है। कितना निकालना है राइट ऑफ करने के लिए सर? पचास हजार। और टू में क्या कर देंगे सर? अगेन सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री करेंगे। ये कौन से वाला सिक्योरिटी प्रीमियम है? रिडेम्पशन वाला। और ये कितना आ जाएगा? पचास हजार। तो कई बार ना बच्चे हैरान हो जाते हैं इसको देख के कि सर सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट भी, सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट भी, तो क्या चक्कर है? तो वो आप देख लेना कि किस तरीके से मैंने लिखा है। बीइंग आएगा इसका सिक्योरिटी प्रीमियम रिटर्न ऑफ। समझ में आई बात आपको? पहले यहां तक समझ में आ गया? कोई दिक्कत है किसी को? सर रिपीट कर दो, अब काफी टाइम पहले बोला गया, अट्ठावन पे ही बोला गया सर, क्या रिपीट करना है सर? प्लीज रिपीट। आठ लाख कैसे आया? फ्रेश इशू रिपीट कर दो सर। अगर एग्जाम में डिस्काउंट वाला आ गया, नहीं आएगा। आ, स्वजल, स्वज, स्वजल सर राइट ऑफ क्यों करेंगे? राइट ऑफ इसलिए करेंगे कि आप यहाँ पे एक्सपेंस मान रहे हो सिक्योरिटी प्रीमियम रिडेम्पशन के टाइम पे, अगर आपने छोड़ दिया तो ये बैलेंस शीट में कंटिन्यू चला जाएगा ये सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से, जो कि ऐसा होगा नहीं। तो लॉ कहता है अगर आप किसी भी, जैसे खर्चा है, आप रेंट देते हो तो रेंट को भी राइट ऑफ करते हैं। कहां दे देते हैं? पी एंड एल में। पहली एंट्री क्या करते हैं रेंट पेमेंट करने की, याद करिए आप क्या करते हो आप सर? रेंट टू कैश। अब उसके बाद एक और एंट्री करते हैं, पता है क्या? Profit and loss to rent. तो ये वाला रेंट डेबिट था, ये वाला रेंट क्या हो गया? क्रेडिट हो गया। तो अल्टीमेटली ये एंट्री होता है। तो हम राइट ऑफ हर खर्चे की करते हैं, लेकिन हमें ना ग्यारहवीं तक वो इतने डिटेल में लेके नहीं जाया जाता। अब हमें ले जाया जाता है कि कोई भी अगर खर्चा आप करते हो तो उसको आपको राइट ऑफ भी करना है। अब राइट ऑफ करने के दो ही जगह पे हैं। अब इसका स्पेसिफिक तो बता दिया गया और बाकी खर्चे को राइट ऑफ करने के लिए जैसे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस लिखा है, लेकिन अब पहले पता है क्या लिखते थे? Loss on sale of investment. फिर उसको एक और एंट्री करना पड़ता हमें, loss on sale of investment को क्रेडिट करना होता और प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट करना होता राइट ऑफ करने के लिए। यहां डायरेक्टली कर दिया तो इसे राइट ऑफ किया गया। अब मैं यहां तक सभी को क्लियर है तो मैं आगे बढ़ूं आपके लिए। सर नौ बज गया, अगली क्लास का भी टाइम हो गया है। सर एक बार क्वेश्चन पूरा रिपीट कर दो।
तो सिंपल सी बात है सर, यहाँ पे पूरा रिपीट कर दें, पूरा रिपीट करने का एक बार कंक्लूड कर देते हैं पूरे क्वेश्चंस को। हमारे क्वेश्चंस में क्या गिवन था, एक सवाल गिवन था जिसके अंदर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ध्यान से सुनते जाइएगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हमारे 10 लाख के थे और कंपनी क्या चाहती है इस 10 लाख के प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना। रिडीम ऐसे साधारण रिडीम करना नहीं, बोलती है हम उसको प्रीमियम पे पैसा देंगे। तो इसका मतलब सर 10 लाख के शेयर को वो 5% प्रीमियम पे रिडीम करना चाहते हैं, यानी उसको पेमेंट कितना करना चाहती है, 10 लाख पचास हजार। अब इस दस लाख पचास हजार को रिडीम करने के लिए कंपनी पैसे का इंतजाम कर दिया। सबसे पहले कंपनी ने क्या करा, इन्वेस्टमेंट बेच मारा। उसके बाद कंपनी ने क्या करा, फ्रेश इशू कर दिया। लेकिन कंपनी ने 2 लाख रुपए का ही फ्रेश इशू किया जिसके ऊपर प्रीमियम उसने चार्ज किया है चालीस हजार रुपए। तो देखा जाए 10 लाख रुपए फेस वैल्यू था और 2 लाख फेस वैल्यू का आपने इशू कर दिया, तो अल्टीमेटली 8 लाख रुपए का शॉर्टेज आ गया कैपिटल साइड को कंपनसेट करने के लिए। उस 8 लाख के लिए हमने क्या इंतजाम कर लिया, सीआरआर। सीआरआर जो 8 लाख रुपए का था कहां से इंतजाम होगा, जीआर में से हमने निकाल लिए कितने रुपए, आ, 4 लाख रुपए, और 4 लाख रुपए कहां से निकाल लिए हमने, रिजर्व एंड सरप्लस में। तो पहली एंट्री क्या आ जाता है हमारे एसेट्स को बेचने का, जो हमने बेचा है। दूसरी एंट्री क्या हो गया, फ्रेश इशू करने का। इसके बाद क्या हो गया, सीआरआर क्रिएट करने का। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लोगे कि भैया अपने पैसे ले जाओ। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाया तो preference share capital security premium to preference share holder. इसके बाद जैसे प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट ड्यू हो गया, बीइंग क्या लिखेंगे यहाँ पे, बीइंग लिखेंगे यहाँ पे preference share holder, holder amount due. जैसे उसके प्रेफरेंस शेयर होल्डर का अमाउंट ड्यू करोगे, ड्यू करने के बाद फटाक से आपको क्या करना है, पेमेंट करना है। पेमेंट की एंट्री ये हो गया preference share holder account debit to bank. दिमाग में लेके चलना है, बैंक में पैसा है नहीं है, कहीं आपने बैंक से पेमेंट कर दिया पैसा है ही नहीं और बैलेंस शीट बनाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो हमने वो भी चेक कर लिया यहाँ पे सर बैंक में बहुत पैसा पड़ा हुआ है अभी और भी हमारे पास अवेलेबल बचता है, तो ये हो जाता है। लेकिन स-, इसके बाद क्या करा हमने, जो पुराना सिक्योरिटी प्रीमियम था उसको राइट ऑफ करने की भी एक एंट्री करना पड़ेगा, जो कि कर दिया। आप बोलोगे सर मुझे सीधी सी बात बताओ, प्रेफरेंस शेयर रिडेम्पशन की एंट्री क्या होती है? रिडेम्पशन की एंट्री एक ही है, preference share holder, uh, share account debit to preference share holder और प्रेफरेंस शेयर होल्डर टू बैंक, ये एंट्री बनती है, दो ही एंट्री बनती है। इसके अलावा इसको रिडीम करने की तैयारियां हैं जो कि आपको साथ के साथ करना पड़ेगा। समझ रहे हो बात? तो रिडम्पशन की एंट्री कौन सी है सर? एक ये एंट्री और एक ये एंट्री। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाया, उसके पैसे दे दिए, हो गया रिडम्पशन। लेकिन डायरेक्टली बुला नहीं सकते ना, उसके पहले आपको अरेंजमेंट लॉ को फॉलो करना है, तो उसके लिए ये सारी क्या थी हमारी तैयारी थी, जो कि हर क्वेश्चन में हमें लगभग लगभग करना पड़ेगा विद टर्म्स एंड कंडीशन। एक सवाल मेरे मन में आया, सिंपल सी बात है सर, अगर हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम कर रहे हैं तो अगर हम बात करते हैं, अगर हमारे पास बैंक में पैसा नहीं होता लेकिन पेमेंट तो करना है, ऐसा थोड़ी एग्जाम में सवाल छोड़ के आ जाएंगे, तो उस केस में आप पेमेंट कर दीजिएगा, लेकिन, लेकिन आपको एक बैंक ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी लेनी पड़ेगी। नई बैलेंस शीट जब बनाओगे तो आपके एसेट साइड में कोई कैश तो नजर नहीं आएगा, लेकिन लाइबिलिटी साइड में current liability under the head of आपको एक नजर आ जाएगा क्या सर, बैंक ओवरड्राफ्ट। तो ये चीजें भी आपकी पॉसिबल है, किसी बच्चे का डाउट होगा तो वो क्लियर हो गया होगा। अब भी बताइए कोई डाउट?
है कोई डाउट? क्योंकि मैं अगली क्लास के अंदर ना रफली आप एक काम करिएगा, एक काम मैं एक होमवर्क देता हूं, ज्यादा होमवर्क तो नहीं, एक होमवर्क है। इसी बैलेंस शीट, किताब आपके पास है, इसी बैलेंस शीट के एक कॉलम बनाइएगा, और मैं बना देता हूं कॉलम। कॉलम क्या बनाना है, इसी बैलेंस शीट में आप नई बैलेंस शीट बनाइएगा। कुछ नई बैलेंस शीट का मैं एग्जांपल और हिंट दे देता हूं। नई बैलेंस शीट में सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना हो जाएगा? सर जीरो हो जाएगा। सर इक्विटी शेयर कैपिटल कितना हो जाएगा? बीस लाख हो जाएगा। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना हो जाएगा? सर सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा बचेगा एक लाख नब्बे हजार। सर जनरल रिजर्व कितना हो जाएगा? जीरो हो गया, खत्म हो गया सर। सरप्लस कितना बचेगा सर? सिर्फ साठ हजार का सरप्लस बचेगा सर। करंट लाइबिलिटी तो वही रहने वाला है छह लाख। देखो फटाफट बन रहा है हमारा। इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा सर? ये जीरो हो जाएगा इन्वेस्टमेंट। बैंक का बैलेंस क्या होगा? अब इन दोनों साइड को मैच कर दीजिएगा, हमारी नई बैलेंस शीट बन जाएगा। तो नई बैलेंस शीट बनाना बड़ा आसान है, और journal entry with balance sheet जब आता है तो आपका सवाल पूरा बनता है। ये पंद्रह नंबर का, इस टाइप के कई बार एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं ये, तो ये पूरा बनता है हमारा पंद्रह नंबर का। क्लियर सभी को? सर हर किसी बच्चे के कह रहे हैं सर एक बार क्वेश्चन पूरा रिपीट कर दिया, किसी का डाउट है तो फटाफट बता दीजिए, नहीं तो इस क्लास को एंड करते हैं। और एक को होमवर्क जो दिया है बैलेंस शीट बना के लाने के लिए, ये आपको देखना है बस। तो क्वेश्चन में क्या गिवन था दोबारा एक बार रीड कर देते हैं। कहता है बिहारी लिमिटेड एक कंपनी है, पचास हजार eight percent redeemable preference share है, और हर कोई आजकल रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ही होता है। दस रुपए का एक है, तो इसका मतलब सर देखा जाए ना तो टोटल प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट करना है ना वो करना है हमें पांच लाख रुपए, है ना। वो कितना करना है हमें? पांच लाख रुपए करना है। और बोला उसके ऊपर हम प्रीमियम भी देंगे दस परसेंट, तो प्लस अगर मैं सिक्योरिटी प्रीमियम करके चलूं तो सिक्योरिटी प्रीमियम अगर करता हूं तो कितना आएगा सर सिक्योरिटी प्रीमियम? और टोटल हमें पांच लाख पचास हजार रुपए की पेमेंट करनी है। टोटल हमें पांच लाख पचास हजार रुपए की पेमेंट करनी है। इसके बाद आगे कहता है make the following issue for the purpose of redemption. इस रिडेम्पशन को प्रक्रिया को करने के लिए हमने कुछ सोचा है, सोचना तो पड़ेगा भाई। क्या क्या सोचा है? पहली बात मैंने यहां पे सोची है कि हम एक काम करते हैं सर, तीस हजार इक्विटी इशू कर देते हैं दस वाला, यानी सर तीन लाख का इंतजाम हो गया इक्विटी का। और साधारण इक्विटी नहीं, इसके ऊपर सिक्योरिटी प्रीमियम लगाएंगे, जो कि कितना सिक्योरिटी प्रीमियम होगा, तीस हजार रुपए। आगे कहता है चार हजार डिबेंचर भी इशू किया है, ओके, इसने चार हजार डिबेंचर भी इशू कर दिया सौ रुपए का, चार लाख का यहां से इसने पैसा इकट्ठा किया। और इसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम इसके भी, भी पांच परसेंट है, तो इसका मतलब सर बीस हजार सिक्योरिटी प्रीमियम है, इसके ऊपर बीस हजार सिक्योरिटी प्रीमियम है।
आ, अभी मैं डाउट देख रहा हूं बच्चों का, बस मैं सभी का रिप्लाई कर दूंगा। सर कैश फ्लो में होल्डिंग कैश फ्लो और अमेलगमेशन करवाया है मैंने, अभी क्या करवाया है स्नेहा, मैं उस चैप्टर का नाम बता देता हूं। मैंने सिर्फ और सिर्फ शेयर कैपिटल करवाया है और शेयर कैपिटल के बाद दूसरा चैप्टर स्टार्ट किया है। इसके अलावा जो आपके कॉलेज में इंटरनल होने वाले हैं जिनके, वो पुरानी वीडियो में से देख के कर सकते हैं, और सारी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, जो चैप्टर है वो टेंटेटिव आइडिया ले लीजिए। तो जब मैं कैश फ्लो करवाऊंगा तब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि इस बार कैश फ्लो थोड़ा अलग तरीके से भी करवाऊंगा मैं, क्योंकि पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते थे, अब क्वेश्चन पूछने का क्या हो गया है, ट्रेंड चेंज हो गया, तो हम सब चीज़ों को ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। सर इसके बाद क्या हुआ? <coughs> Debenture, the issue was fully subscribe and allotted receive, the redemption was duly carried out, कर लिया गया। The company has general reserve, company के पास पहले से जनरल रिजर्व चार लाख का है, पास नेसेसरी जनरल एंट्री। सबसे पहले बता दीजिए मुझे, कौन बताएगा मुझे कि मैंने कितना सीआरआर क्रिएट करना है, कितना सीआरआर क्रिएट करना है। सवाल में होता क्या है जनरली कि सर आपको जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा कितना देना है उसका फेस वैल्यू पता करिए। तो सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा देना है पांच लाख रुपए, तो कायदे से देखा जाए तो इस पांच लाख रुपए का पेमेंट करने के दो वे हैं, या तो मैं फ्रेश इक्विटी शेयर इशू कर दूं, और सर यहां पे ध्यान देना सिर्फ फ्रेश इक्विटी शेयर है, इसमें डिबेंचर काउंट नहीं होगा। कुछ बच्चे अगर डिबेंचर काउंट कर लेंगे एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए देगा, क्योंकि डिबेंचर से हमारा शेयर कैपिटल का इंपैक्ट थोड़ी ना आता है, वो तो हमारा अदर लाइबिलिटी का पार्ट होता है। तो सर यहाँ पे इक्विटी शेयर अगर देखा जाए तो मैंने तीन लाख का कर लिया है, तो बाकी का हमें कहाँ से इंतजाम करना होगा, सीआरआर, यानी सीआरआर कितने का बनाना होगा, दो लाख का। बड़ी सीधी सी बात है, सीआरआर बनाना पड़ेगा हमें दो लाख रुपए का। अभिषेक का नो वॉइस, नहीं वॉइस तो आ रही है। एमडी सर कल की क्लास, सर कल की क्लास समझ नहीं। सीआरआर है हमारा कैपिटल रिडम्पशन। देखिए जो बच्चे नए हैं मैं थोड़े वर्ड को एक्सप्लेन करूंगा, और जो बच्चे लास्ट क्लास को मिस करके आए हैं वो पिछले क्लास को देखना जरूरी है, क्योंकि एक घंटे की क्लास में पांच मिनट में चलो मैं समझा भी देता हूं आपको कि सीआरआर ये होता है, ये होता है, ये होता है, तो आपका बेस खराब हो जाएगा उसमें, क्योंकि आप पांच मिनट में समझोगे, आपको लगेगा सर ने समझाया सब कुछ ठीक समझाया, प्रॉपर समझाया, और आप पिछले क्लास को एक घंटे कौन इन्वेस्ट करे, आप बढ़ जाओगे आगे, जिससे आपका क्या होगा, दिक्कत हो जाएगी उसमें। पिछली क्लास में हमने थ्योरी भी किया था। सीआरआर होता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व।
चलिए सर, <laughs> यानी मैं मोटी मोटी बात करूं तो हमारे पास पांच लाख रुपए का इंतजाम करना था, जिसमें से तीन लाख इक्विटी शेयर से इंतजाम हो गया और दो लाख रुपए सीआरआर से हो गया, ठीक है। अब सिंपल सिंपल हम एंट्री करते जाएंगे और उसी के साथ साथ सब कुछ होता जाएगा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिंपल सिंपल एंट्री करके साथ के साथ होता जाएगा। चलिए सर, इसको इधर कर देते हैं, इसको भी थोड़ा छोटा कर देते हैं। हालांकि बैलेंस शीट बनाना नहीं है क्योंकि कुछ जानकारी है नहीं भाई। अभी हैंड रेज का किसी का डाउट नहीं लेंगे। रिपीट कहां से करें, अभी रुक जाइए। एमडी सनोवर भाई पुरानी क्लास देखिए जिनको दिक्कत है अभी। अभी इस क्लास में मैं पूरे क्लास में ये वाली चीजें टॉपिक बिल्कुल आकाश जनरल रिजर्व से ले सकते हैं। चलिए इसको यहां सेट करते हैं। ठीक है, अब जनरल एंट्री में तैयारी, मैंने क्या कहा था, सबसे पहले आपने बनाना है जो जो काम हुआ है, फ्रेश इशू किया है तो पहली एंट्री, फर्स्ट एंट्री क्या करेंगे बताओ फ्रेश इशू में, share application, sorry bank account, bank में पैसा आएगा ना, पहली एंट्री करेंगे हम bank account debit to share application. अब बताइए कितना आएगा सर, कितना आएगा आपका, तीन लाख और दस, यानी सॉरी तीन लाख था और तीस हजार रुपए का प्रीमियम भी होगा, तो टोटल तीन तीस। जिसको समझ में नहीं आए पूछ लीजिएगा। इसके बाद आएगा हमारा share application to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। ये आ गया तीन लाख और यहां तीन लाख और यहां तीस हजार, यहां तीन तीस आएगा, यहां पे आएगा तीन तीस, है ना, तीन लाख तैंतीस हो गया तो तीस हजार। अब आगे बोलता है सर डिबेंचर भी इशू करा, कोई बात नहीं, कर दो डिबेंचर इशू। तो bank account debit, bank account debit to debenture application. Sir कितने डिबेंचर हैं? सर सौ रुपए का एक डिबेंचर इंटू में चार हजार और प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम। तो सिक्योरिटी प्रीमियम पाँच रुपए का है, तो मैं सौ की जगह इसको लिख देता हूँ एक सौ पाँच, सौ की जगह लिख देता हूँ एक सौ पाँच, तो कितने हो जाएंगे? चार लाख बीस होगा, हाँ चार लाख बीस हजार, और ये भी होगा चार लाख। अगली एंट्री डिबेंचर एप्लीकेशन टू कितने परसेंट डिबेंचर? टेन परसेंट डिबेंचर। अब ध्यान रखिएगा जब हम पहले यहाँ भी टेन परसेंट लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ, यहाँ पे लगाना है या ना लगाना आपकी इच्छा, लेकिन जैसे शेयर कैपिटल लिखते हैं ना तो डिबेंचर क्रेडिट करना होता है तो हंड्रेड परसेंट परसेंटेज लगाना ही लगाना होगा टू डिबेंचर एप्लीकेशन। बाकी डिबेंचर वाला चैप्टर हमारा आगे है, यहां आएगा चार लाख और टू आ जाएगा हमारा क्या, सिक्योरिटी प्रीमियम। कितने आ गए सर? बीस हजार। अब हम क्या करेंगे सर, सीआरआर क्रिएट कर लेंगे। हमारे पास जीआर में पहले से पैसा पड़ा हुआ है, तो general reserve to CRR, to CRR, general reserve to CRR कितने चाहिए? दो लाख रुपए। यहां तक में किसी बच्चे को डाउट है तो पूछिए, फिर मैं ड्यू और पेड और राइट ऑफ फिर खत्म करेंगे इसको। यहां तक में किसी बच्चे को डाउट है तो पूछिए। सीआरआर दोबारा बताना है। देखो सीआरआर का क्या है, मैं दोबारा लिख देता हूं सीआरआर। देखो हमें रिडम्पशन के लिए जो टोटल फेस वैल्यू का पैसा चाहिए, फेस वैल्यू का पैसा चाहिए ना, वो टोटल चाहिए पांच लाख रुपए। कैसे आया सर पांच लाख? पचास हजार और इंटू में दस। जिस पांच लाख रुपए में से हमने कुछ फ्रेश इशू इक्विटी शेयर कर दिए हैं, that is आपका तीन लाख रुपए। तो और जो आपको कैपिटल मेंटेन करना है उसको आप मेंटेन कर लोगे बैलेंस अमाउंट से, जिसको बोलते हैं capital redemption reserve. Sir capital redemption reserve क्या होता है? जनरल रिजर्व से पैसे निकाल के इसमें डाल लेना। तो वो कितना मेंटेन किया हमने? दो लाख रुपए। तो अगर जनरल रिजर्व से पैसे निकाल के हम डालेंगे तो जनरल रिजर्व हो जाएगा डेबिट और टू में आ जाएगा C R R. C R R होता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व।
चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं सर। ड्यू पेड जो भी एंट्री बनती है इसको भी यहाँ से उठा के ले जाते हैं, यहाँ जर्नल एंट्री कर लेंगे। चलिए अब ड्यू कर लेते हैं। अब डिबेंचर होल्डर को बुला लेते हैं, सॉरी प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बोल देते हैं भैया अपनी पेमेंट को ले जाइए, पेमेंट आ गई है। उसको बुलाएँगे तो हम क्या करेंगे, कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर था, आठ percent preference share capital account. आपको एग्जाम में पूरे पूरे शब्द लिखने हैं। डेबिट सर कितने, पाँच लाख। इनको सिक्योरिटी प्रीमियम भी देना है, तो मेरे लिए नुकसान सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट दस परसेंट है तो that is पचास हजार। और to preference share holder, preference share holder को कितना पेमेंट देंगे, पाँच लाख पचास हजार रुपए। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट कर दो sir, preference share holder account debit to, debit to bank कर दो पेमेंट। कितना पेमेंट करोगे, पूरे कर दो पाँच लाख पचास हजार, कोई होल्ड नहीं करना। तो सर पाँच लाख पचास हजार। अब आगे सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ भी करना है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम आपका जो बैलेंस शीट में या न्यू मतलब बैलेंस शीट के अंदर जाने वाला था वो, और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। सर जो टू में सिक्योरिटी प्रीमियम है ऑन रिडम्पशन वाला है, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कितना जाएगा सर, पचास। क्या हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में वाकई में पचास है? तो जी हाँ, तीस हजार देखो यहाँ पे है और बीस हजार यहाँ पे है, तो पचास हजार था, तो इसी पचास हजार को डेबिट करके टू प्रीमियम करके खत्म कर दिया। देखिए कोई डाउट, फिर हम बैलेंस शीट पे आएँगे। बताइए कोई डाउट, फिर बैलेंस शीट पे आते हैं। सर एसपी, बहुत बच्चों को दिक्कत है सिक्योरिटी प्रीमियम में, चलिए इसको समझा ही देते हैं। देखिए सपोज करिए ये बैलेंस शीट है और बैलेंस शीट में जनरल रिजर्व इधर होता है, मान लो दो लाख। जनरल रिजर्व के बाद आपका होता है क्या, यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम भी होता है, मान लेते हैं एक लाख। ये सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ से आया? ये सिक्योरिटी प्रीमियम आया जब हमने शेयर को या डिबेंचर को जब हमने कभी भी पहले इशू किया होगा। अब ये कब इशू किया होगा इसमें हम नहीं जा सकते, तो जब ये सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा लिया था तो सेक्शन हमारा सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 एक्टिवेट हो गया था। और इस सेक्शन ने हमें क्या समझाया कि भाई इसका यूज आप मत करना। वहां पे बताया था आपको यूज करना है कुछ स्पेसिफिक जगह पे, जिसमें से एक जगह लिखा हुआ था पेबल सिक्योरिटी प्रीमियम पेमेंट। अगर सिक्योरिटी प्रीमियम का पेमेंट करना हो on redemption of preference share capital, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कौन कहता है सर? ये सेक्शन कहता है, ये लॉ कहता है। तो अब मुझे पता है कि मैं इस वाले पैसे को इधर उधर कहीं यूज ही नहीं कर सकता। तो अब मुझे क्या रिडम्पशन पे सिक्योरिटी प्रीमियम करना है, तो जब हम ये वाली एंट्री करते हैं, जैसे अभी हमने किया था eight percent eight percent preference share capital, eight percent preference share capital, और, और क्या किया था सर हमने eight percent preference share capital के आगे सिक्योरिटी प्रीमियम। तो ये वाला है कि पचास हजार रुपए आप लौटा रहे हो और पचास हजार, पांच लाख लौटा रहे हो, टोटल पांच लाख पचास हजार रुपए आप दे दोगे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। तो सर ये वाला जो प्रीमियम है ना, आप ध्यान दीजिए, ये प्रीमियम अभी नए वाला है, न्यू प्रीमियम है ये सर, न्यू प्रीमियम, एकदम न्यू प्रीमियम है। और ये वाला प्रीमियम मुझे देना है सर, देना है ये प्रीमियम किसको देना है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देना है। और ये वाला जो प्रीमियम हमने लिया है, लिया है तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पॉकेट में कितना प्रीमियम है, कौन बताएगा मेरे पास कितना प्रीमियम है? तो जवाब है सर मेरे पॉकेट के अंदर जो प्रीमियम है वो है लाख रुपया, एक लाख रुपए। मेरे पॉकेट में कितना प्रीमियम है? अब कौन बताएगा कि मुझे प्रीमियम कितना देना है? कौन बताएगा मुझे प्रीमियम देना कितना है? तो जवाब है सर मुझे जो प्रीमियम देना है ना, वो देना सिर्फ मात्र पचास हजार है। तो मैं क्या करूंगा, अपने बैलेंस शीट में से प्रीमियम को निकालूंगा। तो मेरे जब बैलेंस शीट कौन सा साइड होता है सर, ये लाइबिलिटी साइड होता है। लाइबिलिटी साइड मतलब क्रेडिट साइड। तो जब मैं बैलेंस शीट में से निकालूंगा ना, तो क्या एंट्री होगा, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट। अब ये कौन से वाला प्रीमियम है, तो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं बैलेंस शीट वाला। पहले ये समझिए डेबिट हो गया। अब इस प्रीमियम को पेमेंट करूंगा तो ये खत्म हो जाएगा, तो इस वाले प्रीमियम को कर दूंगा टू सिक्योरिटी प्रीमियम। ये कौन सा है, जो रिडम्पशन वाला है। और कितने रुपए हो गए, सिर्फ पचास हजार रुपए मात्र। इसलिए हमने क्या करा, पीछे एक एंट्री कर दिया। क्या एंट्री करा, security premium to security premium. हमने क्या एंट्री करा, security premium to security premium. क्या समझ में आई आपको बात? अभी भी किसी का डाउट है तो पूछ सकते हो।
है किसी का डाउट अभी भी? क्योंकि काफी बच्चे पूछते हैं, अभी भी ये तो पूछ लीजिए, जब तक मैं प्रीमियम का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं कर देता मैं आगे नहीं जाऊंगा। स्टार्टिंग से हमारे बैलेंस शीट को दो पार्ट में बांट दिया गया है, एक लाइबिलिटी और एक एसेट्स। तो जो इसका रोमन में वन लिखना है, रोमन में वन लिखा है, इसको लिखेंगे equity, equity and liability, and liability, और कुछ एसेट्स होगा जो कि यहां लिखेंगे। रोमन में टू लिखना है एसेट। तो हमारा बैलेंस शीट दो हिस्सों में बट गया। अब लाइबिलिटी साइड कुछ स्पेसिफिक, सर नोट का क्या काम है, ऑलरेडी हमने शेयर कैपिटल में डिस्कस किया है, आने वाले काफी चैप्टर में बहुत डिटेलिंग में पढ़ेंगे, एक फाइनल अकाउंट का चैप्टर उसमें तो बहुत डिटेल में जाएंगे। नोट्स का मतलब ये होता है, अभी समझ में आ जाएगा आपको। आगे मैंने पहला ए पड़ाव है जो ए पॉइंट लिखेंगे, सॉरी ए नहीं, पहले हम वन लिखेंगे और वन कैप इस तरीके से होगा। यहां लिखा जाएगा share, share holder, holder fund. अब इसके अंदर काफी सारे पार्ट्स हैं जो कि आपको लिखना है। जैसे ए पार्ट है हमारा शेयर कैपिटल, ए पार्ट है share capital, sir B part है हमारा रिजर्व एंड सरप्लस। मैं इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ इसी चैप्टर तक की बैलेंस शीट को चर्चा करूंगा, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे बैलेंस शीट। चैप्टर नंबर हमारा एक आगे सेवन है I think, जिसके अंदर पूरा बैलेंस शीट करा जाएगा, तब देखेंगे हम। बस शेयर कैपिटल में हालांकि आता है तीन पार्ट, एक हमारा क्या होता है सर शेयर वारंट भी होता है, लेकिन हम अभी शेयर वारंट नहीं लिखने वाले हैं, सिर्फ इस्तेमाल दो ही पार्ट होगा हमारा। ठीक है सर, और भी कुछ आएगा क्या? बिल्कुल और भी आएगा सर। दूसरा नंबर देंगे हम, पता है किसको, non current liability, non current, current liability. Sir इसके अंदर क्या लिखा जाएगा, ये हमारा एक हेडिंग ही है एक तरीके से, जिसको मेन हेड बोलते हैं। इसके अंदर क्या लिखा जाएगा, इसके अंदर सिर्फ मैं ए पार्ट को ही रखना पसंद करूंगा, that is long term borrowing, long term, term borrowing, long term borrowing रखेंगे इसके अंदर। चलिए सर, इसके अंदर सिर्फ लॉन्ग टर्म बोरोइंग, और भी कुछ है क्या? बिल्कुल है। तीसरा पार्ट, इसमें और भी चीजें होती है, कुछ बच्चे पढ़ रखा, पढ़ रखा हो उन्होंने तो वो शायद मन में सोचेंगे कि सर पूरा अभी क्यों नहीं बता रहे, तो मैं बता दूं और भी इसके अंदर बातें हैं, जैसे कि आपका अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है, लॉन्ग टर्म प्रोविजन है, और इसके साथ साथ हमारा डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी है, तो ये भी चीजें हैं। तो अभी हम पूरे पे नहीं जा रहे, हम सिर्फ इसी चैप्टर से रिलेटेड बात करेंगे। चलिए सर, तीसरा हेडिंग भी कोई है कि? बिल्कुल हाँ, यहाँ तीसरा एक हेडिंग है जिसका नाम है हमारा करंट, करंट लाइबिलिटी। और इस चैप्टर, इस चीज को याद करने का ना एक बहुत सिंपल सा तरीका है, प्रैक्टिस, और कुछ भी याद नहीं करा सकता आपको। आप जब रट्टे मार लीजिएगा, कुछ कर लीजिएगा, भूल जाइएगा, प्रैक्टिस करिए, सही रहेगा। सर इसके अंदर क्या लिखने वाले हो? इसके अंदर मैं बोलूँगा थोड़ा ज़्यादा सा स्पेसिफिक हम यूज़ करेंगे वर्ड वगैरह सारी चीज़ें। जैसे point number one, short term borrowing, short term borrowing. Point number B, trade payable. Point number C, other current liability, other current liability. Point number D, sir point number D, short term provision. जी चार चीजें हैं इधर। क्या इसमें चारों, हाँ बिल्कुल लिखा है तो ये चारों इस्तेमाल हो सकता है। चलिए सर एसेट्स में, एसेट्स में सबसे पहले आ जाएगा हमारा फर्स्ट पॉइंट। फर्स्ट पॉइंट के अंदर जाएगा हमारा क्या सर? फर्स्ट पॉइंट के अंदर चला जाएगा हमारा non current, non current, non current, non current, non current, non current asset. अब इसके अंदर कुछ पार्टीशन होने वाला है जिसमें से ए पार्ट हो जाएगा हमारा क्या सर? फिक्स एसेट्स, नहीं फिक्स एसेट्स। फिक्स एसेट्स का नाम बदल दिया गया है, इसको बोला जाता है property, property plant and equipment, इसका नाम ये रख दिया गया, जिसको शॉर्ट फॉर्म में पीपीई भी बोल देते हैं। पहले यहाँ पे फिक्स एसेट्स हुआ करता था, जिनके पास पुरानी किताब होगी डेफिनेटली फिक्स एसेट्स मिलेगा, बाकी इसका नाम बदल के रख दिया गया है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। समझ रहे हो बात को? चलिए सर, सर बी पार्ट में, बी पार्ट में आ जाएगा इंटेंजिबल एसेट्स। हालाँकि इसके अंदर भी सब पार्ट होता है लेकिन मैं उसको लिख नहीं रहा, सब पार्ट को मैं लिख नहीं रहा। वैसे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट और बी पार्ट लिख दिया, चलो चलेगा ऐसे, हम बाकी बाद में तो डिटेलिंग कर ही लेंगे। सर दूसरा पार्ट आता है इसके अंदर, बस इसमें और कुछ नहीं, दूसरा पार्ट आ जाता है सर करंट, करंट क्या आएगा? एसेट। चलिए कुछ बच्चों को नीचे का विजुअल नहीं हो रहा तो हम इसको दिखा देते हैं।
सर करंट एसेट्स में क्या क्या लिखोगे? करंट एसेट्स में हम लिखेंगे A part, short term, sorry, पहला पार्ट आएगा current investment, current investment, B part आएगा हमारा इन्वेंट्री, सी पार्ट आएगा हमारा ट्रेड रिसीवेबल, डी पार्ट आएगा हमारा क्या sir, cash and cash equivalent, और ई पार्ट आएगा सर अदर करंट लाइबिलिटी। अब इसको और थोड़ा स्पेसिफिक पढ़ लेते हैं। चलिए अब सर ये बैलेंस शीट बनाना, पी एंड एल भी बनाना है? नहीं नहीं, पी एंड एल नहीं बनाना, पी एंड एल हम आगे बनाना सीखेंगे। अब ये बैलेंस शीट ना थोड़ा स्पेसिफिक और थोड़ा डिटेल बैलेंस शीट माना जाता है। सर ऐसा क्यों, ये स्पेसिफिक और डिटेल क्यों? सपोज करो मैंने, सपोज करिए मैंने यहाँ पे लिखा, सर क्या लिखा, शेयर कैपिटल में मैंने लिख दिया दो करोड़। अब दो करोड़ में कौन बच्चा बताएगा कि कितना हमारा ऑथराइज कैपिटल है, कितना हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, कितना हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल है, कितना फोरफीचर हुआ, तो कोई भी नहीं बता पाएगा क्योंकि सर डिटेल ही नहीं पता। तो सर अगर मैं आपसे पूछता हूं ना तो आपको इसकी जानकारी मिलेगी कहां, नोट नंबर वन में। यानी इसके साथ साथ आपको नोट भी बनाना बहुत आवश्यक है, नोट बनाना ही बनाना पड़ेगा आपको। इसका मतलब सर क्या हर किसी का नोट बनाना है? ये भी एक टेक्निक है, आप समझ जाइए किसका नोट बनाना है और किसका नहीं बनाना है। मैं अभी फिलहाल हर किसी का बना दूंगा ताकि आपको आइटम पता चल जाए, और इसको याद रखना है, भूलना नहीं है। वैसे भी भूलोगे नहीं क्योंकि सारे चैप्टर में होगा ये तो। तो मैं पहले बनाने जा रहा हूं आपका note number one. Note number one किस नाम से, शेयर कैपिटल। और बिल्कुल साधारण नोट बनाएंगे, कोई नहीं दिक्कत है। सबसे पहले लिखने जा रहा हूं ऑथराइज कैपिटल। सबसे पहले लिखूंगा मैं authorise capital. Sir authorise capital में दो प्रकार के कैपिटल हो सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हो सकता है और इक्विटी शेयर कैपिटल हो सकता है। इन दोनों को लिखने के बाद यहां लिख लेंगे सीधा ऑथराइज कैपिटल। हमारे टोटलिंग में कोई रोल प्ले नहीं करता, टोटलिंग में कोई काम ही नहीं है, बस इसको टोटल करके लिख दिया। इसके बाद आ जाता है सर हमारा इश्यूड कैपिटल।
इशूड कैपिटल। अब इशूड की बात करें, इशूड एंड सब्सक्राइब कर देते हैं। अगर इशूड एंड सब्सक्राइब की बात करें तो यहाँ पे भी दो चीजें हो सकती है, preference share capital and equity share capital. Sir कितने कितने का वो लिखोगे ना, दस रुपए इंटू में बी, दस रुपए इंटू में अगर पाँच हजार शेयर है तो पाँच हजार इंटू में दस, सौ वाला है तो सौ, वो लिखोगे। मैं लिख देता हूँ, जैसे मैं हज़ार का एग्जाम्पल ले लूँ तो हज़ार, दस रुपये का एक है तो ऐसे मल्टीप्लाई कर देना, अगर सौ है और ये सौ रुपये का है तो ऐसे मल्टीप्लाई कर देना आप, और इसके बाद यहाँ अमाउंट लिख दोगे। जो भी यहाँ टोटल अमाउंट आएगा ना, जो भी टोटल अमाउंट आएगा इसमें अल्टीमेटली अगर कोई कॉल्स इन एरियर रहा तो लेस कर देंगे sir calls in arrear, calls in arrear. Sir अगर किसी ने दस के बजाय नौ ही पेमेंट किया तो नौ से ही मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, और उसका एक रुपया यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉल से, आ, नहीं, यहाँ पे पूरे दस से ही लिखे जाएँगे, जो कॉल्स इन एरियर जिसने नहीं दिया उसको यहाँ लिखेंगे। इसके बाद अगर कोई शेयर फोरफीचर अमाउंट देता है तो ऐड कर देंगे सर, क्या शेयर फोरफीचर। और जैसे ही हमने ये प्रक्रिया, ये सारा डिटेलिंग कंप्लीट किया, इस डिटेल को उठा के हम कहाँ लिख देंगे, ये रहा दो करोड़। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि सर दो करोड़ रुपए कहाँ से आए, तो ये सारी जानकारी अगर आपको यहाँ दे दूं तो आप उसको हर एक चीज को अच्छे से एक्सप्लेन करके बता सकते हो। सर फोरफीचर कितना है, कॉल्स इन एरियर कितना है, और ऑथराइज कैपिटल कितना है, प्रेफरेंस कितना है, इक्विटी कितना है, ईच एंड एवरीथिंग वहां क्लियर कर सकते हो। लेकिन आपको इतना डिटेल में नहीं करना, आपको सिर्फ शेयर कैपिटल दे रखा है। जब दो से ज्यादा जानकारी हो, एक से ज्यादा, मैंने दो बोल दिया, जब एक से ज्यादा जानकारी हो सर, एक से ज्यादा मतलब इक्विटी भी प्रेफरेंस, तब तो ऐसे नोट बनाना। अगर सिर्फ बोलता है कि इक्विटी शेयर है तो खत्म, यहीं पे शेयर कैपिटल के आगे पूरा लिख देना, नोट नंबर नहीं लिखना वहां पे। चलिए ठीक है सर, एक नोट तो बन के तैयार। अब दूसरे नोट पे आ जाते हैं। ठीक है, दूसरे नोट पे आ जाते हैं। Note number two, sir note number two किसका बनाओगे? रिजर्व एंड सरप्लस, बहुत इंपॉर्टेंट, रिजर्व एंड सरप्लस। <coughs> क्या क्या आएगा? सबसे पहले आएगा इसमें सर जनरल रिजर्व, ऐसा कोई स्पेसिफिक नहीं है, कुछ भी आ सकता है वैसे। General reserve, capital reserve, debenture redemption reserve, C R R capital redemption reserve, net profit that is आप बोलोगे सरप्लस, माइनस हो जाएगा लॉस। तो ये सारी जानकारी आ जाएगी रिजर्व एंड सरप्लस में। और एक सबसे महत्वपूर्ण जानकारी जो लिखा नहीं है, जो कि है सिक्योरिटी प्रीमियम, वो भी यहीं आएगा। सर सिक्योरिटी प्रीमियम प्लस कर दिया जाए सिक्योरिटी प्रीमियम, वो भी इसी का पार्ट है। यानी मैं मोटे तौर पे बोलूं तो सर इस रिजर्व एंड सरप्लस में पता है क्या आएगा, ये सारी जानकारी रिजर्व एंड सरप्लस में आ जाएगा जो आपके सामने गिवन है, चाहे वो आपका फ्री हो या फिर फ्री ना हो। फ्री का मतलब उसे आराम से हम यूज कर सकते हो तो उसे बोलते हैं फ्री रिजर्व, जिसको आराम से यूज ना किया जा सके उसको बोलते हैं आपका कैपिटलाइज रिजर्व। तो ये सारा वहाँ आ जाएगा, इसमें से कुछ भी हो सकता है, ये भी हो सकता है sir workman compensation, insurance fund, revaluation reserve, सब हो सकता है उसके अंदर। तो मैंने ये आपको दिखा दिया। सर जैसे ही नोट नंबर टू बनेगा यानी ये वाला कंप्लीट, यानी सर अगर मैं यहाँ पे लिख दूं नोट नंबर टू और यहाँ पे लिख दूं मैं पचास हजार रुपए, तो क्या इसकी डिटेल आप दे पाओगे? दे पाएँगे, ये यहाँ से देख के दे देंगे। सर जो हम सवाल कर रहे हैं या जो भी हम काम कर रहे हैं, क्या इसके अंदर हमें नोट नंबर वन और टू ऐसे ही डिटेल में बनाना है? अगर मान लो नोट नंबर वन बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि शेयर कैपिटल, अभी जो पिछला क्वेश्चन था ना नंबर वन, वो मैं करके दिखाऊँगा पूरा, तो आपको खुद ही अंदाजा लग जाएगा क्या बनाना है और क्या नहीं बनाना। ठीक है, अभी तो मैं डिटेलिंग के लिए कर देता हूं कि आपको पता चले कि भाई क्या क्या होता है क्या नहीं होता, बस डिटेलिंग है यहाँ पे। चलिए सर और भी आ जाते हैं आगे, बस एक ही है डिटेलिंग और कुछ बचता ही नहीं डिटेलिंग में तो जी। Note number three, sir note number three किसका बनेगा? लॉन्ग टर्म बोरोइंग। सर इसमें क्या क्या आता है लॉन्ग टर्म बोरोइंग में? Number one debenture, sir number two loan, और कुछ नहीं, बस खत्म नोट नंबर टू। अगर सवाल में सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर ही दे रखा है तो नोट की कोई आवश्यकता नहीं है, सीधा वहाँ पे जाइए और इसके ब्रैकेट में लिख दीजिए डिबेंचर, इसके ब्रैकेट में लिख दीजिए डिबेंचर और अमाउंट डाल दीजिए, तब नोट बनाने की कोई जरूरत नहीं है। अगर दो आइटम आ जाए ना तब नोट बना लीजिए डिटेलिंग के लिए। इसके बाद सर अगले पॉइंट पे चलते हैं।
Amount. Note number three के बाद note number four. Sir note number four में क्या है? शॉर्ट टर्म बोरिंग, थोड़े शॉर्टकट यूज कर लिया। Sir number one bank overdraft, bank overdraft. Number दो कैश क्रेडिट, बस कैश क्रेडिट, और तीसरा कुछ नहीं आता सर इसमें। अब तो देखो सारे नोट बड़े छोटे छोटे हैं और इसके आगे भी नोट डालना है, कहीं ऐसे बना दो और यहाँ लिखना भूल जाओ तो गलत है। चार ट्रेड पेबल भी बना देते हैं, पाँच अदर करंट छः और इसको सात, ये आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। अभी हम चौदह नोट बनाने वाले हैं और किस पे हम अभी चार पे ही हैं अभी तो फिलहाल। सर एग्जाम में तो बहुत टाइम लगेगा, कोई टाइम नहीं लगेगा, बस प्रैक्टिस होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। Note number five trade payable, trade payable sir इसके अंदर क्या क्या आएगा? सर पहला पॉइंट क्रेडिटर, सर दूसरा पॉइंट बिल्स पेबल, इसके अंदर ये आ जाएगा क्रेडिटर और बिल्स पेबल। चलिए सर ये भी खत्म, जी हाँ। आगे चलते हैं अगले नोट में। Note number six other current liability. Number one outstanding, number दो एडवांस इनकम, नंबर तीन कॉल्स इन एडवांस, नंबर चार, नंबर चार और क्या लिखें इसमें, अनपेड डिविडेंड। बस ज़्यादा जानकारी होगी नहीं क्योंकि डिटेल वाला तो बाद में देखेंगे हम।
चलिए नोट नंबर कौन सा बनाएंगे? नोट नंबर सेवन, सेवन में है शॉर्ट टर्म प्रोविजन। सर क्या आएगा? Number one provision for tax, बस एक ही चीज रहता है इसमें मेनली। तो सर इसका नोट क्यों बनाया, बताने के लिए बना दिया, आप डायरेक्टली वहां भी लिख सकते हैं। अभी सात नोट और तैयार करने हैं। नोट नंबर आठ, हम दूसरे पेज पे चलते हैं। नोट नंबर आठ, नोट नंबर आठ, सर क्या है नोट नंबर आठ? Property plant and equipment, PPE. Sir ये ए एस टेन के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। जैसे यानी सीधी बात फिक्स एसेट्स लिखो, लैंड एंड बिल्डिंग, दूसरा मशीनरी, तीसरा मशीनरी के बाद फर्नीचर, चौथा अदर फिक्स एसेट्स लिख देता हूं मैं। सर अदर फिक्स एसेट्स मतलब सब कुछ आ गए फिक्स एसेट्स वाले, मोटर आ गया, कार आ गया, इक्विपमेंट आ गया आपका, सब कुछ अदर वाला पार्ट। चलिए सर ये चला जाएगा नोट नंबर आठ में। नोट नंबर नाइन, हालांकि कभी नोट नंबर नाइन की जरूरत पड़ेगी नहीं इस चैप्टर में, बाकी चैप्टर में तो खूब पड़ने वाली है। इनटेंजिबल एसेट्स, सर क्या क्या आएगा? नंबर वन गुडविल, नंबर दो पेटेंट, पेटेंट, नंबर तीन कॉपीराइट। बस यही लिख देते हैं, बाकी होता बहुत कुछ है लेकिन बस इतना ही जरूरत है हमें। नोट नंबर दस, नोट नंबर दस, नोट नंबर दस, दस नंबर किसको दिया था? दस दिया था करंट इन्वेस्टमेंट, करंट इन्वेस्टमेंट। तो यहां पे आ जाएगा investment in shares, investment in shares या सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में सब आ गया, डिबेंचर एवेंचर सब आ गया। अगर आपने एक साल के कम के लिए कर रखा है तो यहां आ जाएगा। लो जी ये भी डन। इसके बाद नोट नंबर ग्यारह, नोट नंबर ग्यारह, सर नोट नंबर ग्यारह किसका होगा? करंट के बाद ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल। यहां दो ही बातें आती हैं, डेटर और bills receivable that is B R, bills receivable that is B R. एक नोट रह गया ना, ये नोट नंबर ग्यारह नहीं होगा, ये बारह होगा। इन्वेंट्री का रह गया, इन्वेंट्री का रह गया। चलिए अब यहां लिख लेते हैं नोट नंबर ये ग्यारह है, इन्वेंट्री। सर इन्वेंट्री में क्या आएगा? सबसे पहले स्टॉक, इसके बाद नंबर दो लूज टूल्स। सभी प्रकार के स्टॉक होंगे इसमें, चाहे रॉ मटेरियल हो, चाहे फिनिश गुड्स हो, चाहे आपका वर्क इन प्रोग्रेस हो।
चलिए सर, नोट नंबर बारह यहाँ बना चुके हैं, तेरह बनाने जा रहा हूँ। सर तेरह होगा cash and cash equivalent. Sir cash and cash equivalent में क्या लिखेंगे? Number one cash at bank, number दो कैश इन हैंड, यही दो चीजें हैं। और मार्केटेबल सिक्योरिटी भी आ जाता है जो कि आएगा नहीं, मैं यहाँ पे बस यही दो ही पॉइंट लिखूंगा। चलिए पॉइंट नोट नंबर चौदह सर क्या है? अदर करंट एसेट, इसमें क्या आएगा? प्रीपेड एक्सपेंस, इसमें क्या आएगा? प्रीपेड एक्सपेंस, इसमें क्या आएगा? एक्रूड इनकम, इसमें क्या आएगा हमारा? एक्रूड इनकम, प्रीपेड एक्सपेंस, बस दो ही चीजें काफी है, बाकी डिटेल में तो हम बाद में करेंगे। ये एक हमने छोटी सी बैलेंस शीट तैयार कर ली है। ये सीधा क्यों नहीं है? ठीक है, मुझे दिख रहा है। तो ये पूरा बैलेंस शीट आएगा। एक बार मैं फिर से ओवरव्यू दे देता हूं बैलेंस शीट का। आपको जो पूरा बैलेंस शीट इतना डिटेल में नहीं बनाना, वो एक दूसरा चैप्टर है हमारा final account, वहां तो सर इतने डिटेल में ही बनेगा। सर अगर कॉल्ड अप हो तो, अगर कॉल्ड अप हो तो आपका यहाँ शेयर कैपिटल में सिर्फ पूरा दस रुपए लिखना है। कॉल्ड अप पेड अप छोड़िए, जितना नहीं आया कॉल्स इन एरियर में जाएगा। अब बच्चे ने पूछा सर कॉल्ड अप हो तो अगर आठ रुपए ही उसने मांगा हो तो आठ से ही एंट्री करेंगे, तब हम वहां पे दस से नहीं करेंगे, ठीक है। तो सर यहाँ पे देखा जाए तो कुछ लाइबिलिटी है, कुछ एसेट्स है। लाइबिलिटी में point number one share holder fund, उसके अंदर कुछ छोटे छोटे पार्ट है, share capital, reserve and surplus. Share capital का मुझे नहीं लगता कि नोट बनाने की जरूरत पड़ेगी, लेकिन पड़ेगी तो बना लेना। रिजर्व एंड सरप्लस का हर बार जरूरत पड़ेगा क्योंकि सीआरआर बहुत बड़ा मुद्दा है इस पूरे चैप्टर में, जहां आपको बनाना पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर आपने फ्रेश इशू किया तो यहाँ पे आपको बनाना पड़ेगा और बताना पड़ेगा सर पुराना शेयर ये था और फ्रेश इशू ये कर दिया।
अगली बात करते हैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग, कोई नोट बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैंने बना दिया, हालांकि ये रहेगा। अगला है अदर करंट लाइबिलिटी, कोई नोट बनाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी इसके अंदर, लेकिन मैंने फिर भी बता दिया कि शॉर्ट टर्म बोरोइंग में क्या क्या जाता है और ट्रेड पेबल में क्या क्या जाता है, अदर करंट लाइबिलिटी में क्या क्या जाता है, शॉर्ट टर्म प्रोविजन में क्या जाता है। ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए, अगर सवाल के बीच में आ जाए तो आप उसको कैसे टेकल करोगे, बस। अगली बात करते हैं एसेट्स। एसेट्स के अंदर हमारा क्या आ जाता है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। नाम पे मत जाइए, सिर्फ बोलिए फिक्स एसेट्स आता है, बात खत्म। ये क्या है हमारा फिक्स एसेट्स है, क्या आएगा land building plant and machinery, बात खत्म, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। इंटेंजिबल एसेट्स क्या है सर? इंटेंजिबल वही जिसे हम बोलते थे कि जिसे छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, गुडविल, कॉपीराइट, फॉर्मूला, ट्रेडमार्क, ये सारा आ जाता है इसके अंदर। अदर करंट एसेट्स के करंट एसेट्स में हमारा करंट इन्वेस्टमेंट आ जाता है, जिसका इन्वेस्टमेंट हमने एक साल से कम के लिए किया हो, यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो फॉर एग्जाम्पल इन्वेंट्री, इन्वेंट्री के अंदर स्टॉक और लूज टूल्स आ जाएगा आपका। ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल यहाँ आ जाएगा, cash and cash, trade receivable में डेटर और BR, cash and cash equivalent other. एक ना इन्वेंट्री में मैंने छोड़ दिया स्पेयर पार्ट्स, वैसे पूछा नहीं जाएगा, अगर पूछा जाएगा तो आप लिख दोगे। तो सर ये पूरा था हमारा एक छोटा सा बैलेंस शीट का फॉर्मेट जिसको हमने देखा। सर जो पहला सवाल था ना, उसको हमें इसी बैलेंस शीट के फॉर्मेट में करके दिखाना है एग्जामिनर को। अगर आपने पुराने बैलेंस शीट में करके दिखा दिया तो एग्जामिनर आपको मार्क्स नहीं देगा। यानी सर अगर ये बातें हमें समझ में आ गई है, किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, नहीं तो फिर हम आ जाते हैं फिर से अपने पुराने क्वेश्चन पे जिसपे कि बोला गया था कि बैलेंस शीट बनाना है, तो मैं बैलेंस शीट बना के दिखाऊंगा इसमें। तो बताइए किसी को डाउट है? वैसे इसमें तो कुछ डाउट वाला है नहीं, मैंने फॉर्मेटिंग किया है, कोई लॉजिकल चीजें नहीं बताई है इसमें मैंने, ठीक है। चलिए सर यहां पे आ जाते हैं और आपके सामने पूरा क्वेश्चन भी है, बैलेंस शीट भी है, एक पुरानी बैलेंस शीट आप ध्यान से देखिए। लैंड एंड बिल्डिंग, प्लांट और furniture and fixture, motor vehicles, ये सब कहीं एक जगह चला जाएगा जिसका नाम क्या है, property plant and equipment. Stock inventory में चला जाएगा, डेटर ट्रेड रिसीवेबल में चला जाएगा, इन्वेस्टमेंट आपका एक नॉन करंट इन्वेस्टमेंट मैं भूल गया वहां बनाना, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट का पार्ट होगा, बैंक चला जाएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में। इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर बचेगा नहीं, सिर्फ इक्विटी शेयर जाएगा, नए इक्विटी शेयर आ जाएगा। सिक्योरिटी प्रीमियम का हम देखेंगे माइनस प्लस, जनरल रिजर्व भी आ जाएगा और सरप्लस भी और करंट लाइबिलिटी भी आ जाएगा। यानी देखो हमारी बैलेंस शीट जो नई बनाने जा रहा हूं, बड़ी छोटी सी बैलेंस शीट बनेगी। और नोट्स टू अकाउंट तो मान के चलो ना के बराबर बनना है सर, नोट्स टू अकाउंट सिर्फ एक प्रॉपर्टी और शेयर्स वाला मेरे को बनता हुआ दिख रहा है और किसी का तो दिख ही नहीं रहा। सर ये हो गया हमारा अमाउंट और ये हो गया नोट। चलिए सर कुछ बच्चे जो नए हैं, ये सवाल हमने लास्ट क्लास में किया था, उनको ये सवाल पहले देख लेना है, फिर समझ में आ जाएगा। यहां आ जाएगा बैलेंस शीट।
फर्स्ट पार्ट पहले हम ब्लैंक फॉर्मेटिंग में हमने पढ़ लिया है तो मुझे याद हो गया है तो मैं ब्लैंक फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ इक्विटी, और आपने भी कर लेना है पहले लाइबिलिटी। इसके अंदर देखा जाए तो A part, first part share holder fund. चलिए सर इसके अंदर सब पॉइंट आ जाने हैं। सर क्या सब पॉइंट आएगा? ए पार्ट शेयर कैपिटल और B part reserve and surplus, that's it, और कुछ नहीं है। सर आ जाते हैं हम अब दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट है नॉन करंट लाइबिलिटी। तो अब एक बार सवाल में देख लेते हैं क्या हमारे पास यहाँ डिबेंचर इवेंचर कुछ बातें कर रहा है ये। तो सवाल में डिबेंचर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी से रिलेटेड कुछ है ही नहीं, तो सीधी सी बात है हम अब दो नंबर जो देंगे वो नॉन करंट लाइबिलिटी को नहीं देंगे, ये मिल जाएगा हमारे किसको, करंट लाइबिलिटी को, करंट लाइबिलिटी को मिल जाएगा ये हेड, दैट्स इट, बात खत्म। सर करंट लाइबिलिटी में क्या इतना स्पेसिफिक चीजें दे रखी है क्या, ये चेक कर लो। तो सिंपल लास्ट में कहता है करंट लाइबिलिटी 6 लाख, तो बस बात ही खत्म, कुछ नहीं लिखना, करंट लाइबिलिटी 6 लाख आ जाएगा यहाँ पे। तो आप देखो मैंने तो बड़ा डिटेल में कर दिया है, बाकी आप इसमें घबराना नहीं है कि सर इतना डिटेल में कौन करेगा पेपर में, और आएगा तो करना तो पड़ेगा वैसे, लेकिन हमें बस थोड़ा रिमाइंड रखना है। चलिए सर इसके अंदर आ गया first point non current asset, और सर नॉन करंट एसेट्स के अंदर पहला पार्ट आ जाता है पीपीई। सर क्या है PPE? Property plant and equipment, PPE. और फिर इंटेंजिबल। हमारे सवाल में क्या इंटेंजिबल एसेट्स है, मैंने कहा नहीं मिलेगा तो छोड़ दो। इसके बाद क्या आ जाएगा सर, इन्वेस्टमेंट है, तो इसका एक पॉइंट और लिख देते हैं, दूसरा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, लिखना भूल गया था मैं, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। चलिए सर इसकी भी झंझट खत्म, आ जाइए दूसरे पॉइंट पे। दूसरा है हमारा करंट एसेट। करंट एसेट्स में भी हमारा शॉर्ट टर्म, अ, मतलब कि जो हमारा इन्वेस्टमेंट है, है नहीं, that means कि हमें जो बनाना पड़ेगा पहला पॉइंट ए पॉइंट देना होगा इन्वेंट्री, दूसरा पॉइंट ट्रेड रिसीवेबल। क्या डेटर है, सवाल में देखते हैं, बिल्कुल जी हाँ डेटर है, तो डेटर ट्रेड रिसीवेबल। तीसरा point cash and cash equivalent, सर इसका किसी का नोट नहीं बनेगा क्योंकि कोई अमाउंट ही नहीं है इतना अच्छा बड़ा। अब हम सवाल को करते जाएंगे, फिल करते जाएंगे, नोट नंबर वन बना लेंगे हम। सबसे मेन नोट वन ही रहने वाला है एग्जामिनर का। चलिए sir, sir share capital note number one में जाके देखिए, note number one share capital. मैं अगेन कहूंगा ये क्लास नंबर वन से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो जिन बच्चों ने नहीं देखा वो वहां से देख लेंगे। पहला आ जाएगा ऑथराइज कैपिटल। क्या हमारे सवाल में ऑथराइज कैपिटल था? तो नहीं था सर, बस फुल्ली पेड अप प्रेफरेंस और इक्विटी दे रखा है इसने। तो चलिए सर हम वैसे ही लिख देते हैं ऑथराइज कैपिटल। चलिए अब कर देते हैं इश्यूड कैपिटल एंड सब्सक्राइब। तो सर पहले पुराने वाला ले लेते हैं ना। सर पुराने वाले की बात करें तो इक्विटी शेयर कैपिटल, ब्रैकेट में लिख रहा हूं ओल्ड, तो इक्विटी शेयर कैपिटल है हमारे पास। सर कितने थे? नब्बे हजार और बीस वाला, जिसको मिला के क्या बन रहा था हमारा नब्बे हजार बीस वाला, तो बन रहा था अठारह, तो नब्बे हजार इंटू बीस that is eighteen lakh. अब आ जाते हैं प्रेफरेंस शेयर, तो प्रेफरेंस शेयर भी थोड़ा गैप देके लिख देंगे प्रेफरेंस शेयर, ये भी ओल्ड वाला ही है। सर ये हमारा था सर दस हजार इंटू में दस हजार था, एक लाख था। सर ये था हमारा पचास हजार इंटू में बीस, ओके पचास हजार इंटू में बीस, पचास हजार इंटू में बीस, तो ये आ गया हमारा कितना, दस लाख। अब हमने फ्रेश इशू भी किया है, तो जैसे जैसे करेंगे हम एंट्री को लेके चलेंगे, हम अपनी एंट्री को लेके चलेंगे। सर सबसे पहले हम बात करते हैं पहली एंट्री। पहली एंट्री में इन्वेस्टमेंट जीरो हो चुका है, बिक चुका है, हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट नहीं बना, तो हमने इन्वेस्टमेंट में क्या कर दिया, यहाँ जीरो लिख दिया, यानी बनाने का कोई फायदा ही नहीं हुआ। लेकिन सर ये इन्वेस्टमेंट जीरो कैसे हुआ, ये एक सस्पेंस बना रहेगा, इसलिए इसके लिए भी हम क्या करेंगे, एक छोटा सा नोट बना लेंगे जिससे कि एग्जामिनर को क्लियरिटी मिल जाए कि सर ये इन्वेस्टमेंट बेच के इसका नुकसान भी हुआ था। तो पहले हम लिखेंगे इन्वेस्टमेंट छह लाख लेस सोल्ड पांच लाख, कितने का बेचा था भाई, साठ हजार, और यहां लिख देंगे चालीस हजार रुपए का सरप्लस।
लॉस हो गया, ठीक है। चालीस हजार का क्या हो गया हमारा लॉस। जीरो ही आना है यहाँ अल्टीमेटली, यहाँ तो जीरो आ जाना है, लेकिन हमें ये डिटेलिंग दे देंगे ताकि एग्जामिनर को अच्छे से समझ में आए। चलिए सर दूसरी जर्नल एंट्री, दूसरी जर्नल एंट्री नए शेयर इशू करें इसने कितने के, दो लाख के फेस वैल्यू और चालीस हजार का प्रीमियम। तो नए वाले शेयर, इक्विटी शेयर कैपिटल और ये न्यू वाला कितने का सर, दो लाख रुपए का। और बाकी इसने बोला सर प्रेफरेंस शेयर को आप जो ओल्ड वाला है उसको रिडीम कर लो, तो ये तो जीरो हो गया, रिडीम हो गया है ना, बस जी बस। और आगे देखते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम है वो अलग से बनेगा, रिजर्व एंड सरप्लस सीआरआर आप ज्यादा से ज्यादा देखोगे रिजर्व एंड सरप्लस की जरूरत पड़ रही है हमें, तो एक हम बना लेते हैं रिजर्व एंड सरप्लस, दो ही बनेंगे note mainly. Property plant equipment भी बना लेंगे, हाँ इसमें है दो तीन बातें। सबसे पहले ओल्ड वाली डिटेल लिखेंगे, ओल्ड नोट नंबर, हमेशा नोट नंबर ये होगा टू। तो ओल्ड में क्या क्या डिजिट है सर, ओल्ड में हमारे पास पड़ा था सिक्योरिटी प्रीमियम। सर कितने का सिक्योरिटी प्रीमियम था, मैंने यहाँ मिटा दिया था, पता नहीं कितना था ये, देख लेते हैं। अरे अरे इधर लिखा हुआ है ना, मैं भी कहाँ चले गया, इधर है दो लाख, मैं को ये कैसे मिट गया। तो सबसे पहले था हमारा ओल्ड में सिक्योरिटी प्रीमियम, ओल्ड में सिक्योरिटी प्रीमियम कितने रुपए का सर, दो लाख का। जिस जिस पे हमने जनरल एंट्री करा गैप देते जाएँगे। उसके बाद क्या गिवन है ताकि हम कैलकुलेशन कर पाए, जनरल रिजर्व सरप्लस, तो जनरल रिजर्व कितने का है, चार का, सरप्लस पांच का, तो जनरल रिजर्व चार का, चार का ही था ना, सरप्लस पांच का, यही था, ये हमने उतार लिया। अब जनरल एंट्री देखते जाते हैं सर, यहां से सिक्योरिटी प्रीमियम आया, कितने रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम आया, चालीस का, जोड़ लीजिए चालीस, सिक्योरिटी प्रीमियम आया है तो प्लस कर लेते हैं, प्लस फ्रेश इशू पे कितने आ गए, चालीस। और देखते जाते हैं सर और क्या है यहाँ पे सर, यहाँ जनरल रिजर्व इस्तेमाल हो गया, सरप्लस भी इस्तेमाल हो गया, तो माइनस कर देते हैं सर, माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पे माइनस कर देंगे जनरल रिजर्व, कहाँ चला गया ये, ट्रांसफर हो गया सर, कहाँ ट्रांसफर हो गया, सीआरआर में, कितने सर, पूरे चार लाख। तो जनरल रिजर्व अब दिखेगा जीरो, और सरप्लस में से भी माइनस कर देते हैं सर, ट्रांसफर हो गया, कहाँ ट्रांसफर हो गया, सीआरआर, कितने सर, चार लाख रुपए, अभी भी इसमें बचा हुआ है एक लाख। और एक और नई एंट्री क्रिएट हो जाएगी सीआरआर की, जो कि हो गए हमारे दो प्लस में दो, दोनों को मिला के चार लाख रुपए का।
अभी लेंगे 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 एक एक करके। इन्वेस्टमेंट का चलो आप बोल रहे हो लॉस तो ले ही लेते हैं, अभी ले लेते हैं। लॉस इन्वेस्टमेंट पे सर कितने का अभी करा था? चालीस हजार, तो ये बचेगा हमारा कितने का? साठ हजार का। चलिए सर प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करना था, मैंने ऑलरेडी पहले ही माइनस कर दिया, लेकिन यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर पे हमें प्रीमियम भी देना है पचास हजार का, तो हम यहाँ से माइनस कर देंगे जो प्रीमियम पेड करेंगे। तो रिडीम वाला प्रेफरेंस शेयर का प्रीमियम माइनस करने जा रहा हूँ मैं, तो लेस सिक्योरिटी प्रीमियम कितने पेड कर रहे हैं हम? पचास हजार। तो अब बचेगा हमारे पास ये एक लाख नब्बे हजार। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप है, कोई इसमें जल्दबाजी नहीं। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बैंक से पेमेंट कर दिया, तो अब हमें कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के अंदर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तो एक बना लेते हैं cash and cash equivalent, bank से पेमेंट करना पड़ेगा। तो इसको थोड़ा सा छोटा करके इधर ले चलते हैं, यानी सर इसमें ज़्यादा जानकारी तो आएगी नहीं, इसी को आगे ले जाते हैं। और इसकी जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे नहीं आएगा, सीधी बात। अब देखो बच्चे कहेंगे सर लेंदी है, दस नंबर पाँच नंबर में इतना करेंगे, अब है तो करना ही पड़ेगा। नोट नंबर जो भी आएगा, cash and cash equivalent, equivalent, cash and cash equivalent. Sir क्या है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में, हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास बैंक में पैसा पड़ा है तीन साठ, तो बैंक बैलेंस है सर, कितने का बैंक बैलेंस है सर? तीन साठ, थ्री सिक्सटी। और भी पैसा आया है सर, कहाँ से पैसा आया सर? शेयर को इशू करके दो चालीस आया, प्लस इक्विटी शेयर कैपिटल से दो चालीस आया। और भी पैसा आया, कहाँ से आया सर? इन्वेस्टमेंट बेचने से आया। कितना आया सर? पाँच लाख साठ हजार। यानी मेरे जेब में टोटल पैसा हो गया कितना? मेरी जेब में कितने हो गए टोटल पैसे? ग्यारह साठ, थ्री सिक्सटी, टू फोर्टी, पाँच साठ, ग्यारह साठ। चलो ग्यारह साठ हमारे खाते में पैसे पड़ा हुआ है। अब चेक करते हैं सर, आगे आगे बढ़ते गए तो पता चला अरे यार दस पचास तो पेमेंट भी कर दिया है, तो माइनस कर दो सर पेड दस लाख पचास हजार। शायद कुछ बच्चों को नीचे नहीं दिख रहा तो मैं ऊपर कर देता हूँ इसको, दस लाख पचास हजार। तो ग्यारह साठ में से माइनस दस लाख पचास हजार, एक लाख दस हजार बच गए, जो कि हम नोट में ले जाएंगे।
आगे आ जाइए, जनरल एंट्री ये भी गया, एसपी टू एसपी भी हमने कर ही दिया है, बाकी तो कुछ बचा नहीं। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में ढेर सारे आइटम है तो हम इसको भी ले लेंगे अभी। अब हमने देखो इधर का सारा आइटम ऑलरेडी हमने कर चुके हैं, करंट लाइबिलिटी में लिखा नहीं था, कितने थे current liability sir? Current liability छह लाख, तो इसी के आगे सीधा लिखिए छह लाख। नोट नंबर वन, ये रहा हमारा नोट नंबर वन, अठारह और दो बीस, बस बात खत्म, और कुछ भी नहीं है। तो सर ये अगेन आ गया हमारा नोट नंबर बीस लाख, ठीक है। रिजर्व एंड सरप्लस, ये रहा मेरा रिजर्व एंड सरप्लस। तो रिजर्व एंड सरप्लस में कितने हैं? छः, चार लाख साठ हजार और एक लाख नब्बे हजार, चार लाख साठ हजार प्लस एक लाख नब्बे हजार, छः पचास का हमारे पास यहाँ पे बैलेंस है। तो note number two, note number two छः लाख पचास हजार। करंट एसेट्स यानी पीपीई में आ जाते हैं, property plant and equipment. Sir property plant and equipment, sir तीन चार आइटम है इसलिए बना रहे, नहीं तो जरूरत नहीं पड़ती। चलिए sir PPE property plant and equipment, आप एक बात नोटिस करेंगे कि जिसका नोट पता था वो लिख दिया, बाकी किसी के आगे नोट नहीं लिखा, क्योंकि फाइनल में बैलेंस शीट में पुटिंग करूंगा फिर नोट नंबर लिखूंगा। सर पीपीई में क्या क्या है आपके पास किताबें बताइएगा। Land and building, plant and machinery, furniture and fixture and motor vehicle. तो sir land and building, land and building, plant and machinery, furniture and आपका मोटर कार। अब लैंड एंड बिल्डिंग का अमाउंट क्या है? बीस लाख या बीस हजार? ओके, बीस लाख, पांच लाख, एक लाख चालीस हजार, बीस लाख, पांच लाख, एक लाख और चालीस। कैलकुलेशन बहुत सिंपल, अगर डेप्रीसिएशन हुआ तो डेप्रीसिएशन माइनस कर देते हैं, लेकिन डेप्रीसिएशन वगैरह तो आगे आएगा। छब्बीस लाख चालीस हजार, सर यहां आ जाओ और ये लिख दो छब्बीस लाख चालीस हजार। सर इन्वेंट्री का कोई नोट नहीं बनेगा, अकेला है, तो इन्वेंट्री छह लाख और डेटर दो चालीस, इन्वेंट्री आ जाएगा। अच्छा ये इन्वेस्टमेंट के आगे जाना था, इन्वेंट्री कितना था हमारा? छह लाख, छह लाख, और ये इन्वेस्टमेंट के ऊपर नहीं है, ये नीचे ऊपर हो गया, थोड़ा थोड़ा नीचे ऊपर, ये लो ऊपर आ गया ये। सर इन्वेस्टमेंट क्या रखोगे? जीरो। ये कितना है? दो चालीस, और बैंक का बैलेंस अभी निकाला एक लाख दस हजार। सर और कुछ रह गया बैलेंस शीट में, आप ध्यान से देख लो। इन्वेस्टमेंट हो गया, डेटर हो गया, स्टॉक हो गया, व्हीकल्स हो गया। और छः साठ है वो स्टॉक, स्टॉक छः साठ है, तो गलती से थोड़ा हमने लिखना भूल गए। चलो जी, छः लाख और एक जीरो और छः साठ। तो सर स्टॉक हो गया, ऊपर प्लांट मशीनरी मोटर व्हीकल सब कुछ हो गया, और इधर से भी हमने सब कुछ ले लिया एंड ऑल नीचे जितनी जानकारी थी इसी सब जानकारी को हमने यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर लिया। अब फटाफट से बस हमें टोटल करना है बैलेंस शीट में, नोटिंग डालना है। इसका नोट नंबर तीन होगा, इसका नोट नंबर चार होगा, इसके लिए नोट नहीं, इसके लिए नोट नहीं, इसका नोट नंबर पांच। तो एक नंबर ये था, दो नंबर ये है, इन्वेस्टमेंट का नोट नंबर दे दिया है मैंने, इसका नोट नंबर पांच कर देते हैं, इसका छह कर देते हैं। तो ये नोट नंबर पांच है इन्वेस्टमेंट, ये नोट नंबर पीपीई चार है और ये नोट नंबर छह है। अब देख लेते हैं टोटल क्या आता है। टोटल क्या आता है सर? टोटल आएगा बीस लाख छब्बीस लाख पचास हजार, छब्बीस लाख पचास हजार प्लस छह लाख, प्लस छह लाख, बत्तीस लाख पचास हजार। और इधर भी टोटल कर लेते हैं, कितने आ गए? छब्बीस लाख चालीस हजार, छह लाख साठ हजार, दो लाख चालीस हजार और एक लाख दस हजार। तो लो जी लो, मैंने ज्यादा नहीं कर दिया। छब्बीस लाख चालीस हजार, छह लाख साठ हजार, कोई गड़बड़ी है क्या? रिजर्व एंड सरप्लस गलत टोटल है मेरा। कहाँ है रिजर्व एंड सरप्लस? चार लाख एक नब्बे और ये कुछ सरप्लस छः पचास है, दस पचास, कुछ पॉइंट रह गया क्या? देख लेते हैं। पांच चार नौ और दो ग्यारह, सही बात है, दस पचास आना चाहिए। हमने क्या गड़बड़ कर दी? चार लाख, चार लाख में से बचे एक लाख, एक लाख, चार लाख यहां आ गया। एक मिनट, हमने सी आर आर आठ लाख का बनाया सर, हमने ये चार लाख लिख दिया, गड़बड़ी यहां कर दी। हमने सी आर आर कितने का बनाया? आठ लाख का, आठ लाख का बनाया सी आर आर। समझ में आई बात आपको? तो आठ और इसमें चार और जोड़ देंगे तो दस पचास हो जाएगा, ठीक है सर, ये आ जाएगा दस पचास। तो दस पचास से यानी कितने बढ़ गए सर? ये चार लाख बढ़ गए, तो छत्तीस पचास, और ये भी क्या आ रहा है हमारा छत्तीस पचास। बैलेंस शीट हमारा मैच, बैलेंस शीट मैच। किसी का कोई डाउट है क्या? किसी का कोई डाउट है क्या? बताइए।
किसी का कोई डाउट बता दें फटाफट, किसी का doubt. No. Note number two फिर से बता दें। कुछ समझ नहीं आ रहा सर। भैया दूसरी क्लास में तो बच्चों को कुछ समझ नहीं आएगा, पहली क्लास आप देखेंगे तभी समझ में आएगा। और जल्दी से जल्दी आज ही देख ले, नहीं तो धीरे धीरे corporate account अपना असली रूप दिखाने लगेगा। <laughs> ठीक है, तो पहले उसे देख लें, कुछ ऐसा नहीं है। अगर आप पहली क्लास देखेंगे तो बड़ा सिंपल तरीके से है, उसी को हमने यहाँ प्लॉट किया है। और जब भी क्लास देखें ना तो एक आप सभी लोग बच्चों से मैं बोलना चाहूंगा, रजिस्टर और पेन और लिख के जरूर नोट कर लें। एक आप कसम खा ले के भैया हमें लिखना है, चाहे कुछ भी हो जाए, समझ आए चाहे ना आए, लिखना जरूर है। पहले तो लिखने से आपको पता चलेगा बहुत सारी चीजें। ठीक है, बच्चों का रिजर्व एंड सरप्लस में एक बच्चे का डाउट था। रिजर्व एंड सरप्लस में क्या है, देखो सिक्योरिटी प्रीमियम ये कौन सा है सर, ये ओल्ड वाला है, पुरानी बैलेंस शीट में, किताब में देखिए, ये फ्रेश इशू से सिक्योरिटी प्रीमियम आया और ये हमने पेमेंट किया, तो सिक्योरिटी प्रीमियम में टोटल बच गया एक नब्बे। जनरल रिजर्व में चार लाख था जिसको हमने निकाल लिया और सीआरआर में भेज दिया, तो यहां बचा जीरो। सरप्लस में पांच था, उसमें से जनरल रिजर्व के सीआरआर के लिए चार लाख निकाल लिया, बचा एक लाख। चालीस हजार का लॉस बचा साठ, और सीआरआर जो क्रिएट किया था हमने फोर प्लस में फोर, तो वो आ गया हमारा आठ। इन सभी को जोड़ दिया तो ये बन गया दस लाख पचास हजार, जिसको मैंने नोट नंबर टू में पुट कर दिया है। बताइए डाउट क्लियर है? आ, sir current investment, non current investment, non current investment देखो जीरो हो गया। बिल्कुल पहली की वीडियो आप जितनी मर्जी बार चाहे देख सकते हैं, लाइव क्लास में जाइएगा और वहां पे मिल जाएगा, और चाहे कंटेंट में जाइए मिल जाएगा। इनफैक्ट ये सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में भी आपको मिल जाएगा। सर नोट नंबर थ्री में छह लाख कहां से आया? सर नोट नंबर थ्री, तीन नंबर किसको, छह लाख, छह लाख तो नोट नंबर थ्री किधर है हमारा, तीन किसको दिया? अच्छा ये नोट नंबर पांच क्यों दे दिया मैंने? तीन करंट लाइबिलिटी, अरे ये नोट गलत हो गया, गलत हो गया जी, नोट गलत हो गया। तीन के लिए तो बनाया ही नहीं है, सवाल में गिवन था, इसके लिए कोई नोट नहीं है। एक दो, ये तीन और ये चार और ये पांच। देखिए करंट इन्वेस्टमेंट आपको क्लियर दे रखा है लाइबिलिटी, तो नोट था ही नहीं इसके लिए, ठीक है। सर इन्वेस्टमेंट वाला बता दो, इन्वेस्टमेंट वाले में क्या है नोट नंबर फाइव में, इन्वेस्टमेंट छह लाख का था, पूरे को बेच दिया पांच साठ में, तो चालीस का लॉस हो गया, जिसको ट्रांसफर कर दिया हमने रिजर्व एंड सरप्लस में।
और इस सवाल को आपने करने हैं, इस सवाल को क्लियरली आपको प्रैक्टिस दोबारा करने हैं। दो ही सवाल किया, अगर ये दोनों सवाल आपने ईमानदारी के साथ प्रैक्टिस कर लिया तब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे चैप्टर लगेगा अरे ये तो चैप्टर बस ऐसा ही है, बस एक बार देखना हो जाएगा। अगर नहीं करा तो जो बाकी के चार चैप्टर लिखवाए ना, याद है ना, bonus, buyback, right issue, सब खत्म हो जाएगा फिर आपका उस चक्कर में। और इसके अंदर शेयर कैपिटल वाले का इतना ज्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो जो बच्चे नए एनरोल हो रहे हैं वो उसके अकॉर्डिंग से ट्राई करें। Sir non current investment zero, बिल्कुल हाँ ये जीरो हो गया ना, ये चालीस हजार तो पांच साठ छह लाख करके इसे जीरो ही लिख दिया मैंने एक तरीके से, दिखाया नहीं, बस ये कैलकुलेशन दिखा दिया। नहीं ये चैप्टर बिल्कुल लेंदी नहीं है, ये चैप्टर मान के चलिए दो क्लास में मैं खत्म करने वाला हूं इसको। मैंने टोटल पांच क्लास का एजेंडा लिया है, दो क्लास में खत्म कर देंगे। और वैसे मेरे पास अब थोड़ा थोड़ा टाइम मिलने लगेगा तो आपकी क्लास मैंने बोला ही था कि लंबी करने वाला हूँ। लास्ट क्लास में हमने क्या कर लिया था, लास्ट क्लास में हमने बैलेंस शीट समझ लिया था। अब जैसे कि मैंने फर्स्ट क्लास में जब चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने क्या बताया था आपको, फर्स्ट क्लास में मैंने बताया था कि ये कुछ चैप्टर हैं, मैं तीन क्लास लूंगा जिसके अंदर शेयर, ये जो तीनों चैप्टर हैं आपके रिडम्पशन में दो दिन में मैं राइट इशू और बोनस को भी इसी के अंदर कवर करूंगा और बाय बैक को भी कवर करूंगा। यानी जो मैं चैप्टर का स्ट्रेटेजी लेके चलूंगा वो स्ट्रेटेजी कैसे होने वाला है, साथ के साथ ये चैप्टर भी इसके अंदर क्लब हो जाएंगे सर। यानी ये वाला यूनिट एकदम से खत्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा ये। तो आज तो मैं प्रेफरेंस शेयर का क्वेश्चन करूंगा और कल मॉर्निंग में मैं प्लान कर रहा हूं कि मैं आपका कल मॉर्निंग में बोनस पूरा खत्म करा दूं। बोनस कल खत्म हो जाएगा तो आगे आने वाले चैप्टर जो है क्वेश्चंस जो इजीली हो जाएंगे। तो सर आपको लगेगा कि सर ये बोनस बीच में क्यों कराया जा रहा है, तो मैं उसके पीछे बता देता हूँ आपको क्यों। क्योंकि हमारे जो सवाल आएंगे ना आगे उसमें बोनस आने वाला है। अभी तक देखो इतना तो कर लिया था हमने, तो आगे जो क्वेश्चंस आएंगे ये तो सिंपल है, आप देखेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस में तो आपको इसमें ना बोनस शेयर देखने को मिल जाएगा। सर बोनस शेयर कहाँ है, आ, पढ़ लेते हैं पढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे बोनस शेयर मिल गया, यानी जब हम अगले क्वेश्चंस को करेंगे तो बोनस शेयर आ जाएगा, जिससे कि हमें क्या होगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। तो हम पहले बोनस शेयर को कर लेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। लेकिन आज तो फिलहाल ये वाला क्वेश्चन करने वाला हूं आपके सामने, ये क्वेश्चन कर लेते हैं पहले। चलिए, तो बहुत कम विजुअल हो जाएगा ये तो।
चलिए ठीक है, पढ़ लेते हैं क्वेश्चन। सर वॉइस लैग हो रही है, एक बार चेक करिए वॉइस क्लियर है। तुषार चेक कर लीजिए वॉइस क्लियर है तो हम आगे बढ़ें, फटाफट बता दीजिए। आदित्य बता दीजिए वॉइस क्लियर है, होनी नहीं चाहिए वैसे, बताइए फटाफट। क्लियर, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है सर? क्वेश्चन में कहता है रिडम्पशन, ये आपकी किताब का ही क्वेश्चन है। कहता है X limited whose issue share capital on इकतीस मार्च कंसिस्ट चौबीस हजार टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर, यानी सर यहाँ पे हमारे ten percent, ten percent, ten percent preference share capital है, टेन परसेंट preference share capital है यहाँ पे। आगे कहता है सौ रुपये का एक है और चौबीस हज़ार है, सर चौबीस हज़ार है और एट द रेट सौ रुपये का एक है, तो मतलब सर चौबीस लाख रुपए का प्रेफरेंस शेयर है, रुपीस के टर्म्स में बात करें। Fully paid and the sixty thousand equity share hundred rupees each, ninety paid up. और सर यहाँ पे जो है ना सिक्सटी थाउजेंड हमारे पास है equity share capital at the rate hundred each है ये भी, लेकिन इन्होंने सिर्फ नब्बे ही पेड किए हैं, इसका मतलब दस इनसे लेना है। Decide redeem the preference share at a premium ten percent. मैंने बोला मैं इसके ऊपर सिक्योरिटी प्रीमियम दूँगा टेन परसेंट, that is आपका two forty, ten percent per share. The company balance sheet on इकतीस मार्च दो हज़ार तेरह शो द जनरल रिजर्व, हमारे पास पहले से कुछ है, दैट इज जनरल रिजर्व। कितने का जनरल रिजर्व है सर? अट्ठाईस लाख का, अट्ठाईस लाख का। The redemption effected partly out of proceeds new issue twelve thousand equity share hundred rupees each at a पैंतीस प्रीमियम। कहता है सर हमने इसको रिडम्पशन करने के लिए फ्रेश इशू कर दिए और कितने कर दिए? बारह हज़ार और इंटू सौ में, यानी बारह लाख रुपए कर दिया। और इसके ऊपर हमने एसपी भी चार्ज किया, जो कि कितने थे? बोलता है कि भैया हमने नहीं, सौ रुपये का एक था, पैंतीस रुपये प्रीमियम चार्ज किया, तो एसपी आएगा हमारा बारह हज़ार इंटू में पैंतीस रुपये का security premium. The premium payable on redemption meet out of premium receive new share. अगर ये लाइन नहीं भी कहता तो भी यही करते हैं। एक जुलाई को द कंपनी जनरल मीटिंग करता है और रिजॉल्व करता है the following manner. The decide bonus, यहाँ पे bonus at the rate ten per share equity for the purpose of making fully paid up equity share. तो कंपनी ने डिसाइड किया, अभी समझ लेंगे बोनस क्या होता है। दस issue bonus share old equity share in the ratio of every five, यानी सर यहाँ भी बोनस शेयर आ गया है, यहाँ भी बोनस शेयर आ गया है, तो दस लाख लिख दिया। कहाँ लिख दिया दस लाख? या एक काम करें हम, हम्म, बोनस शेयर के क्वेश्चन स्लाइड पे नहीं लगाए, नहीं तो मैं आज ही करा देता ना। चलो इस सवाल को तो करते हैं और इसी सवाल के बीच में बोनस शेयर की एंट्री करूँगा, थोड़ा बहुत समझ में आएगा, थोड़ा कम आएगा, बाकी कल वाली क्लास में पूरा ही बोनस शेयर हो जाएगा, ठीक है। तो बोनस शेयर कहता है कि दे दिया। चलिए क्वेश्चंस को करते हैं, स्पेस बनाते हैं। ये आपके सामने क्वेश्चन था, अब यहाँ आंसर करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन ने फ्रेश इशू किया। फ्रेश इशू जब किया, पहले सभी बच्चे एक बार बता दे बोनस वाले पॉइंट को छोड़ के सारा पॉइंट समझ में आ गया या नहीं आया? बोनस वाले पॉइंट को छोड़ के सारा पॉइंट समझ में आ गया, पहले हाँ या ना बताओ। सारा समझ में आ गया? सर आपने दस लिख दिया, ओके, मैंने कहीं दस लिख दिया, ये सौ है, ठीक है ठीक है। फटाफट बता दिया जितने बच्चे लाइव हैं कि बोनस छोड़ के सारा समझ में आया या नहीं आया। सर क्वेश्चन एक बार और रिपीट कर दो, रेणु कुमारी, ठीक है, मैं एक बार और क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ, हालाँकि ये क्वेश्चन अब छोटा हो चुका है और मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन को ठीक से, और यहाँ वर्किंग नोट और यहाँ कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में कहना है sir issue share equity share capital, शायद बच्चों को दिखे ना ये। क्वेश्चन में कहना है कि कंपनी ने इशू किए हैं शेयर कैपिटल इकतीस मार्च को, कंसिस्ट चौबीस हजार share, preference share hundred rupees each fully paid up और सिक्सटी थाउजेंड इक्विटी शेयर आपका कहता है कंसिस्ट जो उसका हुज इशूड कैपिटल, दो चीजें था। तो कहना है कि कंपनी के पास कितने परसेंट वाला, टेन परसेंट, चौबीस हजार का है, सौ रुपये का एक, और इसके ऊपर दस रुपये का सिक्योरिटी प्रीमियम भी है। बड़ी सीधी सी बात है। सर कंपनी के पास इक्विटी शेयर भी है, और इक्विटी शेयर कितने हैं? साठ हजार इक्विटी शेयर, सौ रुपये वाला है, और इसमें पेड अप है, पेड अप सिर्फ नाइन्टी। आगे कहता है कंपनी ने डिसाइड किया कि प्रेफरेंस शेयर रिडीम होगा प्रीमियम पे, तो मैंने पहले ही बता दिया प्रीमियम पे रिडीम होगा। आगे कहता है कंपनी बैलेंस ऑन इकतीस March show a general reserve अट्ठाईस लाख रुपए। कंपनी के पास जनरल रिजर्व भी है और सर कितने का है? अट्ठाईस लाख का। इसके बाद आगे कहता है the redeem affected by the partly out of proceeds new issue. Redeem जो होगा वो थोड़ा सा हम फ्रेश इशू करेंगे और थोड़ा सा क्या लेंगे हम, कैपिटल। तो यहाँ पे देखा जाए तो न्यू इशू हमारा है, तो फ्रेश इशू कर रहा है ये। फ्रेश इशू क्वेश्चन कहता है कि हम करेंगे और करेंगे बारह हज़ार और कितने का करेंगे, सौ का एक, और इसके ऊपर पैंतीस का प्रीमियम भी रखने वाले हैं। कहता है पैंतीस, the premium payable on the out of new issue. इसके बाद दो बातें इसने कहा कि जो इसका पार्टली पेड अप शेयर था उसको जनरल मीटिंग में रिजॉल्व कर दिया और बोलता है कि declared bonus ten rupees per share making fully paid up, यानी जो पार्टली पेड अप शेयर था उसके लिए बोनस डिक्लेयर कर दिया। और कंपनी ने आगे डिसाइड किया the issue bonus share old equity share holder को in the ratio one is to five, you are required to pass necessary journal entry. ठीक है सर, अब मैं थोड़ा सा बोनस इशू के बारे में यहाँ बता देता हूँ, बाकी मैं डिटेल में तो करूँगा। बोनस इशू थोड़ा बता देता हूँ ताकि इस क्वेश्चन में दिक्कत ना हो। जो बोनस इशू होता है ना वह दो तरीके का होता है मेनली। एक तो अगर कोई पार्टली पेड अप होगा ना, जैसे हमारे सवाल में है, अगर कोई पार्टली पेड अप हुआ ना तो उसको क्या कहते हैं कि भाई तू मत दे अब पैसे मुझे, तू मत दे मुझे पैसे, नहीं चाहिए मुझे तेरे पैसे। तो इसका मतलब उससे पैसे नहीं लेंगे, बिल्कुल नहीं लेंगे, लेकिन उसको हम पूरा फुल्ली पेड अप कर देंगे, फुल्ली पेड अप। दूसरा होता है एक कि आपके जो शेयर्स हैं ओल्ड शेयर होल्डर, उनको हम बोलेंगे भाई तेरे को हम फ्री का शेयर दे रहे हैं, फ्री का शेयर दे रहे हैं। सर ये दोनों काम जो कर रही है कंपनी, कंपनी का खर्चा है या नहीं है? कंपनी के लिए ये आपको फ्री का शेयर दे रही है, आपसे पैसे नहीं ले रही, तो दोनों ही केस में कंपनी के लिए क्या है, खर्चा है। इस खर्चे की भरपाई कंपनी कर सकती है कहाँ से? सबसे पहले कंपनी लेगी सीआरआर। अगर सीआरआर नहीं है तो फिर general reserve, profit and loss, security premium, यानी एनी काइंड ऑफ रिजर्व जो कि इससे यूज हो सकता है वहाँ से लेगी आप। ठीक है, तो जो हमारे बैलेंस शीट में पड़ा होगा उसको निकाल के करेंगे। चलिए, इतनी छोटी सी बात समझ में आई। हम पहले इसकी जनरल एंट्री कर लेते हैं, बेसिक बेसिक। तो सर सबसे पहले फ्रेश पार्टली पेड अप को फुल्ली पेड अप बनाते हैं। कैसे बनेगा देखो, हम पार्टली पेड अप की बात कर रहे हैं, इसको फुल्ली पेड अप बनाएँगे, यानी सर दस रुपए देंगे तो छह लाख रुपए। तो हम क्या करेंगे सर, बैंक में पैसा तो आने वाला नहीं है, तो बैंक के बजाय हम लिख देंगे जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व, क्योंकि जनरल रिजर्व से कर लो, सिक्योरिटी प्रीमियम से कर लो, आप किससे करना चाहोगे? मैंने बोला कहीं से भी कर सकते हो आप, तो मैं पहले इसे जनरल रिजर्व से कर लेता हूँ। जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, कितने पैसे निकाल लूँ सर? छः लाख रुपए निकाल लो, और to, to equity share capital, to equity share capital, या मैं पहले दूसरी एंट्री करते हैं, कॉल्स मंगवाने की एंट्री याद है आपको, क्या करते थे? Share final call, share final call to equity share capital, यही करते थे ना, छः लाख छः लाख। इसके बाद अगली एंट्री क्या होगी? अगली एंट्री होगी आपका बैंक होता था, तो अब बैंक तो है नहीं, अब हम अपना जनरल रिजर्व कम कर लेंगे, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट और to share final call, final call. अभी रफली मैं कर रहा हूँ, बाकी मैं फेयरली जब कल वाली क्लास लेंगे तो करेंगे, ठीक है। इसके बाद फ्रेश इशू कर दो सर, बैंक अकाउंट जो नए शेयर बेचे हैं, to share application, share application, sir कितने पैसे आएँगे? बारह हज़ार शेयर बेचे हैं और बारह हज़ार को एक सौ पैंतीस से, एक सौ पैंतीस से, है ना, बारह हज़ार को एक सौ पैंतीस से करने वाले हैं। Sir security premium is not for part of C R R, नहीं सिक्योरिटी प्रीमियम पार्ट नहीं होता। बारह हज़ार इंटू एक सौ पैंतीस, यह आ जाएगा सोलह लाख बीस हज़ार, सोलह लाख बीस हज़ार। अब सोलह लाख बीस हज़ार को हम कैसे करते हैं entry? Share application to equity share capital to security premium, और ये आ गया हमारा सोलह लाख बीस हज़ार। और प्रीमियम इक्विटी शेयर में कितने आएँगे? बारह लाख, और ये आ जाएगा चार लाख बीस हज़ार। पहले आप यहाँ तक मुझे सभी क्लियरेंस दे दीजिए कि सर यहाँ तक समझ में आ गया है, तो हम आगे बढ़ चले। बताइए पहले यहाँ तक सभी को क्लियर है? यहाँ तक एंट्री सभी को क्लियर है? I have doubt, yes. जितने भी बच्चों को डाउट है ना, अभी वॉइस चैट में मत भेजिएगा, आप लिख दीजिए, मैं अभी ले लूँगा। क्योंकि वॉइस चैट में होता है कि आप पूछोगे फिर और भी पूछेंगे तो उसमें टाइम निकल जाएगा, कॉन्सेप्ट छूट जाएगा हमारा।
मैंने बोला वॉइस एसएमएस में नहीं पूछना है अभी। चलिए। इस एंट्री में डाउट बताइए किसी को है तो। सर फोरफीचर के बाद नेक्स्ट कॉल्स की मनी लेस करके ड्यू करेंगे। फोरफीचर तो हुआ ही नहीं इसमें। नूरानी इसमें तो फोरफीचर हुआ ही नहीं है। छह लाख का। मैं एक बार जनरल एंट्री फिर से बता देता हूँ। देखो हाँ या ना में बताना। सबसे पहले मैं एक एक करके पूछ रहा हूँ, ये वाला पार्ट जो सवाल है, क्या क्वेश्चन सभी बच्चों को समझ में आ गया है? हाँ या ना? जितना जितना पूछूं उतना बताओ, तभी मैं कर पाऊंगा कनेक्ट। जो मैंने सर्कल किया है वो सभी बच्चों को समझ में आ गया है, हाँ या ना? यस या नो में जवाब दे, फिर मैं बढ़ते जाऊंगा आगे। सभी को क्लियर है जो ऑफलाइन भी बैठे हैं, क्वेश्चन क्लियर है पूरा? और जितने बच्चे नए ज्वाइन हो रहे हैं उनको पहले ना थोड़ा सा शेयर कैपिटल देखना पड़ेगा और फिर आप आएंगे, नहीं तो फिर दिक्कत रहेगा। वंशिका ने बोला यस सर, यहां तक क्लियर है। उसके बाद बोनस इशू की कहानी, बोनस इशू की कहानी अभी मैं मान के चल रहा हूं कि काफी बच्चों को समझ नहीं आएगा। तो ये कॉन्सेप्ट बताया कि बोनस इशू का मतलब होता है कि फ्री में शेयर दे देना और फ्री में कुछ चीजें दे देना। तो फ्री में देने का मतलब दो जगह से हम फ्री में दे सकते हैं, या तो तुमने शेयर के पैसे कम दिए तो उस शेयर के पैसे को हम फुलफिलमेंट कर देते हैं, तो फ्री में ही हो गए आपके शेयर, या फिर आपके पास पहले से शेयर है तो हम और एक्स्ट्रा दे देते हैं। जैसे वन इस टू वन, आपने दस शेयर खरीदे, मैंने बोला चल ले दस शेयर और फ्री दे दिया मैंने, तो ये बोनस शेयर हो गया। तो ये बोनस शेयर हमारा एक तरीके से मान लो खर्चा है, तो इसकी भरपाई कहाँ से होगी? सिक्योरिटी प्रीमियम से हो जाएगा या सीआरआर से हो जाएगा, जनरल रिजर्व से हो जाएगा, यहाँ से इसकी भरपाई हो जाएगी। तो इसका मतलब सर अगर बैलेंस शीट में सीआरआर पड़ा हुआ है तो उसको यूज कर सकते हैं, बिल्कुल हाँ, बोनस शेयर के लिए यूज किया जा सकता है। तो यूज करोगे तो उसको क्या करोगे सर, डेबिट कर दोगे। उसको क्या करोगे, डेबिट करोगे, जिसके लिए मैंने एंट्री भी करा है। तो पहली एंट्री मैंने फाइनल कॉल मंगवा लिया। तो पहले पार्ट ये क्या कहता है कि भैया जो बोनस शेयर दस रुपए, यानी दस रुपए जिन्होंने पेमेंट नहीं किया था उनसे पूरे पैसे मंगवा लो, तो मैंने मंगवाया पैसे। फिर बोला उससे पैसे मतलब उसको बोनस में कर दो, तो मैंने बोला ठीक है भाई, मैंने अपना जीआर कम कर दिया और शेयर फाइनल कॉल कर दिया। ये हो गई पहली एंट्री, ये that is bonus issue की है। अगली एंट्री तो मेरे हिसाब से आपको फ्रेश इशू जो किया था ना हमने, इसकी एंट्री करी है सिर्फ मैंने। अब बताइए आपको समझ में आया या फिर नहीं आया? अब बताइए समझ में आया या नहीं आया ये दो एंट्री बता दे फटाफट।
क्लियर है। चलिए अब हम आगे आ जाते हैं, आगे आ जाते हैं, ये भी कर लिया हमने। अब पहले रिडम्पशन के लिए तो कर लें। अब रिडम्पशन की तैयारी के लिए मैं पूछूँ तो भैया हम क्या कर रहे हैं, हम फ्रेश तो बारह लाख रुपए का कर ही रहे हैं, बारह लाख का, और हमें रिक्वायरमेंट कितना है सर, चौबीस लाख का। हमें रिक्वायरमेंट कितने का है, चौबीस लाख का। तो बारह लाख का तो फ्रेश इशू से हो गया, तो सीआरआर बनाना पड़ेगा ना। तो सीआरआर बनाने के लिए हम क्या यूज़ कर लेंगे, general reserve to CRR. हमारे जनरल रिजर्व में बहुत पैसा है, तो जिसमें से कितना और निकाल लो, बारह, बारह लाख और निकाल लिया। अब हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लेते हैं कि भैया दस परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर आ जाओ, दस परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर यानी अकाउंट डेबिट आ जाओ। तो उसका कितना आएगा सर, चौबीस लाख है वो। उसको मैंने बोला तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम भी देंगे, कितने, दस परसेंट यानी टू पॉइंट फोर लाख, और बाकी टोटल पैसा हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दे देंगे, कितना दे देंगे, छब्बीस लाख चालीस हज़ार। पहले बताइए इसमें डाउट, एक ही एंट्री पूछ रहा हूं तो डाउट है तो बता दें। Sir share final, share final call, क्योंकि ये लास्ट ही कॉल बचा है इसका, पेमेंट कर ही रखा था सौ में से, पेमेंट कर दिया तो दस बचा, तो दस को फाइनल मान के हमने कर लिया। इस दोनों एंट्री में डाउट है तो बताइए, फिर हम इसकी पेमेंट करें। इन दोनों एंट्री में डाउट है तो बताइए, फिर हम इसकी पेमेंट करें। नो सर, ठीक है, चलिए अब पेमेंट कर देते हैं। Sir preference share holder to bank, to bank, ये लो जी पेमेंट हो गया। कितनी पेमेंट करनी है टोटल, छब्बीस लाख चालीस हज़ार, छब्बीस लाख चालीस हज़ार। अब सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है, तो हम क्या करेंगे, security premium to security premium. Last class में बड़ी डिस्कशन की थी हमने इस पे। तो ये सिक्योरिटी प्रीमियम पुराने वाला जो हमारा फ्रेश इशू से आया हो चाहे कहीं से भी, तो हमें कितना चाहिए, टू फोर्टी। और आप ध्यान से देखोगे तो हमें बहुत सारा सिक्योरिटी प्रीमियम मिला हुआ है। कितना मिला हुआ है सिक्योरिटी प्रीमियम सर, ये देखिए कहाँ गया, चार बीस था, जिसमें से टू फोर्टी तो इस्तेमाल हम कर ही सकते हैं। तो ये हमारा हो गया रिडम्पशन पूरा। अब रह गया एक बोनस इशू का बी पार्ट, जिसको हमने अभी नहीं करा। यहाँ तक किसी बच्चे का कोई डाउट है तो बताइए, यहाँ तक किसी का कोई डाउट है तो बताइए।
क्लियर है, ठीक है। अब ये वाला बोनस शेयर ना कैसे करेंगे देख लीजिए। बोनस शेयर की एंट्री क्या होती है, बोनस शेयर की एंट्री क्या होती है हमारी, हम फ्री में शेयर दे रहे हैं तो एंट्री करते हैं हम, एंट्री करते हैं हम। बाकी अगली क्लास में मैं पूरा करूँगा ही। बोनस शेयर बैंक तो आएगा नहीं, तो बोनस शेयर अकाउंट या फिर हम कर देते हैं, क्योंकि इसके लिए हम सीआरआर यूज कर सकते हैं, तो CRR account debit to bonus issue, bonus issue. Sir CRR account debit क्यों किया? क्योंकि बोनस शेयर के लिए आप पैसे यूज करोगे बैलेंस शीट में से निकाल के। सीआरआर में हमारे पास पैसा है, अभी देखो आया है ना हमारे पास, कितना आया था, बारह लाख रुपए आया था, तो मैंने सीआरआर को यूज कर लिया बोनस शेयर के लिए। अब अगली एंट्री करेंगे, भैया बोनस शेयर को ख़त्म करो और इसको क्या दे दो आप, टू इक्विटी शेयर कैपिटल। बस ये दो ही एंट्री है बोनस शेयर की। अब बोनस शेयर ना आपको रेशियो में देगा, जैसे कि मान लेते हैं टू इस टू थ्री में दिएगा, इसका मतलब तीन के बदले में दो मिलेगा। अगर मेरे पास मान लेते हैं बारह हजार शेयर है तो इसका मतलब क्या होगा, दो बटे में तीन। रेशियो को तो ऐसे ही करते हैं ना, दो बटे में तीन। तो पिछले वाले सवाल को अगर लूँ, मैं बोनस शेयर पे इतना फोकस्ड नहीं हूँ अभी इस वाले क्लास के अंदर, तो पिछले वाले अगर सवाल पे हम लें तो कहता है old equity share in the ratio every five share held, यानी कहता है पाँच शेयर हेल्ड, तो वन इज टू फाइव। इसका मतलब सर जिसके पास पाँच शेयर है उसको कितने शेयर दे दिए जाएँगे, एक शेयर। तो अगर टोटल हम शेयर की बात करें तो टोटल शेयर कितने हैं, साठ हजार तो पहले ही थे, बारह हजार अभी इशू कर दिए, तो टोटल कितने हो गए सर, बहत्तर, बहत्तर डिवाइडेड बाय फाइव, तो कितने शेयर निकल के आए बोनस, बहत्तर हजार, ये चौदह हजार चार सौ। और मजे की बात इस सवाल में ये नहीं कह रहा कि इंक्लूडिंग नए वाले शेयर है पुराने वाले शेयर है, कुछ नहीं बोला तो हमने टोटल पे निकाल लिया। चौदह हजार चार सौ शेयर बोनस देने होंगे और सौ रुपये का एक शेयर है, तो अगर मैं बोनस शेयर में एंट्री करूँ तो चौदह हजार चार सौ और दो जीरो, तो चौदह लाख चालीस हजार। लेकिन सर अब तो गड़बड़ हो गई ना, क्योंकि हमारे पास सीआरआर में कितना पड़ा है, ओनली एंड ओनली बारह लाख। कितना है? बारह लाख। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा? सर एक बात, पहले ये एंट्री तो हो गया, अब मैं फ्रेश एंट्री कर रहा हूँ यहाँ पे। सर हमारे पास पहले करेंगे सी आर आर, लेकिन सी आर आर में तो सर बारह लाख ही है, हमें चाहिए कितना? चौदह हज़ार चार सौ इंटू में सौ, दैट इज चौदह लाख चालीस हज़ार रुपए की रिक्वायरमेंट है। सी आर आर में बारह, तो बाकी आप सिक्योरिटी प्रीमियम ले लो। कितना चाहिए सिक्योरिटी प्रीमियम? दो चालीस। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम में दो चालीस है? चेक करते हैं। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम चार बीस था, चार बीस में से दो चालीस तो यूज ही कर लिए, तो सर नहीं है ये भी, लेकिन जी आर में पड़ा हुआ है, तो इतने झंझट में क्यों पड़े, हम सीधा जी आर ही यूज कर लेते हैं। जी आर कितने रुपए जी आर? सर चार लाख चालीस हजार और to bonus issue, to bonus issue. मैं अगेन कहना चाहूँगा कि जिन बच्चों को, जिन बच्चों को समझ में नहीं आया ये, कोई बात नहीं, कल वाली क्लास में तो करेंगे। दो लाख चालीस, चौदह लाख चालीस हजार। जिन बच्चों को समझ में नहीं आया करना तो है ही अगली क्लास में। अभी तो मैं ये रफली एंट्री कर रहा हूँ, रफली मतलब एंट्री तो ठीक है, लेकिन इतना समझाने पे हम मैं वो नहीं कर रहा आपको। अगली एंट्री हो जाएगी bonus issue to, to equity share capital, यानी अगली क्लास में बोनस शेयर खत्म। ये लीजिए, that's it, खत्म। निरंजन सर आपको मेरा मैसेज शो होता है, सर सिक्योरिटी प्रीमियम वाला दोबारा बता दो। आप सिक्योरिटी प्रीमियम वाला कौन सा बोल रहे हो? शायद ये कह रहे हैं ये वाला सिक्योरिटी प्रीमियम दोबारा बता दो, तो इसके लिए आपको पिछली क्लास देखनी पड़ेगी कि ये एंट्री हमने कैसे किया है। यहाँ तक देखिए किसी को डाउट, किसी को डाउट यहाँ तक? वन सिक्स होगा राजलक्ष्मी सर, वन सिक्स होगा। क्या बता रही हूँ? वन सिक्स, छः लाख होगा क्यों? छः लाख क्यों लिया है मैंने पीछे वाले सवाल में? छः लाख इसलिए लिया है क्योंकि दस रुपये पेंडिंग और साठ हजार शेयर पे। चौदह चार सौ क्यों आया है? क्योंकि टोटल जो शेयर था ना हमारे पास, देखो साठ हजार तो पुराने थे, बारह हजार नए, तो टोटल शेयर कितने हो गए? बहत्तर हजार। बहत्तर हजार में मैंने बोला वन इस टू फाइव, तो एक बटा पाँच हो गया, तो चौदह हजार चार सौ नंबर ऑफ शेयर्स निकला। उसके हिसाब से हमने ये कैलकुलेशन किया है।
तो एक और क्वेश्चन करने जा रहे हैं रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के अंदर। हमने एक बार ओवरव्यू दे दूं, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर में क्या देखा था कि हम प्रेफरेंस शेयर को जब रिडीम करते हैं तो हमें मेजरली यहाँ पे सीआरआर बनाना पड़ता है। अब या तो हम सीआरआर बना लेंगे या फिर क्या करेंगे, फ्रेश इशू कर देंगे। तो जितना फ्रेश इशू करेंगे बैलेंस फेस वैल्यू का सीआरआर बना दिया जाएगा। सीआरआर बनाने के लिए सोर्स कहाँ से लगेगा आपका, तो सर सीआरआर बनाने के लिए जीआर ले सकते हैं, पीएनएल ले सकते हैं, वर्कमैन कंपनसेशन, एनी रिजर्व, इनके थ्रू आप सीआरआर को बना सकते हैं। सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसके बाद हमने देखा था कब सीआरआर कितना बनाना है, नहीं बनाना है, कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस देखे और साथ के साथ हमने और भी कुछ नोट्स देख लिए थे और हमने एक क्वेश्चन करा जिसका पूरा बैलेंस शीट भी सीखा था, तो ये याद होना जरूरी है। अब आ जाते हैं हम आ, यहाँ तक हमने नाइन तक क्वेश्चन कर लिया है। नाइन में बोनस इशू था। अब मेरे हिसाब से आपको ना बोनस इशू दोबारा करना इस सवाल को आपको बिल्कुल लगेगा ये तो सिंपल सी बात है। चलिए आ जाते हैं, यहाँ पे भी एक बोनस इशू की बात कही गई है, बोनस इशू जिसके वजह से हमने इस क्वेश्चन को छोड़ा था। अब नाउ हम करेंगे क्लियर। चलिए सर, ये आ गया हमारा मार्कर। चलिए भाई साहब, कहता है issue of debenture, debenture issue हुआ है, debenture issue of debenture for redemption है। डिबेंचर कहां से आ गया? ओके ठीक है ठीक है, टॉपिक डला हुआ है, टॉपिक को तो काट दो, कोई दिक्कत नहीं। हमारे पास क्या क्या गिवन है सर? हमें गिवन है पांच हजार प्रेफरेंस शेयर जिसका काम है सौ रुपए का एक यानी पांच लाख का, नब्बे हजार इक्विटी शेयर है, सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा पड़ा हुआ है, जनरल रिजर्व में पैसा पड़ा हुआ है, सरप्लस के अंदर पैसा हुआ, पैसा ही पैसा है, करंट लाइबिलिटी। इसके बाद इधर कुछ हमें बातें बताया जा रहा है। फिर कहता है it was decided, इसने डिसाइड किया तीस जून दो हज़ार बारह को to redeem the preference share at a premium five percent. इसने डिसाइड किया कि जो हमारा कितने परसेंट, दस परसेंट जो हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है ना पांच लाख का, उसको हम पांच लाख रुपए नहीं लौटाने वाले, उसके अंदर हम पांच परसेंट ऐड भी कर देंगे सर, पांच परसेंट प्रीमियम ऐड करेंगे, that is कितना हो जाएगा इसका पच्चीस हजार और ऐड करके उनको लौटाएंगे। कहता है टू फाइनेंस फॉर रिडम्पशन, इसको रिडम्पशन को फाइनेंस करने के लिए ऑल इन्वेस्टमेंट वर रियलाइज, यानी सर पैसा कहां से दोगे, फाइनेंस का मतलब है पैसा देना, पैसा दोगे कहां से, मतलब रिजर्व का इस्तेमाल करना एक अलग बात है और उसको कैश में पैसा देना अलग बात है। तो बोला इसको फाइनेंस करने के लिए हम इन्वेस्टमेंट को जाते हैं बेच देते हैं। कहता है all the investment were realise as market value and कहता मार्केट वैल्यू, यानी ये सर कितने का इन्वेस्टमेंट है, तीन लाख का इन्वेस्टमेंट है, मार्केट वैल्यू क्या है दो लाख अस्सी हजार में, तो सर इसने इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया।
और इन्वेस्टमेंट कितने का सोल्ड कर दिया, यानी नुकसान कर लिया इसने बेचारे ने, कितने का नुकसान कर लिया, बीस हजार का, ठीक है। आगे देखते हैं क्या कहता है। एंड दस हजार इक्विटी शेयर इशू कर दिए इसने, नौ रुपए पर शेयर पेबल ऑन एप्लीकेशन। कहता है इसने दस हजार इक्विटी शेयर इशू कर दिया, वर इशूड एट नौ रुपए एप्लीकेशन पे मांग लिया। द कंपनी ऑल्सो, कंपनी ने डिबेंचर भी इशू करे सौ रुपए के हिसाब से, तो पैसा ही पैसा आ गया फिर से कंपनी के पास। सर कहां से पैसा आया कंपनी के पास? पैसा आया सबसे पहले equity share capital. Equity share capital कितने इशू किए, दस हजार किए, कितने रुपए, नौ, तो नब्बे हजार तो यहां से आ गए, तो ये पूरा ही हो जाएगा लगभग। इसके बाद बोला भैया और पैसा इंतजाम करो, तो दस हजार डिबेंचर इशू कर दिए, ट्वेल्व परसेंट हमने डिबेंचर इशू कर दिए। कितने डिबेंचर इशू कर दिए, दस हजार। एक डिबेंचर कितने का है, सौ रुपए का। देख लो कहीं प्रीमियम पे तो नहीं किया, नहीं सर प्रीमियम पे नहीं किया, तो यहां से तो अकेला ही ये निपटा दिया इसने, दस लाख तो यहीं से आ गए, तो पैसा तो बहुत सारा हो गया और बैंक के अंदर भी बहुत पैसा पड़ा हुआ है। कहता है on August 2012 the company made a bonus issue one equity share for each two equity share. कहता है कि वन इज टू टू में हम बोनस शेयर देंगे, मैंने भा-, बाद में देख लेंगे भाई बोनस को। Bonus share equity share held that date, it was also decided that only minimum reduction should be, कहता है also decide, decide to only minimum reduction should be made in the revenue reserve. कहता है रेवेन्यू रिजर्व को कम से कम इस्तेमाल किया जाए, तो भैया वही है, ये सब का चीज यूज करेंगे तो रेवेन्यू रिजर्व क्या होगा हमारा, कम से कम ही इस्तेमाल होगा, हर बार वही करते हैं। Draft journal entry including those relating cash transaction, record transaction and show the balance sheet on redemption after, जो भी प्रेफरेंशियल रिडम्पशन होने के बाद है। मुद्दे की बात है ना, जो बोनस इशू है ना, यहां पे फंसा दिया क्वेश्चन ने कि बोनस इशू किसको देना। चलिए अभी देखते हैं, तो हम एक एक करके एंट्री करेंगे। मैं एक बार फिर से क्वेश्चन को यहां पे आराम से लिख देता हूं क्योंकि इतनी ज्यादा एंट्री नहीं है, तो साफ साफ फेयर फेयर क्वेश्चन को मैं लिख देता हूं। सर क्वेश्चन का पहले हिंट क्या कहता है क्वेश्चन में? सर क्वेश्चन में कहता है कि हम क्या करने वाले हैं, दस प्रतिशत प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को वापस लेंगे जिसका पेमेंट करना है हमें पांच लाख, और इसको ऐसे नहीं देंगे, इसको सिक्योरिटी प्रीमियम भी देंगे पांच परसेंट, that is आपका पच्चीस हजार रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम। यानी सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को हम जो टोटल पेमेंट करेंगे वो पेमेंट कर देंगे दो पांच लाख पच्चीस हजार का। कहता है सर इसको फाइनेंस करने के लिए हमें पैसे का इंतजाम करना है, तो पैसे का इंतजाम कहां कहां से किया गया वो बताया जा रहा है। सर पैसे के इंतजाम से इसने याद आया कि क्या क्या करा है। सबसे पहले तो अपना इन्वेस्टमेंट ही बेच दिया इसने, और जो इन्वेस्टमेंट बेचा इसने वो बेचा कितने का, दो लाख, और ये ध्यान दीजिएगा तीन लाख का था, दो अस्सी का बेचा, मींस लॉस पे बेचा। और उसने इक्विटी शेयर इशू भी कर दिए। सर इक्विटी शेयर कितने, दस हजार इक्विटी शेयर, कहता है नौ रुपए ही मांगे अभी हमने, इसका मतलब सर नौ ही मांगे हैं, नौ पर शेयर पेबल ऑन एप्लीकेशन बस, तो मतलब सर नब्बे हजार।
और बोलता है मैंने टेन परसेंट डिबेंचर भी इशू कर दिए हैं, और टेन परसेंट डिबेंचर कितने हैं सर? दस हजार, और गुना में सौ रुपए का एक, तो दस लाख यहीं से इंतजाम हो गया। हमें तो पांच पच्चीस का इंतजाम करना था, हमारे पास तो पता नहीं पंद्रह सोलह लाख रुपए आ गए करीब आसपास। आगे कहता है एक अगस्त को कंपनी ने डिसाइड किया कि बोनस इशू करेंगे, और ये काम कब चल रहा है ये, यानी सर तीस जून को ये सारा काम काज चल गया। तो तीस जून तक अगर मैं ये सारा काम काज कर भी दूं तो मेरे पास जो इक्विटी शेयर मिलेगा मुझे, इक्विटी शेयर कितना मिलेगा सर? पुराने वाला इक्विटी शेयर नब्बे हजार है, और सर दस हजार हमने और भी इशू कर दिया, तो टोटल अगर पुराने वाला इक्विटी शेयर देखा जाए तो कितना होगा? एक लाख इक्विटी शेयर हो जाएगा। तो जब आप बोनस डिसाइड कर रहे हो एक अगस्त को, जून के बाद सारे करने के बाद, तो एक अगस्त को जब बोनस बोलोगे तो सबको ही अनाउंसमेंट जाएगा, नए वाले को भी जाएगा। तो जब नए वाले को बोनस शेयर जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि हमें सबको देना है, तो यहाँ पे एक समस्या फिर से क्रिएट हो जाती है। सर सबको दोगे तो इसने तो पूरे दस दे दिए, ठीक है, इसने तो नौ दिए, तो मैंने बोला हाँ भाई इसने नौ दिया, एक रुपए का और बोनस देके उसको फुल्ली पेड अप करो, क्योंकि बोनस देने का रूल ही ये था कि हम क्या कर ले, उसको फुल्ली पेड अप कर देंगे, ठीक है ना। तो एक रुपए का इसे क्या दे देंगे और बोनस, यानी एक बोनस ऐसा है जो कि दिख रहा है और एक बोनस ऐसा है जो कि दिख ही नहीं रहा आपको सवाल के अंदर, ठीक है। सवाल पूरा समझ में आ गया और कुछ भी नहीं है सवाल के अंदर बेसिकली। तो सबसे पहले हम सीआरआर की बात कर लेते हैं। तो सर हमने जो फ्रेश इशू किया है, देखा जाए तो ये इशू हमने दस हजार किया है, फेस वैल्यू कितना बन जाता है हमारा एक तरीके से नब्बे हजार रुपए कैश जरूर आए, लेकिन एक लाख के बराबर ही बनेगा ये। बोनस इशू दे देंगे तो एक लाख के बराबर बनेगा। हमें पांच लाख का सीआरआर बनाना था, एक लाख का फ्रेश इशू हो गया तो चार लाख का और क्या बना लेना चाहिए, सीआरआर बना लेना चाहिए। सीआरआर के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम कर सकते हैं। बोला गया रिजर्व को कम से कम यूज करो, तो भैया सीआरआर के लिए पहले सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल करते हैं। Security premium account debit. Sir security premium में कितना पैसा पड़ा हुआ है, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट, तो कितने पड़े हुए हैं हमारे पास, एक लाख, ये इस्तेमाल हो गया, लो जी। और बनाने हैं तीन लाख, तीन लाख हम कहां से कर ले सर, सरप्लस, सरप्लस में दो लाख है, तो सरप्लस किसको मिनिमम रिडक्शन बोला, रेवेन्यू रिजर्व को, तो कुछ भी कर दो सर, मैं जनरल रिजर्व ले लेता हूं, बात खत्म करते हैं। जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, कितने का डेबिट होगा जनरल रिजर्व सर, तीन लाख का। और टू में क्या बन जाएगा sir, C R R, C R R आ गया सर, कितने का सी आर आर आ गया, चार लाख का आ गया, बात ही खत्म, टेंशन खत्म। अब भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए हम फाइनेंस का भी इंतजाम कर लें। फाइनेंस का मतलब उसके जो बेचे था उसने इन्वेस्टमेंट वो देख लेते हैं। तो इन्वेस्टमेंट बेचा तो बैंक में पैसा आया सर, बैंक में कितना पैसा आया, बैंक में पैसा आया हमारा दो लाख अस्सी हजार। यहां नुकसान भी हो गया तो प्रॉफिट एंड लॉस से डेबिट हो जाएगा या सरप्लस से डेबिट कर दो आप, कितने का, बीस हजार का। और टू हमारा यहां पे क्या चला गया, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट तीन लाख का इन्वेस्टमेंट चला गया। तो अब बेसिक सी एंट्री है बस ये सारी। इसके बाद क्या करें सर, चलिए इसके बाद क्या करें जी, इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लो भाई, दस percent preference share holder, preference share capital भाई कितने देने हैं, पांच लाख। और कुछ भी चाहिए भैया? हाँ भैया सिक्योरिटी प्रीमियम भी चाहिए। कितने चाहिए सिक्योरिटी प्रीमियम? पच्चीस हजार। अच्छा, इसका मतलब हमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देने हैं टोटल पांच लाख पच्चीस हजार। क्लियर है यहां तक? अगर आप प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पांच पच्चीस दे रहे हो तो बैंक से पेमेंट कर दो। क्या करोगे? Preference share holder account debit to bank, यही करने वाले हो ना? लो जी, क्या बैंक में पैसा है? ऐसे ही दे दोगे, बहुत पैसा है बैंक में हमारे। तो पांच लाख पच्चीस हजार की पेमेंट हो गई। ये तो हो गया प्रेफरेंस शेयर का रिडम्पशन। अब इसके बाद हमें सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ भी करना है सर। सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए कितने का प्रीमियम? पच्चीस हजार का। तो हमने तो यहाँ प्रीमियम ये इस्तेमाल कर लिया, फिर हम क्या इस्तेमाल करें पच्चीस हजार के लिए? जनरल रिजर्व कर लेते हैं या सरप्लस कोई भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जनरल रिजर्व ही कर लेते हैं। यहां आ जाइए, बहुत छोटी सी एंट्री कर देते हैं, जी are to S P पच्चीस हजार, ठीक है। मैं ये वाली एंट्री मिटा रहा हूं क्योंकि ये मैं ऑलरेडी दोबारा मैं समझा चुका हूं, तो दोबारा समझाने की जरूरत है नहीं ये, इसलिए मैं इसको क्या कर रहा हूं, हटा रहा हूं और इसको ऊपर ले जाते हैं। चलिए अब बोनस इशू करेंगे। बोनस इशू के लिए सीआरआर होगा। बोनस इशू कितने किए हमने सर? बोनस इशू हमने किया, क्वेश्चन ने कहा है कि कितने करो यहां पे, तो इसको करने वाले हैं कितने बोला इसने? क्वेश्चन कहता है कि bonus issue also the company bonus issue करता है वन इक्विटी शेयर फॉर टू, यानी सर वन इस टू टू है, तो यानी वन डिवाइडेड बाई टू, तो सर हम पचास हजार बोनस शेयर इशू करने वाले हैं। तो पचास हजार सर जब बोनस इशू करोगे तो आपको पांच लाख सीआरआर की जरूरत होगी। और एक पार्टली पेड को फुल्ली पेड भी बनाओगे, वहां पे भी आपको दस हजार का सीआरआर का जरूरत होगा। तो मैं पहले पार्टली पेड को फुल्ली पेड बना देता हूं। पार्टली पेड को फुल्ली पेड कैसे बनाएंगे? बहुत सिंपल है। पार्टली पेड को क्या करेंगे, share final call to equity share capital, partly paid up कितने, नौ में से एक बच गया था तो दस हजार। सर कहां से लें, इसको भी ले लेते हैं जीआर से, जीआर टू क्या कर दें, जीआर में से निकाल लिया पैसा, कहां डाल दें हम, जीआर से बोनस इशू। ये सारी एंट्री पहले कर चुके हो, कितने, दस हजार। उसके बाद फिर क्या करें, फाइनल कॉल को एडजस्ट कर दें, क्या करेंगे, bonus issue to share final call, दस हजार। कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दुविधा हो तो बता दें। चलिए सर, ये तो नॉर्मल हो गया। फाइनल बोनस इशू कर देते हैं सर। फाइनल बोनस इशू में सीआरआर कितना है? चार लाख करने हमें पचास हजार बोनस इशू है, तो पचास हजार इंटू में दस करोगे तो पांच लाख का इंतजाम करना है। तो पहले तो सीआरआर इस्तेमाल कर लिया हमने। सीआरआर कितना इस्तेमाल कर लिया सर? चार लाख। और भी पैसा उठा लो कहां से? जीआर से। अब चेक कर लो कहीं उठाते जा रहे हो। साढ़े सात लाख रुपए जीआर में था, चार यहां निकल गया, अभी बहुत है क्या? चलो फिर जीआर अकाउंट डेबिट, जीआर कितने? एक लाख रुपए, और टू कर दोगे क्या? बोनस इशू, बोनस इशू कितने हो गए? पांच लाख का। अब सिंपल सी बात है, बोनस इशू की एंट्री कर दो, bonus issue to equity share capital कितने? पांच लाख। खत्म जी, खत्म, एंट्री खत्म। और आपको लगता है कोई एंट्री करना है तो आप मुझे बता दीजिए। अच्छा, डिबेंचर इशू तो रह गया, फ्रेश इशू भी रह गया, डिबेंचर इशू भी रह गया, दो तो मेजर रह ही गया यार। बैलेंस शीट तो आप बनाओगे, बैलेंस शीट आपने बनाना है तो दो एंट्री तो हम भूल ही गए। कौन सा? फ्रेश इशू। फ्रेश इशू क्या करेंगे? Bank account debit to share application. Sir नौ रुपए किए हैं इसने तो दस हजार इंटू में नौ, that is नब्बे हजार, नब्बे हजार। अगली entry share application to equity share capital नब्बे हजार। अगली entry bank to ten percent debenture दस लाख। अगली एंट्री डिबेंचर एप्लीकेशन, मैंने यहां डिबेंचर एप्लीकेशन लिखना है। कुछ बच्चे कह सकते हैं सर डिबेंचर तो इशू करना नहीं आता, कोई बात नहीं, सिंपल है, डिबेंचर एप्लीकेशन लिख दो जैसे उसका करते हैं। और टू टेन परसेंट डिबेंचर दस लाख। जी अब खत्म हो गया। अब मैं एक एक करके एंट्री भी काउंट करवा देता हूं। सबसे पहले हमने इसका इंतजाम भी कर लिया ड्यू पेड प्रेफरेंस शेयर का, तो यहां से देखिए, यहां से यहां से यहां से यहां से जो भी एंट्री गई है प्रेफरेंस शेयर को पेमेंट करने का, इन्वेस्टमेंट बेचने का हमने यहीं पे एंट्री कर दिया है। इक्विटी शेयर इशू करने का हमने एंट्री एक इधर करा और एक ऊपर कर दिया। डिबेंचर इशू करने का भी एक एंट्री हमने कर दिया। बोनस इशू का हमने एक तो यहाँ पे जो फाइनल पेड अप बनाया और दूसरा फाइनली बोनस इशू की हमने एंट्री कर दी। तो जो जो सवाल में बोला था वो हमने कर दिया है। ट्वेल्व परसेंट है, टेन की जगह पे ट्वेल्व करा है इसने, ओके चलो इसको ट्वेल्व कर देते हैं। कहाँ गया, कहाँ गया, इसको ट्वेल्व कर देते हैं।
ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या कहता है, draft journal entry including those related transaction record. तो सर कर दिया हमने। सो बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट जब आप बनाओगे तो प्रेफरेंस शेयर हो जाएगा जीरो, इक्विटी शेयर में और जुड़ जाएंगे कितने, दस हजार नए और पचास हजार और बोनस वाले। सिक्योरिटी प्रीमियम भी हो जाएगा जीरो। जनरल रिजर्व में कितना था सर, साढ़े सात लाख था जनरल रिजर्व में, धीरे धीरे करके निकालते गए। यहां पे कितना निकाला, तीन लाख। और सर यहां पे कितना निकाला, और कहां निकाला हमने, पच्चीस हजार और एसपी में निकाल लिया, एक लाख रुपए इधर निकाल लिया। तो जो भी माइनस प्लस करके आएगा जनरल रिजर्व में। सिक्योरिटी प्रीमियम में से एक प्रॉफिट एंड लॉस से माइनस हो जाएगा, बीस हजार ही आ जाएगा। करंट लाइबिलिटी पे कोई चेंजेस नहीं, फिक्स एसेट्स यही रहेगा। ये क्या हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट हमारा ये हो जाएगा जीरो। स्टॉक पे कोई फर्क नहीं, डेटर पे, कैश एट बैंक पे फर्क पड़ेगा। कैश एट बैंक कितने का, एक पिछहत्तर। एक पिछहत्तर में सबसे पहले हमारे पास नब्बे हजार आ गए इक्विटी से, दस लाख आ गए हमारे पास डिबेंचर से, दो लाख पिचासी हजार, दो लाख अस्सी हजार आ गए कहां से हमारे पास सर, दो अस्सी आ गए जो कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट सोल्ड हुआ, ये तो पैसे आ गए। इसमें से माइनस क्या कर दोगे सर, माइनस जो आपने पेमेंट किया है, कितना पेमेंट किया है सर, पांच लाख पच्चीस हजार माइनस करोगे तो जो बैलेंस बचेगा वो बैंक में बैलेंस हमारा बच जाएगा और नई बैलेंस शीट बनके तैयार हो जाएगी। तो ये पूरा का पूरा हमारा क्वेश्चन था जिसके अंदर बोनस शेयर भी था। किसी बच्चे का कोई डाउट है तो बताइए। लॉस माइनस कर दिया ना सरप्लस से। यस, ये भी क्वेश्चन जे आर मोंगा का है। तो भैया एक बच्चे ने मुझे बहुत सही याद दिलाया, क्या सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल हो सकता है? ना जी ना, मैंने बताया था स्पेशली, सिक्योरिटी प्रीमियम इस्तेमाल नहीं हो सकता, तो यहां पे आपको जीआर से ही लेना पड़ेगा। देखा, एक बच्चे ने देख लिया, आप सब पता नहीं कहाँ ध्यान है आप लोगों का, यहां हो ही नहीं सकता सर, ये चार लाख ही होगा। तो यहां पे और हो जाएगा, और ये एसपी टू एसपी ना हम सिक्योरिटी प्रीमियम ले लेंगे, ठीक है, यहां कर लेंगे SP to SP security premium. अब बच गए सिक्योरिटी प्रीमियम पिछहत्तर, तो पिछहत्तर पहले मैं सीआरआर जो है ना, ये चार लाख रुपए है ना, तो मैं ये लूंगा पच्चीस, ओके, और मैं ले लूंगा एसपी को ले लूंगा पिछहत्तर। समझ में आया क्या चेंजेस किया मैंने, आया समझ में? बाकी सब कुछ ठीक है। और यहां जीआर की जगह पे कर दूंगा मैं, अरे एसपी। जी हाँ बिल्कुल सही बोला, security premium can not use for redemption of preference share but redemption of debenture को यूज करने के लिए किया जा सकता है। फर्स्ट एंट्री चार लाख बता दो, चार लाख कैसे हुआ सर? देखो एक लाख का आपका पांच लाख रुपए का आपको इंतजाम करना है फेस वैल्यू, पांच लाख में से एक लाख का तो फ्रेश इशू ही हो जाता है आपका, तो एक लाख का जब आपका फ्रेश इशू हो गया तो सिर्फ सीआरआर चार लाख का बनेगा।
बताइए डाउट। एक न्यू कॉन्सेप्ट कर रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। Preference share capital redeem by conversion, पहले मतलब समझिए क्या है, फिर आगे देखेंगे, है ना। मतलब समझते हैं फिर आगे देखेंगे। लास्ट क्लास का ही डाउट, सारे ही क्वेश्चन कराऊंगा, डाउट बचेगा ही नहीं अब आपका, सारा ही क्वेश्चन करेंगे, डाउट तो बचने वाला है ही नहीं। सर कन्वर्जन मतलब क्या होता है तो समझिएगा। कन्वर्जन का मतलब है कि जैसे आपके पास आपने मेरी कंपनी में प्रेफरेंस शेयर पैसे लगाए, जैसे कि प्रेफरेंस शेयर पैसे लगाए सपोज करो पचास हजार, आपने मेरी कंपनी के अंदर पैसे लगाए पचास हजार रुपए, तो मैंने इशू कर दिया पचास हजार शेयर। तो जैसे ही आपको पचास हजार आपने रुपए लगाए, आपने मुझे दिए पचास हजार रुपए, लो सर पचास हजार रुपए लो, तो अब मेरी जिम्मेदारी है इस पैसे को मैं वापस करूंगा, क्योंकि लॉ हमें बिल्कुल भी परमिशन नहीं करता कि आप इस पैसे को अपने पास जिंदगी भर रखेंगे। लॉ कहता है इसको वापस आपको करना ही करना है, कितने साल के बाद? ट्वेंटी ईयर के बाद। तो लॉ ये नहीं कहता कि आप उसके कैश में ही वापस करिए, लॉ ये कहता है कि उसको सेम अमाउंट का बेनिफिट दे दीजिए, चाहे आप, बस उसका ये कहना है कि 20 साल के बाद प्रेफरेंस शेयर बैलेंस शीट में नहीं दिखना चाहिए, उसका ये कहना है। यानी सर मैं उसके वापस करने के बदले अगर मैं बात करूं तो उसको मैं कैश में भी वापस कर सकते हैं। जी हाँ, कैश बैंक एक ही बात है। तो अभी तक जितने भी आपने सवाल किए हैं सभी में मैंने बैंक से ही वापस किए हैं। दूसरा ऑप्शन ऑल्टरनेट देते हैं। अब लॉ की वजह से एक शेयर होल्डर ऐसा है, मान लो एक शेयर होल्डर ऐसा है, वो कहे कि भैया हमारा कंपनी से इतना लवा-, लगाव है, हमें कंपनी इतना सारा बेनिफिट दे रहा है, इतना कमा के दे रहा है, हम नहीं लेना चाहते पैसे, हम तो नहीं लेंगे पैसे। मतलब शेयर होल्डर आगे से कह रहा है कि मुझे नहीं चाहिए पैसा, आप क्यों दे रहे हो। तो ऐसे सिचुएशन में कंपनी क्या करता है, इसको ऑप्शन देता है। ऑप्शन क्या देता है कि एक काम करते हैं हम ना, आपको एक नए वाला प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं, न्यू प्रेफरेंस शेयर फिर से मैं इशू कर देता हूं, तो आपके पुराने वाले छीन लेता हूं और आपको नए वाला प्रेफरेंस शेयर दे देता हूं। जिससे होगा क्या सर, होगा ये सरकार के रूल को भी फॉलो कर लिया कि हमने प्रेफरेंस शेयर को वापसी कर लिया। मान लेते हैं पुराने वाला जो प्रेफरेंस शेयर था वो दस परसेंट वाला था, अब हम आपको साढ़े नौ परसेंट वाला प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं। एक तो ये हो गया। दूसरा हम एक काम करते हैं, प्रेफरेंस शेयर नहीं, आपको हम क्या दे देते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल।
दोनों बातें हो सकती है। तो यानी मैं आपके पैसे इन कैश में ना रिटर्न करके बदले में मैं आपको या तो प्रेफरेंस शेयर दे दूँगा या फिर मैं इक्विटी शेयर दे दूँगा, या एनी काइंड मैं आपको कंपनसेट कर सकता हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में होगा क्या, ऐसे सिचुएशन में हमने गवर्नमेंट के रूल को भी मान लिया, हमारा काम भी चल गया। तो जब हम कैश के अलावा आपको शेयर्स दे देते हैं, इक्विटी शेयर दे देते हैं, तो इसको बोला जाता है प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर लिया by conversion, by payment of cash नहीं, बाय कन्वर्जन से कर लिया। अब जब कन्वर्जन से करते हैं तो पहला रूल आपको ध्यान रखना है, सेक्शन 62 क्या कहता है कि भैया अगर आप कन्वर्जन से कर रहे हो तो आप जो सीआरआर बनाते हो उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। यानी in case of preference share redemption by conversion no need to create CRR account. उस केस में आपको सीआरआर की टेंशन खत्म हो जाती है। तो पहला सवाल सीआरआर आपको नहीं करना। लेकिन रिडम्पशन की क्या एंट्री होगी, मान लो मैं इस पचास हजार के ही वापस करूँगा, यही एग्जांपल ले लूँ, और मैंने आपको वचन, आपको मैंने क्या कहा कि मैं एक काम करता हूँ, मैं आपको इक्विटी शेयर कैपिटल दे देता हूँ। अगर मैंने कहा इक्विटी शेयर कैपिटल दे देता हूँ तो सवाल यहाँ पे दो आ जाते हैं। सर आप इक्विटी शेयर कैपिटल जो दोगे वो एट पार दोगे या फिर वो कैसे दोगे, एट प्रीमियम दोगे। दो सवाल बन गए यहाँ पे। तो एट पार वाले भी अभी देख लेते हैं क्या एंट्री होगा और एट प्रीमियम वाले भी देख लेंगे क्या एंट्री होगा। अगर मैं आपके पेमेंट करने के लिए तैयार हूँ कैश में छोड़ के इनमें, तो बाय कन्वर्जन है, तो पहले मैं आपके शेयर को रिडीम करूँगा। मान लेते हैं पहले 10% प्रेफरेंस शेयर था, तो मैं करूँगा 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, कितने रुपए। अब सवाल होता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ 85 वापस करना है या ज्यादा करना है। अगर सिर्फ 85 वापस करना है तो 2 आ जाएगा यहाँ पे क्या, प्रेफरेंस शेयर होल्डर जी आपको 85 देने हैं। लेकिन मैं कहूँ कि मैं आपको 50 के अलावा ज्यादा देना चाहता हूँ तो क्या आ जाएगा यहाँ पे बताओ, सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा। तो चलो मैं मान लेता हूँ कि मैं ज्यादा नहीं देना चाहता, या मान लेते हैं कि मैं आपको ज्यादा दूँगा। कितना ज्यादा दूँगा आपको, 5-10% ज्यादा दे देते हैं आपको। मैं चाहता हूँ कि 10% ज्यादा दूँ, तो क्या होगा यहाँ पे, सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट हो जाएगा हमारा कितने से, 5000 से। और भाई आपका नाम जो है वो है प्रेफरेंस शेयर होल्डर, और आपको मिलेंगे टोटल 55,000 रुपए। मिले नहीं है, इसका मतलब मिलेंगे आपको 55,000 रुपए। सर अगर आपको 55,000 रुपए मिलेंगे तो आप मुझे बता दीजिए कि इसका पैसे देंगे क्या देंगे। अगर पैसे देना होता तो एक साधारण सी एंट्री करते, preference share holder account debit to bank account.
और उस केस में सीआरआर भी बनाना पड़ता। अब तो सीआरआर भी नहीं बनाना तो उसकी टेंशन है ही नहीं कि कितना रिजर्व है, क्या फ्रेश इशू है। मैंने कहा कि मैं आपको फ्रेश इशू कर दूंगा, तो मैंने कहा preference share holder account debit, ये डेबिट तो होगा क्योंकि ये लाइबिलिटी खत्म करना है सर। कितने का लाइबिलिटी खत्म करना है? पचपन हजार का। और मैं टू कर दूंगा sir, to equity share capital पचपन हजार। मैं केस नंबर वन इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि मैं ये वाला करके दिखा रहा हूं वन में पार, तो मैं पचपन हजार का दे दूंगा। तो ये हो गया बाय कन्वर्जन। लेकिन सर एक एंट्री तो अब भी रह गया सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने का, तो मैं कर दूंगा एसपी टू एसपी, ये तो करेंगे ही करेंगे, that is पांच हजार रुपए। इस बेसिक सी एंट्री कोई सवाल बुक का नहीं है, ये मैंने अपनी तरफ से एग्जांपल लिया और वही करा दिया, समझ में आया? तो कन्वर्जन बहुत बड़ा रोल नहीं है, बहुत सिंपल सा पॉइंट है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से तो उससे तो ज्यादा आसान है क्योंकि यहाँ सीआरआर के अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना। अगला, अगर इन केस आप बोलो सर प्रीमियम पे करते तो क्या होता, मान लो मैंने कहा कि आपको दस परसेंट प्रीमियम पे दिया जाएगा, तो सर जैसे ही प्रीमियम पे होता तो पहला आपका सवाल होता आपको नंबर ऑफ शेयर्स निकालने पड़ते, नंबर ऑफ शेयर्स निकालने पड़ते सर। नंबर ऑफ शेयर्स मतलब कैसे निकालेंगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितना पैसा देना है डिवाइडेड बाय आपका इशू प्राइस, इशू प्राइस। अच्छा सर, तो सवाल में प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देना कितना है हमारा पचपन हजार, क्योंकि प्रीमियम पे है, और वापसी में हम आपको इशू प्राइस क्या है मेरा दस रुपए एक्स्ट्रा में दस परसेंट, यानी मैं शेयर दस रुपए का तो ग्यारह रुपए, तो यहां पे नंबर आएगा हमारा पचपन सौ। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ग्यारह कहां से आया, मेरा जो शेयर है ना वो दस रुपए का शेयर है और उसके ऊपर दस परसेंट प्रीमियम लगाओगे तो मैं अपनी कंपनी का जो इक्विटी शेयर दूंगा वो ग्यारह का दूंगा। तो इशू प्राइस का मतलब जितने का इक्विटी शेयर आपको मिलेगा, इसका मतलब इशू प्राइस ये है। अगर मैं अपना शेयर कंपनी का दस रुपए का ही दूं तो डिवाइडेड बाय दस रुपए ही होगा, लेकिन जब मैं डिवाइडेड बाय दस रुपए करूंगा तो उससे कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, अमाउंट घूम फिर के वही आ जाना है। जैसे अगर मैं यहां पे भी नंबर निकालने लगूं तो पचपन हजार करूंगा और डिवाइडेड बाय कितना करूंगा दस, तो पचपन सौ आ जाएगा। अल्टीमेटली लास्ट में आप दस से तो मल्टीप्लाई करोगे ही, तो घूम फिर के कहां पहुंच गए वहीं पे। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होगा। तो मुद्दे की बात यहां पे यह है सर, नंबर निकालना क्या जरूरी है? जी हाँ, नंबर निकालना जरूरी है। पहली एंट्री में कोई बदलाव नहीं होगा, पहली एंट्री यही रहने वाला है, बस दूसरी एंट्री में बदलाव होने वाला है। क्या बदलाव होगा, क्या चेंजेस होगा दूसरी एंट्री में, वो समझिए आप। सेकेंड एंट्री में जो चेंजेस होने वाला है वो सिर्फ चेंजेस होने वाला है preference share holder account debit. Sir कितने रुपए? पचपन हजार। और to equity share capital, sir equity share capital देंगे इस नंबर के हिसाब से। अच्छा ये पांच हजार आएगा, ये पांच हजार आएगा। तो हम जो देने वाले हैं वो इस इक्विटी के हिसाब से देने वाले हैं, that is पांच हजार और इनटू में टेन, यानी पचास हजार रुपए देंगे। और सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम पे हमने दिया है तो सिक्योरिटी प्रीमियम आ जाएगा, दैट इज पाँच हजार इंटू में टेन, और ये आ गया हमारा कितना, पचास हजार रुपए आ गया। तो पाँच हजार आएगा, मैंने एक जीरो ज्यादा लगा दिया है ना, पाँच हजार आ गया। तो ये प्रेफरेंस शेयर का हो गया रिडम्पशन। सेम इसकी जगह बोला जाता कि आपका प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन हो रहा है by issue of preference share ही, तो जहाँ इक्विटी लगा है वहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे वो वाली एंट्री नहीं करना, bank account debit to share application से कोई मतलब नहीं है, डायरेक्ट कैपिटल दे दो इक्विटी का। समझ में आई बात आपको? करते हैं एक सवाल को। सर इस सवाल में क्या है और कैसे करना है, इस सवाल को पढ़ेंगे तो अब लगेगा ये तो बिल्कुल सिंपल है। कहता है what is the entry made the following redemption by company. Point number one, कहता है कि श्वेता लिमिटेड ने रिडीम करना है एक लाख रुपए का preference share by converting into equity share at 25% premium. यानी कहा श्वेता लिमिटेड को जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा लौटाना है या प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का लौटाना है, मात्र लौटाना है एक लाख रुपए का, लेकिन इसको मैं देने वाला हूँ सर इक्विटी शेयर कैपिटल, और इक्विटी शेयर कैपिटल कितने दूँगा नहीं बता रहा मैं। तो इक्विटी शेयर कैपिटल जो होगा वो मान लीजिए आपका दस रुपए वाला होगा, और उसके ऊपर मैं सिक्योरिटी प्रीमियम चार्ज करूँगा पच्चीस परसेंट, दैट इज टू पॉइंट फाइव, दस रुपए का, यानी मैं बारह रुपए पचास पैसे में दूँगा। ऐसे सवाल में सबसे पहले क्या निकाल लेना चाहिए, नंबर ऑफ शेयर। तो अगर नंबर ऑफ शेयर्स निकालने जाए तो कितना आएगा, एक लाख रुपए प्रेफरेंस शेयर होल्डर को ये पेमेंट करना है, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व पॉइंट फाइव, जो कितना निकल के आता है आठ हजार रुपए, आठ ही हजार आएगा ना, कितना निकल के आएगा डिवाइड करके बताओ फटाफट। नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर, देखो दोबारा कर रहा हूँ मैं, आप समझिए यहाँ पे कितना निकल के आएगा, हाँ आठ हजार ही आएगा, तो आठ हजार नंबर आया है। अब एंट्री करेंगे, बोलेंगे आ जाओ भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर, हमने अपनी तैयारी कर ली है कि आपको कितना देना है नहीं देना है। अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर आएगा हमारे पास तो हम कहेंगे भाई कितने परसेंट वाले थे तुम, नहीं बताया तो मान लो टेन परसेंट वाले थे। Ten percent preference share capital account debit, भैया एक लाख रुपए, तुम्हें कुछ प्रीमियम प्रीमियम नहीं मिलेगा, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर भैया तुम्हें देंगे कितना हम, एक लाख रुपए ही। अच्छा अब देने का बारी आ गया तो देते टाइम पे क्या करेंगे हम, प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितने रुपए, एक लाख। मैं बीइंग कई बार नहीं लिखता तो बीइंग आप किताब से भी देख सकते हैं और मैं बताता जाता हूं तो वही आपको सिंपल लैंग्वेज में लिखना होता है।
Sir to equity share capital, okay equity share capital देना है सर, कितने देने हैं सर? आठ हजार शेयर देने हैं और दस रुपए का एक है, that is आपको अस्सी हजार ही मिलेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल। दूसरा आपको मिलेगा क्या sir? Security premium, security premium that is आपके पास कितने आ जाएंगे? बीस हजार। सिक्योरिटी प्रीमियम कितने आ जाएंगे? बीस हजार। कैसे सर? आठ हजार इंटू में आठ हजार इंटू में टू पॉइंट फाइव। लीजिए पहला case done, A part done है। अब आ जाते हैं बी पार्ट में। बी पार्ट में, बी पार्ट में क्या कहता है? In 2014 Shweta limited redeem 10,000 preference share, आपका ten rupees each at a premium 1.25। कहने का मतलब है भाई प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो है वो दस हजार है और दस का एक है, that is उसके पैसे एक लाख लौटाने हैं, लेकिन एक लाख नहीं लौटाएंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम पे लौटाएंगे और दस हजार पे हर एक को हम एक रुपए पच्चीस पैसे का प्रीमियम देंगे, that is बारह हजार पांच सौ रुपए का प्रीमियम देंगे। मतलब हम आपको लौटाना चाहते हैं एक लाख बारह हजार पांच सौ प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, by converting equity share ten rupees each at a ten percent discount. हम आपको डिस्काउंट वाला आ गया, वैसे लॉजिकल नहीं है, लॉजिकल ये चीजें खत्म हो चुकी है, डिस्काउंट पे हो ही नहीं सकता। अब यहाँ बोल दिया डिस्काउंट में और कई बार एग्जामर, एग्जामिनर दे दे तो डिस्काउंट के केस में कैसे टिकल करना है, वैसे आएगा नहीं, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों के मन में सवाल होता है कि अगर कम पे होगा तो कैसे होगा। तो बात वही होगा, सबसे पहले क्या निकालेंगे? नंबर। नंबर निकालने के लिए क्या होगा आपका एक लाख बारह हजार पांच सौ। डिस्काउंट कितने का है? दस परसेंट, यानी शेयर जो पड़ेगा आपको नौ रुपए का, आपको शेयर कितने का पड़ेगा? नौ रुपए का। फिर अगेन आप क्या निकालोगे? नंबर ऑफ शेयर्स कितने? तेरह हजार। नंबर ऑफ शेयर्स कितने निकल के आ गए? क्या? अरे भाई तेरह सौ कैसे आएगा? कैलकुलेटर खरीद लो। एक लाख बारह हजार पांच सौ डिवाइडेड बाई नाइन, बारह हजार पांच सौ, बारह हजार पांच सौ, ठीक है। चलिए सर अगली एंट्री क्या होगा? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लो, तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल आ जाओ, सिक्योरिटी प्रीमियम भी देंगे और to preference share holder sir एक लाख ये होगा, बारह हजार पांच सौ ये होगा, एक लाख बारह हजार पांच सौ ये होगा। किसी को कोई तकलीफ? समझ में आ गया? अब अगली एंट्री देखते हैं सर क्या होगा। अगली एंट्री होगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर, हम तुम्हें देंगे इक्विटी शेयर कैपिटल, लेकिन सर डिस्काउंट तो डेबिट होता है, तो यहां पे एक एंट्री आपको थोड़ा सा अलग हो जाएगा। भाई प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को हम देंगे इक्विटी शेयर कैपिटल और जो देंगे बारह हजार और गुणा में दस, that is एक लाख पच्चीस हजार, और तुम्हारे पैसे एक लाख बारह हजार पाँच सौ, और डिस्काउंट डेबिट हो जाता है। यहाँ पे डिस्काउंट कितना डेबिट होता है आपका? ग्यारह हजार बारह हजार पाँच सौ, तो बारह हजार पाँच सौ का डिस्काउंट हो जाएगा, इनटू में वन हो जाएगा ना डिस्काउंट अमाउंट, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा कॉन्सेप्ट किसका, कन्वर्जन का। और मेरा मानना है जिस हिसाब से पहले का पेपर आ रहा है, एग्जामिनर पंद्रह नंबर एक क्वेश्चन देने में बिलीव नहीं कर रहा है। वो सोच रहा है अगर पंद्रह नंबर का सवाल है तो क्यों ना हम तीन तीन नंबर के या चार चार नंबर के दो और तीन नंबर का एक, इस तरीके से कुछ कॉम्बो बना दिया जाए जिसमें से हर चैप्टर से कुछ ना कुछ पूछा जाए। पंद्रह नंबर का सवाल पूछने में इंटरेस्टेड एग्जामिनर है तो सिर्फ और सिर्फ चैप्टर एक ही है, वो है आपका होल्डिंग वाले चैप्टर में से, जो सबसे लास्ट चैप्टर है। बाकी सभी चैप्टर में एग्जामिनर चाह रहा है कि हम पंद्रह का सवाल ही ना पूछे, छोटे छोटे पूछे। तो उसमें से एक ऐसे हो सकता है जैसे प्रेफरेंस शेयर का एक दे देगा नॉर्मल क्वेश्चन, एक दे सकता है आपका ये कन्वर्जन वाला, एक दे सकता है शेयर्स में से फोर फीचर वाला। तो तीन क्वेश्चन बन गए और उसके सारा चैप्टर पूछने का पर्पस भी फुलफिल हो जाता है। तो बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट है? सर शेयर का अमाउंट दस रुपए मान लेंगे, बिल्कुल शेयर का अमाउंट आप दस रुपए मानेंगे, दस रुपए मान के ही आगे चलना होगा। बताइए कोई डाउट इसमें, बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट है तो। चलिए आज हम न्यू टॉपिक कर रहे हैं equation method. Sir equation method क्या होता है? नॉर्मली हमारा एक कंपनी है, ठीक है ना, अब ध्यान देना, कंपनी कहता है कि भैया हमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडीम करना है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को हमें रिडीम करना है। मान लेते हैं पांच लाख रुपए प्रेफरेंस शेयर के रिडीम करने हैं और हम, हमारे पास कुछ रिजर्व में भी पैसा पड़ा होगा, मान लेते हैं दो लाख रुपए रिजर्व में पैसा पड़ा है और कुछ सिक्योरिटी प्रीमियम में भी पड़ा होगा, मान लेते हैं एक लाख सिक्योरिटी प्रीमियम, एक एग्जांपल लेके चल रहे हैं, और हम सिक्योरिटी प्रीमियम टेन परसेंट पे रिडीम करने वाले हैं। तो नॉर्मली आप देखो यहाँ पे ध्यान से, तो हम जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को यानी पीएसएच प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट करेंगे पांच लाख, तो रिडम्पशन दस परसेंट यानी पांच लाख। इसमें किसी बच्चे को डाउट है क्या? नॉर्मली हम पांच लाख पचास हजार का क्या करने वाले हैं, पेमेंट करने वाले हैं। इसके बाद रिजर्व और सरप्लस की बात कर रहे हैं, तो हमारे पास ये पैसा पड़ा है तो हमें हंड्रेड परसेंट फेस वैल्यू के बराबर हमें सारा हिसाब किताब बनाना पड़ता है, ये तो पता ही है। अब इसको दो तरीके से बना सकते हैं, कुछ तो सीआरआर के पार्ट से बना सकते हैं और कुछ फ्रेश इशू से बना सकते हैं। अब सीआरआर तो मान के चलो भैया आप सीआरआर ये बना सकते हो दो लाख, लेकिन मैंने कहा जो फ्रेश इशू करेंगे ना वो टेन परसेंट प्रीमियम पे करेंगे।
टेन परसेंट प्रीमियम पे करेंगे, लेकिन कितने शेयर करेंगे नहीं बताया जा रहा। यानी इतने शेयर को आप इशू करिए, इतने नंबर ऑफ शेयर्स को इशू करिए जिससे कि आपका हिसाब किताब बिल्कुल जीरो हो जाए। ऐसा नहीं कि आप मिनिमम, यहाँ पे एक वर्ड और होगा मिनिमम, मान लेते हैं आप बोलोगे सर ऐसा करो ना आप, आप दो लाख तो सीआरआर में है, तीन लाख का शेयर इशू कर दो, तीन लाख का दस रुपए के हिसाब से तीस हजार। मैंने बोला भाई तीस हजार शेयर इशू करेंगे और तीन लाख का इशू करेंगे तो तीस हजार प्रीमियम फिर भी बच गया ना। नहीं आई बात समझ में। आप कहते हो सर इस क्वेश्चन के अंदर आप क्या कहोगे कि सर आप दो लाख रुपए का तो सीआरआर बना सकते हो, राइट, सिक्योरिटी प्रीमियम तो सीआरआर में जाएगा नहीं, कितने का बना सकते हैं, दो लाख का। अब दो लाख का सीआरआर बन गया और हमें रिक्वायरमेंट कितने का, equal to face value, that is आपका कितना आ रहा है, फाइव लाख का जरूरत पड़ेगा। तो सर दो लाख का सीआरआर बन गया, अब तीन लाख का आपको क्या करना है, आप तो यही कहोगे सर तीन लाख का फ्रेश इशू कर दो। जब मैं तीन लाख का फ्रेश इशू करूँगा तो फ्रेश इशू जब मैंने तीन लाख किया और प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम भी आएगा इस पे तो थर्टी थाउजेंड, तो हमारे पास पैसे का इंतजाम तो तीन लाख तीस हजार रुपए हो गए ना। जबकि हमें इतना करना है ना तो सिक्योरिटी प्रीमियम में एक रुपया बचे, ना तो जनरल रिजर्व में बचे, कुछ भी ना बचे। कुछ ऐसा हमें हिसाब किताब बनाना है कि सब कुछ ले दे के बराबर हो जाए। ये एक एग्जाम्पल लिया मैंने, इसमें नहीं हो रहा मैं जानता हूँ। तो सर इसका क्या उपाय है, इसको हम सॉल्व करेंगे एक इक्वेशन फॉर्मेट में लेके। बहुत आसान है, इतनी बड़ी कोई चीज नहीं है। और एग्जामिनर ना इसी पे क्वेश्चन पूछता है। लास्ट टाइम पे ना एक क्वेश्चन इस पे आया था, छह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया कि आप इक्वेशन मेथड से मुझे सॉल्व करके दिखाइए। तो सर इक्वेशन मेथड से जब सॉल्व करेंगे हम तो क्या होगा, इक्वेशन मेथड का फॉर्मेट, क्या फॉर्मूला होगा कोई नहीं, सिंपल सी बात है। आपको पैसे की जरूरत कितना है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वाला अमाउंट प्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम वाला अमाउंट, और ये इतना हो जाए कि सिक्योरिटी प्रीमियम जो बैलेंस शीट में है प्लस रिजर्व एंड सरप्लस जो बैलेंस शीट में है, मिनिमम नंबर प्लस में एन, हमें नहीं पता भैया कितना। अब प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम है तो प्लस एन का इनटू में परसेंटेज सिक्योरिटी प्रीमियम, ये क्या है शेयर, और ये उसके ऊपर क्या होगा प्रीमियम। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए तो आपका मिनिमम वैल्यू क्या निकलेगा इन सब में। देखो ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, ये भी पता होगा, तो अल्टीमेटली जो वैल्यू निकल के आएगा क्या निकल के आएगा एन, और एन निकलेगा वो मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स निकलेगा जितना आपको इशू करना है। तो इस वाले सवाल में देखिए आपको सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर कितना कहता है सर, डेढ़ लाख। सर सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है दस परसेंट, that is पंद्रह हजार। सर पहले से कोई सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा पड़ा हुआ है क्या? जी हाँ। क्या रिजर्व एंड सरप्लस में है? बिल्कुल।
और प्लस एन वैसे स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, स्मॉल एन एक्स जैसा क्यों लग रहा है, स्मॉल एन से, और प्लस कहता है कि determine the number of amount issue share at a premium five percent, तो एन का कितने परसेंट, फाइव परसेंट, तो इनटू में फाइव बाय हंड्रेड। इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो one sixty five is equal to seventy five is equal to, अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, एन बाई ट्वेंटी, यानी एन प्लस में एन बाय, अब बिना एन वाला, एन वाला जो आप करते थे वही कर लो, इसको इधर ले आएँगे पिछहत्तर तो कितने बचेंगे नब्बे हजार, इसको सॉल्व कर लोगे तो बीस इक्कीस एन बाई ट्वेंटी। इक्वेशन तो आपको सॉल्व करना आता ही है ना। अब इसके बाद आप ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करो, वन एट्टी अठारह lakh is equal to twenty one x, है ना। एक्स की वैल्यू फाइंड करके कौन बच्चा बताएगा, जल्दी बताओ। एक्स इज इक्वल टू, मेरा कैलकुलेटर सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ओके गलत कर दिया जी, सही पकड़े हो, बिल्कुल सही पकड़ा आपने। ये पच्चीस और पांच तीस होगा भाई साहब। लाइव वाले भी बच्चे आंख बंद करके बैठे हैं, बताया किसी ने नहीं बताया? हाँ एक बच्चे ने तो बता दिया, बस पिंकी ने नहीं, दो तीन बच्चों ने बता दिया, गौतम ने भी बता दिया था। बाकी बच्चे देख रहे हैं कि ये होगा क्या इसके अंदर लास्ट में। तो भाई लास्ट का वेट मत करो, बीच में भी देखना है। तो एक पैंतीस इज इक्वल टू ये वही आ जाएगा twenty one x divided by twenty, एक पैंतीस इंटू में twenty divided by twenty one, मैं डायरेक्ट ही निकाल रहा हूं सर, एक two eight five seven one, यानी सर एक अट्ठाईस पांच सौ इकहत्तर। ये क्या आ गया सर, रुपीस। क्या आ गया ये? इतने रुपए का हमें शेयर इशू करना पड़ेगा, तब जाके हमारे पास कुछ नहीं बचना। और इतने रुपए का शेयर अगर हमारा एक शेयर दस का है तो निकाल लो जी। नंबर कैसे निकालें सर? नंबर की बात करें one twenty eight fifty seven, one twenty eight fifty seven, one divided by ten, यानी बारह आठ सौ सत्तावन शेयर इशू करने पड़ेंगे।
अब आप चेक करोगे ना, आपके पास कुछ नहीं बचेगा, ले दे के सब खत्म। चेक भी करेंगे, रुकिए अभी, पहले यहाँ तक देखिए, यहाँ तक हर किसी को कहीं भी डाउट है पॉइंट में। मैं एक क्रॉस वेरीफाई, वैसे पता नहीं एक क्वेश्चन में होगा ही नहीं होगा, भगवान जाने, मैं करके देखना चाहूँगा। सर क्या क्रॉस वेरीफाई करने वाले हो, अभी देखो पता चलेगा आपको। भैया प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देना है एक लाख पैंसठ हजार, जिसमें से वी कैन क्रिएट सीआरआर, कितना सीआरआर क्रिएट कर सकते हो रिजर्व के बराबर, जो कि कितना है पच्चीस हजार। और यहाँ पे आपको देखा जाए तो आपको एक पचास चाहिए और फ्रेश इशू करना है बाकी आपको। फ्रेश इशू करने के लिए आपको कितना चाहिए, एक पचास में से पच्चीस चले गए तो कितने बचे, नहीं एक पचास में से पच्चीस गए तो एक पच्चीस बचे, है ना, कितने बचेंगे। सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है आपके पास और कितना देना है, दस हजार और देना है। तो इसके ऊपर आप पांच परसेंट सिक्योरिटी प्रीमियम काउंट करो, कितना बनता है, पांच परसेंट इस पे सिक्योरिटी प्रीमियम लोगे ना। पहले यहाँ तक देखो, या वेरीफाई कर लेंगे अगले वाले क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन करेंगे फुल बैलेंस शीट वाला, ये रहने ही देता हूं, इसमें बच्चे घूम जाएँगे फालतू में। आप ये देख लो पहले, ये वाला समझ में आया, इक्वेशन ये था मेरा, इस इसमें बच्चे घूम जाएँगे, पहले ये देख लो, ये हमारा ये था, और इसके अलावा देख लो, इसके अलावा देख लो, छह सौ तिरतालीस पिंकी का आंसर आ गया, बिल्कुल ठीक। यहाँ तक किसी को दिक्कत है, आप फुल फ्लेज क्वेश्चन करने वाले हैं इसके बाद। फुल फ्लेज मतलब एक बढ़िया सा बड़ा सा क्वेश्चन करेंगे। ये रहा क्वेश्चन, पढ़ें क्वेश्चन। सबसे पहले ऐसा इक्वेशन वाला, यहाँ पे इक्वेशन है, इसे हटा दो, इक्वेशन ऐसा नहीं है पेपर में लिखा आएगा। आप बच्चों का क्वेश्चन आएगा कि सर हमें कैसे पता चले इक्वेशन है, वहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स बताएगा ही नहीं। और जो नंबर ऑफ शेयर फ्रेश वाला इशू होगा वो हमेशा प्रीमियम पे होगा, अगर एट पार होगा तो मतलब ही नहीं है, बैलेंस निकाल सकते हैं मैं इजीली। कहता है preference share are due immediate redemption at a premium दस परसेंट, यानी सर आपका जो प्रेफरेंस शेयर है ये दो लाख रुपए का, इसको रिडीम करने अस्सी परसेंट कॉल्ड अप है भाई अभी तो, इसको रिडीम करेंगे। पहले रिडीम कब कर सकते हैं, पहले इसको फुल्ली पेड अप बनाएँगे। यानी सवाल में अगर पहला पॉइंट देखा जाए तो आपको बनाना है फुल्ली पेड अप, फिर नंबर दो पे आपको करना है रिडीम। कहता है the director desire to only minimum number of equity share hundred rupees each at a five percent premium be issue for providing redemption of such preference share could not otherwise to be redeemed, assuming that all formalities requirement section 55 are completed. Journal entry बनाइए और एक सुंदर सी बैलेंस शीट बना के देनी। यानी डायरेक्टर बोल रहा है भैया हमने सब कुछ रूल फॉलो किया है, लेकिन हम नंबर ऑफ शेयर्स नहीं बताएँगे आपको, मिनिमम नंबर करो। तो सर मिनिमम नंबर के लिए फिर सहारा लेना पड़ेगा आपको इक्वेशन में कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे आपके इक्वेशन। समझ रहे हो बात आप? तो चलिए सर हम पहले यहाँ पे कुछ हिसाब किताब लगा लें। यानी sir new number of shares पहले निकाल लेते हैं। सबसे पहले तो हमारा कितना है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो ऑलरेडी है वो दो लाख का है, और दो लाख रुपए at the rate of eighty है ये, क्योंकि ट्वेंटी तो मिला ही नहीं। तो नंबर अगर मैं पूछ लूँ यहाँ पे तो नंबर कैसे निकालोगे सर, दो लाख डिवाइडेड बाय एट्टी, तो कितने नंबर निकल के आए हमारे, कितने नंबर निकल के आए, कहाँ गया कैलकुलेटर, दो लाख डिवाइडेड बाय एट्टी, सर पच्चीस सौ, पच्चीस सौ निकल के आए, बीस और मंगवा लें इससे। तो पहली एंट्री क्या करेंगे, share final call account debit to कितने परसेंट है भैया, twelve percent preference share capital. Sir पच्चीस सौ शेयर है तो मंगवा लो ना इससे, पच्चीस सौ इंटू में बीस, तो पच्चीस सौ इंटू में बीस कितने होते हैं, पचास हजार मंगवा लिए। और ये पैसे लेके आएगा अपने घर से। सर ये पैसे कैसे लेके आएगा, जैसे भी लेके आना हो ये लेके आएगा अपने घर से पैसे। इसके बाद सर, इसके बाद बैंक में पैसा ले लो, bank account debit to preference, sorry to final call, final call sir कितने, ओनली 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 पचास हजार।
आप बताइए मुझे, इस दो एंट्री में जिसको थोड़ी भी दिक्कत है आप बोल दीजिए, बाद में पीछे नहीं आऊँगा, अब हर बार पूछ पूछ के करेंगे। दो एंट्री में किसी को डाउट है तो बता दीजिए। वंशिका पूछ रही है one two eight five seven, अभी बता देंगे, इस क्वेश्चन से समझ में आ जाएगा वंशिका आपको। आप मुझे बताइए इस एंट्री में डाउट किसी को दो में, हाँ या ना में जवाब दे दें। और बहुत बच्चे पढ़ नहीं रहे, अब शेयर कैपिटल बहुत महँगा पड़ेगा उनको। बच्चे कह रहे हैं सर एक बार और रिपीट कर दो, एक बार और रिपीट कर देते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या लिखा है सर, प्रेफरेंस शेयर दस रुपए वाला है, दस रुपए, और जिसमें से ओ my God हमने यहाँ अस्सी ले लिया, ये दस वाला बोल रहा था, फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, यहाँ आठ रखना है, यहाँ आठ रखना है और यहाँ एक जीरो बढ़ाना है और यहाँ एक जीरो बढ़ा के एक जीरो घटाना है, ये फर्क पड़ेगा, मैं भी समझा रहा हूँ, रहना वही है। कहता है प्रेफरेंस शेयर दस वाला है जिसके अंदर अस्सी प्रतिशत कॉल्ड अप है, यानी सर जिसमें से अस्सी प्रतिशत कॉल्ड अप भी है और पेड अप भी है, यानी दो रुपए अभी लिया ही नहीं है, बिना दो रुपए लिए आपको दो लाख मिल चुका है। तो मतलब सर दो लाख रुपए मिल चुका है कितने के हिसाब से, आठ के हिसाब से। तो नंबर निकालने के लिए दो लाख डिवाइडेड बाय आठ करा तो कितने नंबर निकल के आए सर, पच्चीस हजार निकल के आ गए। अगर पच्चीस हजार शेयर आपके निकल के आए तो सीधी सी बात है फाइनल कॉल ही बचेगा, क्योंकि दस में से अगर आठ मांग चुका हूं सर, कहां लिखा आठ मांगा, बोला है ना दस में से अस्सी परसेंट, तो दस में से अस्सी परसेंट हो गया तो कितना हो गया बताओ, आठ हो गया। सर आठ रुपए अगर मैंने ले ही लिए तो और कितने लूँगा, दो रुपए और लूँगा, तभी तो पूरे होंगे दस रुपए। सेक्शन पचपन कहता है भैया रिडीम मत कर लेना जब तक फुल्ली पेड अप ना बना दो, अगर फुल्ली पेड अप नहीं है तो उसको पहले बनाओ और फिर रिडीम करना। तो हमने पहले क्या करा, इसको फुल्ली पेड अप बनाया, तो फुल्ली पेड अप में सर कौन सा बाकी होगा, फाइनल कॉल का ही नाम दे देते हैं। तो share final call account debit to twelve percent preference share capital, और उसके बाद बैंक में पैसे आ गए फाइनल कॉल का, या फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल लिख सकते हो आप, जो भी लिखना चाहो व्हाटएवर। अब बताइए किसी को दिक्कत, किसी को दिक्कत मैंने दोबारा बोल दिया है। अगली एंट्री पे चले। अब सर नंबर ऑफ शेयर पता चले तभी सीआरआर बना पाएँगे हम। क्या पता चल जाए पहले फ्रेश इशू, उसका बैलेंस सीआरआर में डालेंगे। तो फ्रेश इशू के लिए इक्वेशन की मदद लेंगे। सर इक्वेशन की मदद में जो पीछे फॉर्मूला लिखा था तो सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, मैं लिख देता हूं सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का पैसा प्लस सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा plus security premium plus reserve and surplus plus में एन और प्लस एन इंटू में सिक्योरिटी प्रीमियम।
तो सर प्रेफरेंस शेयर का पैसा देखा जाए तो हमें रिडीम दो लाख नहीं करना, पचास हज़ार और भी तो आए, ढाई लाख करने हैं। हमें रिडीम कितने करने हैं सर? ढाई लाख रुपए रिडीम करने और सिक्योरिटी प्रीमियम इसके ऊपर दस परसेंट लेंगे तो पच्चीस हज़ार का। उसके बाद सर सिक्योरिटी प्रीमियम क्या पहले से है बैलेंस शीट में? जी हाँ है पहले से पाँच हज़ार। उसके बाद सर रिजर्व एंड सरप्लस पहले से है, बिल्कुल है ना, ये रिजर्व एंड सरप्लस का ही तो पार्ट है। तेईस दो सौ पचास प्लस में एन प्लस में एन का कितने परसेंट सर? पाँच परसेंट तो इंटू में पाँच बटे में सौ। इसको सॉल्व करते हैं तो दो पिछहत्तर इज इक्वल टू ये कितने होंगे? अट्ठाईस हज़ार दो सौ और plus N plus N by twenty. इसको इधर ले जाओ दो पिछहत्तर में से अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचास। तो ये आ गया चौबीस सड़सठ पचास और ये आ गया twenty one N divided by twenty. मैं सीधा सॉल्व कर रहा हूँ इसको। तो जिन बच्चों की गणित कमज़ोर है थोड़ा ध्यान दीजिएगा वो। वैसे गणित वाला कोई मामला है ही नहीं है। तो इनटू में twenty divided by twenty one तो सर निकल के आ गया दो लाख पैंतीस हज़ार। यानी सर दो लाख पैंतीस हज़ार रुपए का शेयर इशू करना पड़ेगा। पहले यहाँ तक देख लीजिए आप। दो लाख पैंतीस हज़ार रुपए का शेयर इशू करना पड़ेगा। यानी नंबर ऑफ़ शेयर्स कितने होंगे? सिंपल सी बात है, दस रुपए का एक शेयर इशू करेंगे तो तेईस हज़ार पाँच सौ शेयर होंगे। दस का है, सौ का है, सौ का है। कितने का कहता है इशू करो? तो सर तेईस सौ पचास शेयर इशू करेंगे। वो तो अलग से, यही तो है यहाँ पे मज़े की बात। तो सौ रुपए का है तो बड़ी बेसिक से बात है सर, फ्रेश इशू करना पड़ेगा कितने का? आपको फ्रेश इशू कितने का करना पड़ेगा देख लो आप पहले, फिर भी मैं एक बार थोड़ा सा मौका दूँ बच्चों को समझने का। किसी को दिक्कत है तो वो पूछ ले, नहीं तो फिर बार बार पूछते हैं बाद में तो डिस्टर्बेंस हो जाता है उसमें। बता दो भाई, बता दो, चलें बढ़ जाएँ आगे, समझ में आ रहा है सर? एक बार फिर से बता दो भाई, नए बच्चे हैं जो पूछ रहे हैं, मुझे लग रहा है फिर से बता दो। इसमें बताना ही क्या था, इसमें ये वाला फॉर्मूला देखो, इसमें ये वाला फॉर्मूला देखो, ये फॉर्मूला अप्लाई किया गया है, इसको पूरे को बॉक्स में डाल देते हैं।
सर क्या कहता है? सबसे पहले आप यहाँ तक में किसी को डाउट, आपने बोला नो डाउट। अब ये फॉर्मूला मैंने अप्लाई किया है सर यहाँ पे। सर ये कौन सा फॉर्मूला है, ये कौन सा फॉर्मूला है, ये सिंपल सा फॉर्मूला है जो आपको आता है। सर कौन सा, ये वाला अप्लाई किया है मैंने, ये वाला अप्लाई किया है, ये वाला, तो ये अप्लाई करा है मैंने, ये देखो, जिसमें हमारा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितना पैसा देना है और प्लस हमारे पास जो रिजर्व एंड सरप्लस है सबको जोड़ लो और एन इंटू में एन इंटू एस पी तो ही करना है बस। इसी इक्वेशन की जगह पर रख दिया, ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पैसा है और इतना रिजर्व में था, इनको सॉल्व किया तो वैल्यू आ गया दो पैंतीस। सर जो ये दो पैंतीस आया ना, इतने रुपए का शेयर इशू करना है, तो बड़ी सीधी सी बात है सर, दो पैंतीस अगर मैं नंबर पूछूँ तो नंबर बता सकते हो sir? Sir number of shares भी बताओ ना, दो लाख पैंतीस हजार और इसमें डिवाइड कर दो, सौ रुपए का एक बोल रहा है, तो सर तेईस सौ पचास, तेईस सौ पचास कर दें, फ्रेश इशू कर देते हैं। क्या करें सर, बैंक अकाउंट सर कर दो, bank account debit to share application. लेकिन मजे की बात देखो, तेईस सौ पचास और ये एक सौ पांच रुपए आएँगे, प्रीमियम भी तो लोगे, ये नंबर निकला है सर, एक सौ पांच रुपए आएँगे, प्रीमियम भी तो लोगे, तो तेईस पचास इंटू में एक सौ पांच, that is आपके पास पैसा आया चौबीस सड़सठ पचास, चौबीस सड़सठ पचास। चलिए सर अगली एंट्री क्या करेंगे, अगली एंट्री करेंगे share application to equity share capital और टू सिक्योरिटी प्रीमियम, है ना, टू सिक्योरिटी प्रीमियम। बीइंग हम सबका लिख चुके हैं पहले ही, तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, हमने पहले जो सीखा था वही लिख लेंगे। एग्जाम में आपने लिखना है, मैं नहीं लिख रहा अभी। दो लाख पैंतीस हजार और प्रीमियम कितना बना भैया, तेईस पचास इंटू में पांच रुपए, ग्यारह हजार सात सौ पचास का। बताइए इसमें किसी को डाउट, बताइए इस एंट्री में किसी को डाउट। अब सीआरआर का इंतजाम कर लेते हैं, फिर इकट्ठा डाउट पूछेंगे। सर कर लेते हैं सीआरआर का इंतजाम, बिल्कुल करो सीआरआर का। आपको चाहिए कितना था, आपको चाहिए था दो लाख पचास हजार, आपको इंतजाम करना था दो लाख पचास हजार, जिसमें से फेस वैल्यू दो लाख पैंतीस हजार कर चुके हो, तो मतलब सर दो पचास चाहिए और दो पैंतीस कर चुके हैं, जी हाँ, तो और पंद्रह हजार रुपए का इंतजाम करो आप, और इसके लिए कुछ नहीं बचता, सिर्फ आपको बनाना पड़ेगा सीआरआर। तो अपने रिजर्व एंड सरप्लस में देखो है पैसे, तो सीआरआर की एंट्री क्रिएट कर लेते हैं। क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, तो profit and loss appropriation to CRR, to CRR sir, to CRR, To C R R sir कितने रुपए आएँगे टू सी आर आर में? पंद्रह हजार आएँगे बस, पंद्रह हजार आएँगे। ये हो गई पूरी तैयारी। अब प्रेफरेंस शेयर को होल्डर को बुलाओ, पैसे दो और छुट्टी करो, खत्म कहानी। फ्रेश इशू भी हो गया। बताइए, बताइए डाउट। अब बस मैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाने वाला हूं और उसको पैसा दूंगा और सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ करके एक सुंदर सी बैलेंस शीट बना लेंगे, काम खत्म। बताइए, इसको मैं वेरीफाई बैलेंस शीट में कराऊंगा, देखना बैलेंस शीट में कुछ नहीं बचेगा, सब बराबर हो जाएगा ले देके, मतलब कि रिजर्व एंड सरप्लस में एक रुपया फालतू नहीं बचेगा। क्लियर है? सभी बच्चों ने कह दिया सर क्लियर। अभिषेक और सहवाज, आ, नमन ने भी कह दिया, अभिषेक, हिमांशु सभी ने कह दिया, चलो क्लियर है तो मान लिया जाए कि बच्चों को समझ में आ रहा है ठीक ठाक। नहीं आ रहा है तो बाद में रिकॉर्डेड आपको मिलेगा अनलिमिटेड टाइम, तब देखते रहिए जब तक समझ में ना आए। अब देखिए यहाँ पे profit and loss to CRR, profit and loss to CRR के बाद अब बुला लो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को। तो सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने परसेंट वाला है भाई? बारह परसेंट वाला। सिक्योरिटी प्रीमियम और टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर, आ जाओ भाई दो लाख पचास हजार लेने के लिए। चलो मान लो पच्चीस हजार दे रहे हैं तो कितना देंगे? दो लाख पिछहत्तर हजार रुपए आपको दे दिया जाएगा, दो लाख पिछहत्तर हजार रुपए। कोई डाउट? कोई डाउट है तो बता दें आप। अब पैसा देना है और सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ करना है, that's it. मैं कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट तो कर ही लूंगा, है ना। इसको इधर लेके चले। देखो मेरे पास जगह की कमी है, ये आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, तो कृपया अपने किताब के पूरे पन्नों का रजिस्टर के पूरे पेज का इस्तेमाल करें। आप पीछे पेज पे जा सकते हैं, मेरी तरह ऐसे मत करना कि यहीं पे एडजस्टमेंट करने लग जाओ। चलो सर आ जाओ भाई, प्रेफरेंस शेयर होल्डर पैसा ले जाओ। तो preference share holder account debit, account debit ले जाओ भाई, पैसा ले जाओ, टू बैंक, टू बैंक पैसा ले जाओ। एक सेकंड, तो जी थोड़ी सी देखिए कितने रुपए देने भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाओ। कौन बच्चा बताएगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितने रुपए देना है? मैं थोड़ी बातें करने लग गया था, तो कौन बताएगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितना देना है? बुला लिया मैंने उसको, तो कितने देने प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसे?
बच्चों ने बता दिया दो लाख पचहत्तर हजार। हाँ जी हाँ, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दो लाख पिछहत्तर हजार, टू सेवेंटी फाइव। भाई साहब दो लाख पचहत्तर हजार देने हैं। अब क्या करेंगे? अब मजे की बात, एसपी टू एसपी, इस एसपी में बहुत बच्चे घूम जाते हैं, तो आपको मैंने पहली क्लास में बड़ा समझाया था, एक क्लास तो इसी में ले लिया था आपने एसपी समझने में। ये एसपी सर बैलेंस शीट वाला, और ये एसपी सर जो ये वाला एसपी है वो वाला, यानी सर रिटर्न ऑफ करने वाला। तो डाल दो सीधा कितने रुपए, पच्चीस हजार। लेकिन सर पच्चीस हजार तो हमारे पास एसपी में है ही नहीं, आप कैसे डाल सकते हो पच्चीस हजार? पहले हम हिसाब लगा लें एसपी में है कितना भैया। एसपी में पाँच हजार ये था, बोलो हाँ। एसपी में फ्रेश इशू से आया था ग्यारह सात सौ पचास, बोलो हाँ। तो टोटल एसपी में कितने आ गए, सोलह हजार सात सौ पचास, और सरप्लस में से बाकी ले लेंगे, सरप्लस से बाकी ले लेंगे, यानी पच्चीस हजार रुपए में से सोलह हजार सात सौ पचास तो एसपी पड़ा हुआ है, बाकी सरप्लस में लो। तो बाकी कितना लोगे सरप्लस में से आप? तो बाकी लोगे सरप्लस में से सोलह सात सौ पचास, यानी बयासी सौ पचास रुपए सरप्लस में से लोगे। ओके, यानी सर ये एंट्री तो हो गई गलत। एसपी तो लेंगे लेकिन उसके अकॉर्डिंगली लेंगे हम, यानी सर एसपी में आ जाएगा हमारा एसपी अकाउंट, इसमें कुछ बच्चों को चक्कर आ सकता है तो देख लेना, सोलह सात सौ पचास। और स्टेटमेंट क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कितने लिखे हमने, आठ हजार दो सौ पचास, और टू, टू एसपी, टू एसपी में कितने, पच्चीस हजार। अब बच्चे बोलेंगे सर ये भी तो चेक कर लो, कम से कम आपके पास पी एंड एल में पैसे भी हैं या सिर्फ निकाले जा रहे हो। चेक करते हैं, हमारे पास था तेईस हजार दो सौ पचास, जिसमें से बना लिए हमने सीआरआर। कितना बनाया सीआरआर, पंद्रह हजार का सीआरआर बनाया। अब देखो कितने बचे, सेम अमाउंट, कितने बचे, माइनस करो तेईस दो सौ पचास में से माइनस पंद्रह हजार, तो बयासी सौ पचास ही बचे। इसका मतलब सर अब हमारे पास रिजर्व एंड सरप्लस में भी कोई पैसा नहीं बचा। तो यही तो इक्वेशन का फायदा है कि इतने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करें कि हमें फालतू इशू ना करना पड़ जाए। समझ रहे हो बात? अब बैलेंस शीट बनाऊँगा तो देखना क्लियर होगा, आपके पास रिजर्व एंड सरप्लस में कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ सीआरआर का पैसा पड़ा होगा और कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि सीआरआर को तो ट्रांसफर किया है, बाकी सब बराबर हो जाएगा। कैश वैश तो बहुत पड़ा था हमारे हिसाब से, एक लाख अड़सठ हजार यहाँ है और एक लाख छियासठ हजार पचास यहाँ से आया, दो लाख यहाँ, तो कैश की तो कमी है नहीं क्योंकि हमने जो पेमेंट किया है कैश भी पड़ा हुआ है। इक्विटी शेयर ऐसे का ऐसा ही रहेगा, प्रेफरेंस शेयर यहाँ से हट जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम हट जाएगा, पी एंड एल हट जाएगा, क्रेडिटर ऐसे ही रह जाएगा, है कि नहीं। एसेट्स में से फिक्स एसेट्स को छेड़खानी नहीं, और लीज, इसके बाद फिर बैंक अकाउंट में चेंजेस आएगा, इन्वेंट्री में चेंजेस नहीं आएगा, डेटर में चेंजेस नहीं आएगा, तो आपको दिख रहा होगा सिंपल। अगर ऐसा बैलेंस शीट बनाने को एग्जाम में नहीं आता, आपको क्वेश्चन ऐसे बैलेंस शीट में दे देता है, लेकिन बनाने को आपको कैसे आएगा, जो आपका शेड्यूल थ्री वाला है जो हमने सीखा था। तो चलिए आइए बैलेंस शीट बनाई ले, बैलेंस शीट बनाई लेते हैं फटाफट से। तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट मैंने तो देखो अभी पढ़ा है तो मुझे याद हो गया है कि क्या-क्या ये रिक्वायर्ड करने वाले हैं, उसी के हिसाब से बना देते हैं, बहुत छोटा सा। नोट, अमाउंट, पर्टिकुलर। सर सबसे पहला पॉइंट देखो आपको याद होना चाहिए, ये नहीं याद है तो याद जरूर कर लें, इक्विटी एंड लाइबिलिटी। इसके बाद इसका सब पॉइंट, इसको एक नंबर डालेंगे, शेयर होल्डर फंड। इसके बाद सब सब point, A part share capital, B part reserve and surplus, और कुछ होता ही नहीं है। अब लॉन्ग टर्म बोरोइंग वाली कोई सवाल ही नहीं था इसके अंदर, पार्ट ही नहीं था जो कि मैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग लिखूं। मैं दूसरा नंबर लिख लूंगा करंट लाइबिलिटी, सीधा जाके क्या लिख दूंगा मैं, मुझे याद है करंट लाइबिलिटी ही लिखना चाहिए। करंट लाइबिलिटी के अंदर भी देखो ना क्या है, ये सर सन्ड्री क्रेडिटर है, तो बस एक ट्रेड पेबल का बना लेते हैं ना, खत्म करो ना इसको ट्रेड पेबल बना के। तो ट्रेड पेबल इसका भी ए पार्ट फटाफट से फिल कर देते हैं। शेयर कैपिटल में कुछ करने लायक है ही नहीं। आप देखो तो प्रेफरेंस शेयर कहां चला गया भाई, आप देखो तो प्रेफरेंस शेयर तो बचा ही नहीं, उड़ गया प्रेफरेंस शेयर, बस पांच लाख का इक्विटी है सर, तो पांच लाख का इक्विटी है तो शेयर कैपिटल में डायरेक्ट लिख देते हैं पांच लाख रुपए। सर रिजर्व एंड सरप्लस में करने वाली बात है, तो मैं रिजर्व एंड सरप्लस के लिए नोट बनाता हूं। सबसे पहले पुराने वाले उतार लेते हैं। सिक्योरिटी प्रीमियम पुराने वाला था, पुराने वाला कितना था सर, पंद्रह हजार, कितने थे, नहीं पांच हजार, पुराने वाला कितना था पांच हजार। और उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस में कितना बैलेंस था सर, प्रॉफिट एंड लॉस में था तेईस आठ सौ पचास। उसके बाद हमने फ्रेश इशू से सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव किया सर, फ्रेश इशू से सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव किया, कितना रिसीव किया, सत्रह हजार, बताओ सत्रह हजार सत्रह हजार सात नहीं ग्यारह ग्यारह हजार सात सौ पचास, ग्यारह हजार सात सौ पचास, ग्यारह हजार सात सौ पचास। ओके, टोटल हो गए सोलह हजार सात सौ पचास। अब ये हो गया, इसमें से हमने कैसे कैसे इस्तेमाल किया, इस्तेमाल देखना ध्यान से। मैंने सीआरआर बनाया सर, सीआरआर कितना बनाया मैंने, पंद्रह हजार, बचे कितने, बयासी हजार, कितने, बयासी सौ, अब भुलवा भी दिया आपने तो, कितने बचे, बयासी सौ पचास, एट टू फाइव जीरो, कितने बचे, एट टू फाइव जीरो। अरे यहीं से माइनस करते हैं ना। अब ये एट टू फाइव जीरो फिर से यूज हो गया सर, किस लिए हो गया, सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ करने में, तो यानी सर ये तो जीरो बचा, और ये सोलह सात सौ भी सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने में चला गया, राइट ऑफ करने में चला गया कितना, सोलह सात सौ पचास पूरे ही चले गए, ये भी कितना बचा, जीरो, कुछ नहीं बचा। सीआरआर हमारा क्रिएट हुआ था कितने का, पंद्रह हजार का। मतलब सर रिजर्व एंड सरप्लस में नोट नंबर वन में क्या आएगा, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हजार। और लाइबिलिटी की बात करें तो सर लाइबिलिटी कितना, इतना ज्यादा, दो लाख छियासी हजार नौ सौ बावन, यानी दो लाख छियासी हजार नौ सौ बावन। अब इसका टोटल कर लेंगे, that is liability. इसके बाद सर आ जाते हैं हम किसके ऊपर, एसेट्स के ऊपर। नंबर टू एसेट, एसेट्स में क्या क्या है, सबसे पहला पॉइंट आता है नॉन करंट एसेट्स। पहला पॉइंट आता है non current asset. Non current assets के अंदर ए पार्ट आता है पीपीई। सर ये क्या है, PPE, property plant and equipment, PPE. इसके अंदर सारे फिक्स एसेट्स आ जाएंगे। हमारे पास एक ही फिक्स एसेट्स है, एफए एक ही हमारे पास। देखिए ध्यान से, कहां है सर पीपीई, ये रहा फिक्स एसेट्स, सात लाख पांच सौ चौदह रुपए, सेवन लाख फाइव फोर्टीन, तो seven double zero five one four. Okay sir, और क्या है चेक करो सर, और दे रखा है डेप्रिसिएशन, नहीं बैंक, बैंक का एक नोट बनाना पड़ेगा, बैंक का सर नोट बना लेते हैं। चलिए आ जाइए, ये तो इसके लिए काम किया। ऐसे सवाल पंद्रह नंबर में आता है ना तो एकदम मजा सा आ जाता है कि भाई काम तो किया लेकिन गलती नहीं हुई। और गलती कैसे, अच्छा हाँ शेयर कैपिटल गलत आएगा भैया, फ्रेश इशू भी जोड़ना है अभी, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, बच्चे बोल रहे हैं वैसे लग रहा है क्या, हाँ सर इन्वेस्टमेंट सोल्ड, कोई प्रॉफिट लॉस होता है तो ट्रांसफर होता है, बिल्कुल होता है, पहले भी किए इतने सारे। शेयर कैपिटल गलत हो गया भाई, पहले अभी इसको देख लेते हैं, किस पे, बैंक की बात कर लेते हैं। सर बैंक का बैलेंस कितना है, अब भाई आपके पास किताब है देख के तो बता दो कम से कम।
बैलेंस कितना है हमारा बैंक के अंदर? सोलह छह सौ अट्ठासी रुपए, सोलह छह सौ अट्ठासी रुपए प्लस फ्रेश इशू से आया, फ्रेश इशू से कितना आया सर? फ्रेश इशू से हमने बैंक में लिया दो लाख छियालीस हजार सात सौ पचास रुपए, दो लाख छियालीस हजार सात सौ पचास रुपए प्लस फाइनल कॉल से आया पचास हजार, तो टोटल कितना हो गया बैंक में? टोटल कितना हो गया बैंक में? Plus two forty six seven five zero plus पचास हजार, ये आ गया three one three four three eight minus payment paid कितना? टू सेवेंटी फाइव माइनस पेड कर दो टू सेवेंटी फाइव, और ये आ गया अड़तीस हजार चार सौ अड़तीस, यानी सर बैंक में बचेगा जो कि हमारा आएगा करंट एसेट्स में। Number two current asset, sir current assets में पहले इन्वेंट्री आता है नंबर ए पे, और बी पे आएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, हालाँकि सी पे आएगा, इसके बाद बी नंबर पे भी ना ट्रेड पेबल आएगा, तो मैं अभी थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, इसमें दो तीन चीजें और जुड़ जाएँगी, तो that's why मैं इसको छोटा कर देता हूं। नंबर ए आएगा हमारा इन्वेंट्री, नंबर बी आएगा ट्रेड रिसीवेबल, नंबर सी आएगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। ठीक है, वो आप लिख लीजिएगा आगे, आपको बस समझाना था। हालाँकि ये बैलेंस शीट मैं सोच रहा था आपको दू करने के लिए, लेकिन ये बैलेंस शीट मैंने ही कर दिया, आपका काम मैं कर रहा हूं अभी। तो कितना आया सर? अड़तीस हजार चार सौ अड़तीस। नोट नंबर टू, टू नहीं अब ये थ्री बनेगा, टू ही बना देते हैं, अड़तीस हजार चार सौ अड़तीस। सर ये शेयर बच्चे बोल रहे हैं गलत हो गया, बिल्कुल गलत हो गया सर। शेयर कैपिटल में पांच लाख का पुराना था, फ्रेश इशू हुआ दो लाख पैंतीस हजार, तो सात लाख, समझे। और आ जाइए सर, डेटर एक अड़तालीस और इन्वेंट्री एक पचास, डेटर एक अड़तालीस, ये रहा डेटर, इसमें आएगा डेटर एक लाख अड़तालीस, और ये कितना इन्वेंट्री कितना है हमारा, भुलवा दिया, सा-, हाँ एक पचास, वन फिफ्टी, वन फिफ्टी। लो जी लो, टोटल करो और दोनों को साइड मैच करो, अगर मैच नहीं हुआ तो दोबारा करो। सर ये आ गया दस छत्तीस नौ सौ बावन, दस छत्तीस, लो जी मैच हो गया। बस एक यही है अकाउंट्स के अंदर, बैलेंस शीट जब मैच हो जाता है तो लगता है कि हमारी मेहनत सफल हो गई है, ठीक है ना। तो चलिए बैलेंस शीट मैच। अब सवाल में डाउट, अब सवाल में पूछिए doubt. Sir note number one बता दो, अभी बता देंगे दोबारा रिपीट करके। चलो नोट नंबर वन बताएंगे और पूछिए डाउट। रिजर्व एंड सरप्लस वाला बता दो बच्चे, कहना है सभी बोल रहे हैं सर हमें कुछ नहीं जानना, बस एक बात बता दो। ये रिजर्व एंड सरप्लस वाला आपने पूछा तो मैं इसे काट के दोबारा करूंगा, फिर हटाओ इसे, फिर बस आप ध्यान से देखना। सर कैसे, देखो पहले सिक्योरिटी प्रीमियम लिख देते हैं और एक लिख देते हैं रिजर्व एंड सरप्लस। पहले तो पुराने बैलेंस शीट को ही नोट कर लो। रिजर्व एंड सरप्लस मतलब सर प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस है ना, प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस। तो सिक्योरिटी प्रीमियम हमें दे रखा था पहले से बैलेंस शीट में पांच हजार और ये दे रखा था तेईस हजार दो सौ पचास, दो सौ पचास ही था ना, तेईस हजार दो सौ पचास, हाँ जी तेईस हजार दो सौ पचास। ये तो वो है जो कि पहले से बैलेंस शीट में दे रखा था, बैलेंस शीट में से। अब एक काम करते हैं, हम क्या करते हैं, फ्रेश इशू के बाद भी प्रीमियम आया तो लो जी आ गया सिक्योरिटी प्रीमियम, ये फ्रेश इशू के बाद आया। कितना आया था फ्रेश इशू के बाद? ग्यारह हजार सात सौ पचास, यानी टोटल सिक्योरिटी प्रीमियम में हो गया सोलह हजार सात सौ पचास। अब सर इसमें से कुछ पैसा इस्तेमाल हो रहा है, सर इस्तेमाल हो रहा है तो माइनस करो ना, इस्तेमाल हो रहा है सीआरआर बनाने में, कितना इस्तेमाल हो रहा है? पंद्रह हजार सीआरआर बनाने में इस्तेमाल हुआ। मतलब सर यहां पे बयासी हजार दो सौ पचास, दो सौ पचास ही बचेगा ना, बयासी हजार दो सौ पचास पड़ा हुआ है बैलेंस।
बयासी सौ पचास, वही को इतना ज्यादा कैसे आ रहा है, बयासी सौ पचास ये पड़ा हुआ है बैलेंस, लेकिन सर हमें सिक्योरिटी प्रीमियम को भी देना है। कितना देना है सर? पच्चीस हजार देना है सिक्योरिटी प्रीमियम को, पेड करना है। तो यानी सर शॉर्टेज आ गया बयासी सौ पचास। कोई बात नहीं, इस बैलेंस का इस्तेमाल करेंगे, यूज करो सर इस बैलेंस का। ये लो बयासी सौ पचास यूज कर लिया, किस लिए यूज करा सर? सिक्योरिटी प्रीमियम को देने में, ये तो जीरो हो गया। और ये लो माइनस सिक्योरिटी प्रीमियम हो गया, ये भी आ गया तो ये भी जीरो हो गया। सर यहां क्यों को माइनस? क्योंकि अब टोटल बराबर हो गया ना हर जगह, बस एक सीआरआर में पैसा पड़ा रह गया हमारा पंद्रह हजार, तो वही पंद्रह हजार मैंने नोट नंबर वन में पुट कर दिया। बताइए समझ में आया या नहीं आया, या एक बार और मिटाना है? आपको पढ़ना ही काम है सर, जिसके सारी दिक्कतें चलती रहती है जिंदगी में, कोई चीज कभी खत्म नहीं होने वाली, चाहे कुछ भी कोशिश कर लो। और जितनी ज्यादा प्रॉब्लम आएगी ना उतना उतना आपको कुछ सिखा के जाएगी वो। चलिए सर बहुत हो गई बातें, अब आ जाते हैं आगे हम पॉइंट पे। कहता है क्या सर, दस हजार रुपए रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, दस हजार नंबर है रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर इक्वली, आपका इक्विटी शेयर है, ठीक है सर, सिक्योरिटी प्रीमियम है ओके, जनरल रिजर्व है ओके, प्रॉफिट एंड लॉस है, करंट अकाउंट है, ठीक है, इधर कुछ ना कुछ दे रखा है। कहता है eight percent preference share to be redeem at a premium दस परसेंट पे, यानी सर जो प्रेफरेंस शेयर है उसे दस परसेंट पे रिडीम करेंगे। मतलब सर, सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की बात करें ना हम, तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने हैं सर? दो लाख, दो लाख ही है ना, बीस लाख है सर, बीस लाख है, कितने हैं? बीस लाख। और कहता है इसको रिडीम करेंगे टेन परसेंट प्रीमियम पे, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कितना आएगा? दो लाख। इसका मतलब सर बड़ी सीधी सी बात है, हमें बाईस लाख रुपए का इंतजाम करना पड़ेगा पेमेंट करने के लिए, और सीआरआर के अकॉर्डिंग या कुछ भी करो उसके लिए आपको बीस लाख रुपए का इंतजाम करना है। आगे देखना मजे की बात सवाल में क्या कहता है, fresh issue of equity share to be made extent of required terms of provision of the companies act दो हज़ार तेरह। फ्रेश इशू उतना ही करना जितना जरूरी है, ऐसा नहीं कि बहुत सारा करके बैठ जाना, यानी वही हो गया मिनिमम। अब मिनिमम में यहाँ पे कोई फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं लगाना सर आपको, क्यों नहीं लगाना, वो इक्वेशन नहीं बनाना, क्योंकि जो फ्रेश इशू है वो एट पार है। जब प्रीमियम होता है ना तब वो हम इक्वेशन बनाते हैं। आगे देखिए, all investment were sold of market value, market value यानी ये वाला इन्वेस्टमेंट जो था ना उसको बेच दिया आपने इतने का, तो सर फायदा हो गया, तो इन्वेस्टमेंट बेचने की एंट्री कर देंगे हम। Temporary bank overdraft to be arrange in case of shortage of fund, temporary bank overdraft, bank overdraft क्या हो गया हमारा, अगर कोई शॉर्टेज ऑफ फंड, मतलब भैया तुम पैसा बाईस लाख रुपए दोगे, मामूली अमाउंट है क्या बाईस लाख रुपए देना, आप दोगे तो आपके बैंक में शॉर्टेज हो जाएगा। जब बैंक में आपका शॉर्टेज होगा तो उस फंड का अरेंजमेंट करना, तो कहता है टेम्परेरी बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक वालों से बोलना भैया उधार दो हमें, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को क्या करना है, पेमेंट करना है। The company redeem preference share first April 2009 except the share holder 200 preference could not be trace. Sir इस लाइन का मतलब क्या है, जब हम रिडीम करने गए हमने बोला आजा भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर तेरे को पैसे देंगे, जिसमें से 200 शेयर होल्डर को देखते देखते परेशान हो गए, बुलाते रहे बुलाते रहे, वो मिला नहीं, कुड नॉट बी ट्रेस, तो उसको पैसे हम नहीं देंगे, जब मिला ही नहीं तो नहीं देंगे। यानी 22 लाख रुपए हम देने के लिए तैयार है, लेकिन 200 शेयर होल्डर के पेमेंट नहीं हो पाएगा। तो इसमें एक मजे की लाइन यही था जो कि था, subsequently the company issue bonus share in the ratio of equity share. कहता है सब्सिक्वेंटली इसके बाद, ये काम काज करने के बाद कंपनी ने बोनस शेयर इशू किया in the ratio 1 equity share for every 4, यानी 4 के बदले में हम एक दे देंगे equity share including the new issue, यानी नए इशू जो करे हैं उसके साथ साथ। तो सर हिसाब किताब बना लो ना कितने नए इशू करना है, बहुत सिंपल सी बात है। अब देखो हिसाब किताब बनाते हैं, हमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो पेमेंट करना है वो टोटल 22 लाख करना है, है ना। 22 लाख में तो 2 लाख रुपए क्या होगा इसका, बोलो, और 20 लाख क्या होगा फेस वैल्यू, ठीक है। इसका सीआरआर होता है, इसका कोई सीआरआर नहीं होता। अब देख लेते हैं हमारे पास रिजर्व फंड में कितने रुपए पड़े हैं। सर पहले हम देख लेते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना है भैया। सिक्योरिटी प्रीमियम में 3.20 है, तो भैया सिक्योरिटी प्रीमियम तो यूटिलाइज हो जाएगा। 3,20,000 है हमारे पास, तो 2 लाख तो सिक्योरिटी प्रीमियम यूटिलाइज हो गया, कोई चिंता वाली बात है ही नहीं, तो ये तो जीरो हो सकता है। आप फेस वैल्यू का इंतजाम करो, सिक्योरिटी प्रीमियम का तो इस्तेमाल ही नहीं हो सकता, तो ये तो रह गया, खत्म हो गया। चलो जनरल रिजर्व 12 लाख है, प्रॉफिट एंड लॉस 3,20,000 है, तो यानी 12 और 3 कितने हो गए, पंद्रह लाख बीस हजार। तो 15-20 में से अब कहां से लाएं पैसा, अब तो कोई उपाय है नहीं, अब क्या करो, फ्रेश इशू ही करो। तो कितने पैसे कम पड़ गए सर, कितने पैसे कम पड़ गए, ये कितने बचे, 4,80,000 कम पड़ गए, और 4,80,000 का ही फ्रेश इशू करना पड़ेगा। That is आपको चार कितने रुपए का एक शेयर नहीं बताया तो मान लो आपको 48,000 number of share fresh issue करना पड़ेगा, फ्रेश इशू करना पड़ेगा। अगर सिक्योरिटी प्रीमियम होता ना तो वही फंडा लग जाता सर, जो कि पहले हमने सीखा था इक्वेशन मेथड से कि कितना एन, यहाँ पे कोई इक्वेशन नहीं लगेगा, जितने पैसे चाहिए उतने करने पड़ेंगे। यहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम में कुछ पैसा बच जाएगा, कितना बच जाएगा सर, 1,20,000, क्योंकि इसको यूज ही नहीं किया जा सकता, उसको इस्तेमाल करना पॉसिबल ही नहीं है। बिल्कुल सर, चलिए यहां तक पहले कैलकुलेशन में देखिए आप किसी बच्चे को कोई डाउट है तो, यहां तक बच्चे को किसी को डाउट, सौ का, बिल्कुल सौ का ले लो, दस का ले लो, आपकी इच्छा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सौ का ले लो, दस का ले लो, आपकी इच्छा है, वो आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है, इसमें घबराने सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। थोड़ा सा इसके अंदर मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा क्योंकि हम ना इन्वेस्टमेंट को प्रॉफिट पे बेच रहे हैं, शायद देख लेते हैं। इन्वेस्टमेंट कितने का, आठ का, कितने का बेच रहे हो, चालीस अस्सी हजार और आगे। देखिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा चेंज कर देते हैं सर, क्या चेंज करोगे ये ध्यान से निकल गया सर। एक तो पंद्रह बीस हमारे पास है सर, पंद्रह बीस कैसे हैं इसको ही बता दें, यहाँ लिख देते हैं सर। हमारे पास जीआर में है कितना है बारह lakh sir, P and L में है कितना है तीन बीस, कितने हो गए पंद्रह बीस सर। जब हम उसको बेचेंगे ना, किसको, इन्वेस्टमेंट को, तो इन्वेस्टमेंट को बेचने के बाद भी हमारे पास आएगा अस्सी हजार। कैसे सर, आठ का सामान एक, तो कितने हो गए हमारे पास सोलह लाख। तो सर यहाँ पे हम ना ये पंद्रह की बजाय कि हम क्या लिख देते हैं सर, यहाँ सोलह लाख रुपए लिख देते हैं, तो चार लाख रुपए की रिक्वायरमेंट होगा, that is ten rupees का ईच मान लो, तो चालीस हजार फ्रेश इशू करेंगे, that's it. कोई दिक्कत कोई परेशानी, फटाफट से काम स्टार्ट कर देते हैं, बड़ी देर हो गई इसको पढ़ते पढ़ते। पहले इन्वेस्टमेंट बेचो, तो इन्वेस्टमेंट बेचोगे तो बैंक में पैसा आएगा सर, बैंक में कितना पैसा आएगा बता दो फटाफट, आठ लाख अस्सी हजार। आपका इन्वेस्टमेंट कितने का था, टू इन्वेस्टमेंट सर आठ लाख का था, बाकी क्या हो गया सर, प्रॉफिट हो गया, तो to profit and loss profit हो गया कितने का, अस्सी हजार। लो जी लो इन्वेस्टमेंट बेच दिया, हमारे पास इन्वेस्टमेंट बिक गए आठ लाख अस्सी हजार खाते में आ गया है, ध्यान रखिएगा क्योंकि एक लोन लेने वाली भी बात बोल दी इस क्वेश्चन ने, उसको भी हमें पूरा करना है, है ना, लोन लेने की बात भी बोल दी है। चलिए अब बुला लेते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, भैया आ जाओ या फ्रेश इशू कर देते हैं। तो बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में पैसा आ जाएगा कितने सर, चार लाख रुपए, और two six share application, share application कितना आ जाएगा सर, वो भी चार लाख आ जाएगा। और अगली एंट्री क्या करेंगे sir, share application to equity कितने, चार लाख, सिक्योरिटी प्रीमियम है ही नहीं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कुछ भी। चलिए बुला लीजिए, किसको बुला ले भाई, प्रेफरेंस शेयर होल्डर आ जाओ, कितने परसेंट, आठ परसेंट, आठ परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने, बीस लाख। भैया तुम्हें सिक्योरिटी प्रीमियम देंगे, चिंता मत करो, कितने, दो लाख। और आ जाओ प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितने, बाईस लाख। जैसे ही हम इसे पेमेंट देने पहुंचे तो हमारा कुछ शेयर होल्डर था भाग गए, यानी मिले नहीं, भाग नहीं गए, बेसिकली मिले नहीं। कितने प्रेफरेंस शेयर होल्डर नहीं मिले सर, दो सौ। तो दो सौ को हम कितना नहीं दे पाएंगे, एक सौ दस रुपए नहीं दे पाएंगे। इसका मतलब दो सौ इंटू एक सौ दस कितने हो जाएंगे, ग्यारह दूनी बाईस, यानी बाईस हजार रुपए नहीं दे पाएंगे, यानी बाईस हजार रुपए नहीं पेमेंट करना। यानी जब हम करेंगे ना प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ड्यू तो सबको किया लेकिन पेमेंट सबको नहीं हो पाएगा, तो बाईस हजार कम हो जाएगा बाईस लाख में से, तो कितना हो जाएगा, इक्कीस लाख, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार टू बैंक। बताइए किसी बच्चे को कोई समस्या, टू बैंक इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, twenty one lakh seventy eight thousand rupees. तो सर यहाँ पे क्या है सर, पैसा कितना है सर, पैसा कितना है, बाईस लाख देना था, मैं तैयार था बाईस लाख देने के लिए, लेकिन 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 मगर इसमें से कितने बाईस हजार रुपए नहीं दे पा रहा हूं, नहीं दे पा रहा हूं इन द सेंस कहता है ना क्वेश्चन में, सवाल को देखिए ना, आपको कह रहा है ये, कहाँ कह रहा है अभी दिखाते हैं आपको। सर क्या कह रहा है पढ़िए, the company redeem preference share on first April except in case share holding, जिसके पास 200 शेयर है preference share, who could not be trace, trace का मतलब नहीं पाया गया तो पैसे भी नहीं देंगे भाई, सीधी सी बात है। तो यहां पे ये पेमेंट हमारी हो गई है। मैं अगेन कहूंगा बीइंग लिखना बहुत जरूरी है, फॉर्मेट करना बहुत जरूरी है, सब चीजों का ध्यान रखना। सर सैंपल पेपर आ गया क्या मार्केट में? नहीं आया जी, नहीं आया। आ, आने बस आ जाएगा, पूरे पेपर करेक्शन लग रहे हैं, आ जाएगा, आप चिंता मत करो। जैसे आएगा सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, फोन नंबर दे दूंगा, सबसे पहले आप ही खरीद पाओगे उसको। चलिए बताइए, बताइए कोई दिक्कत। अब एसपी टू एसपी कर दें, कर दें एसपी टू एसपी। सर लो जी, क्या हुआ, एसपी टू एसपी, और ये एसपी टू एसपी कितने होंगे, दो लाख और दो लाख, ठीक है सर, दो लाख, यस दो लाख ही तो करा था डेबिट, पूरे को राइट ऑफ करना पड़ेगा आपको। चलिए ये हो गया। कहता है pass journal entry transaction in the books of Rainbow Limited, सारी की सारी जर्नल एंट्री हमने कर दी, किसी में किसी को कोई दिक्कत है तो बता दीजिए। बोनस इशू रह गया है ना, बोनस इशू, बैंक ओवरड्राफ्ट भी रह गया, बोनस इशू भी। चलिए बोनस इशू निकाल लेते हैं। सर बताइए बोनस इशू, बोनस इशू देखिए शेयर कितने हो गए, चार लाख ये, और पहले से कितना पड़ा हुआ है हमारे पास, पहले से पड़ा हुआ है हमारे पास बीस लाख, चार लाख ये और पहले से पड़ा हुआ है हमारे पास कितना सर, कितना सर, बीस लाख, यानी चौबीस लाख, चौबीस लाख रुपए का है। बोलता है जिसके पास कितने हैं, एवरी फोर को देंगे एक, तो डिवाइडेड बाय फोर, चौबीस लाख, यानी सर छह लाख का बोनस इशू करना है। और रुपीस के टर्म्स में बताएं, नंबर के टर्म्स में बताएं तो सर साठ हजार रुपए का बोनस शेयर करना है। साठ हजार बोनस शेयर के लिए आपको छह लाख का सीआरआर चाहिए, जिसमें से कितने का सीआरआर बना लिया, बहुत सारा सीआरआर। ओ my God, CRR भी तो नहीं बनवाया आपने भाई, गलत सलत करवा रहे हो, सीआरआर बनवाया ही नहीं। अब आपसे एग्जाम में भी ऐसी गलती हो सकती है ना, तो डरने की कोई बात नहीं, अब सबसे लास्ट में कर दो सीआरआर की एंट्री, कोई नंबर थोड़ी ना कटेंगे। तो सीआरआर में क्या जाएगा sir, general reserve, general reserve के बाद profit and loss, general reserve कितने का, बारह लाख का, ये कितने का, चार लाख का, और टू सीआरआर सोलह लाख का। समझे? अब बोनस इशू कर दें, बोनस इशू करते हैं हम, सीआरआर को डेबिट करो, कितने सर, कितने पैसे की जरूरत है सर, छह लाख, और to bonus issue, bonus issue छह लाख, और बोनस इशू के बाद क्या करें हम आगे, बोनस इशू छह lakh, to equity share capital याद आया, छह लाख, ये लीजिए।
कोई दिक्कत है तो बताइए। बोनस इशू ज्यादा का है क्या? चौबीस लाख ही थे ना, बोल रहे हो? हाँ। क्या चार लाख के तो शेयर पड़े हैं, देखना कितने के शेयर है, गलत करा दिया। अरे देखना कितने के शेयर है जरा, चालीस नहीं है, चार लाख है। हाँ चालीस लाख के शेयर है ना, तो बोनस इशू तो कुछ और निकलेगा। एंट्री आप करोगे, मैं तो नहीं करूँगा। चालीस लाख और फ्रेश इशू चार लाख, टोटल चौवालीस लाख, और एक शेयर के कितने के शेयर के बदले? चार के बदले, तो डिवाइडेड बाय चार यानी ग्यारह लाख। लो ये गड़बड़ करा दिया, कोई बात नहीं, बस यहाँ ग्यारह ग्यारह लाख करना है। समझ में आया ग्यारह लाख कैसा है? चलो डन डन डन। कौन सा? अच्छा बैंक ओवरड्राफ्ट का हिसाब किताब बता देते हैं, लेने के लिए बोला है हालाँकि इसने। चलो बैंक ओवरड्राफ्ट भी बोल रहे हैं, रह गया तो चलो हिसाब किताब, वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। टोटल पैसा कितना चाहिए था? टोटल पैसे कितने चाहिए था सर? टोटल पैसा चाहिए था हमें बाईस लाख नहीं, इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, बाईस लाख इक्कीस लाख अठहत्तर हजार। बैंक में कितना पैसा पड़ा है? चार लाख। ध्यान रखना बैंक में कितना था? चार लाख। प्लस फ्रेश इशू से कितने आए? याद करो फ्रेश इशू से कितने आए, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, बस चार लाख। और कहीं से पैसा आया? एसेट्स इन्वेस्टमेंट बेचा आठ लाख अस्सी हजार। टोटल पैसे कितने हो गए? आठ और आठ सोलह लाख अस्सी हजार। और कहीं से पैसे आया देखो, और कुछ बेचा उचा हमने क्या? नहीं आया। माइनस कर दो इक्कीस लाख अठहत्तर हजार। इतना पेमेंट किया तो बाकी ओवरड्राफ्ट होगा ना सर। सोलह लाख अस्सी हजार माइनस इक्कीस लाख अठहत्तर हजार, तो बाकी ओवर चार लाख अंठानवे हजार आपको बैंक से लोन लेना पड़ेगा। इसको क्या लिखना है नोट में लिख देना। बाकी बैलेंस शीट बनाने को बोला नहीं गया, बैलेंस शीट अगर हम बनाते तो हो जाता फिर। बताइए कोई डाउट? डन। ये चैप्टर खत्म। देखो लास्ट सवाल था और हमारी किताब के कितने सवाल कर चुके हैं, ये सिक्सटीन था। आप देखोगे किताब के अंदर आपको सेवनटीन भी मिल जाएगा, फटाफट से हो जाएगा, आपकी जिम्मेदारी है।
एटीन और नाइनटीन मैंने कहा था मैं ही कराऊँगा, कोई बात नहीं, अगली क्लास में इसको कर लेंगे। फिर वैसे खत्म हो गया कॉन्सेप्चुअली, सारे कॉन्सेप्ट इस चैप्टर के कवर अप हो गए हैं, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आज हुआ है इक्वेशन मेथड वाला और could not trace वाला, जो कि हमने ये किया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्लास है अभी नौ बजे भी एक और क्लास है, जीएसटी वाले बच्चों की क्लास है अभी, तो आज तो मैं डाउट भी नहीं ले पाऊँगा आपके, अगली क्लास में डाउट भी ले लेंगे, ठीक है। और बच्चे कह रहे हैं sir please switch on my mic, आपके माइक को मैं थोड़ी स्विच ऑन कर सकता हूँ सर। जो क्वेश्चन आपने नहीं कराया मैंने तो सारा करा दिया इसमें से, इसके तो सारे ही हो गए जो मैंने स्लाइड लगाए हैं। अब मैंने वो सोच रखा है कि जो स्लाइड लगाऊँगा उसके क्वेश्चन छोड़ने नहीं है, सारे करवा दिए। ये देखो, अच्छा एक रह गया, चलो ये अगली क्लास में देख लेना। बोनस इशू के वजह से छोड़ा था, वैसे इसमें कुछ लॉजिक और कोई इतना बड़ा डिमांडिंग में है नहीं कि क्या करना है। ठीक है, अगली क्लास आ रही है अभी, तो प्रीवियस चैप्टर के भी ठीक है करेंगे। मैं आपको एक चीज बता दूँ, एक पॉइंट बता दूँ सर, क्या पॉइंट बता दो, मैं अगले चैप्टर को बिल्कुल हाथ नहीं लगाऊँगा जब तक कि आपके सारे डाउट नहीं निपट जाते पुराने। अगले चैप्टर पे नहीं जाऊँगा, जिस दिन डाउट खत्म होगा पहले टेस्ट, फिर आपका अगला चैप्टर करवाऊँगा। ऐसे क्या रहेगा, मेरे लिए बहुत आसानी हो जाएगी कि मुझे डाउट बच्चों के बार बार नहीं लेने पड़ेंगे। दूसरी बात, हमारा चैप्टर एक फ्लो में आएगा कि ये चीज़ कंप्लीट हो चुका है, सीधी बात। चलिए सर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। 200 शेयर नहीं दिए उसने माइनस कैसे किया? 200 शेयर नहीं दिए तो मैंने बस अमाउंट में माइनस होगा और कहीं माइनस नहीं होगा, सिर्फ अमाउंट में माइनस होगा, बाकी सब कुछ तो रहेगा ही, बस अमाउंट में माइनस करना है। बैलेंस शीट में फर्क दिखेगा बिल्कुल, बैलेंस शीट में रहेगा हमारा प्रेफरेंस शेयर उतने का रह जाएगा, तो बैलेंस शीट के बैंक से भी कम होगा, लेकिन बैलेंस शीट बोला ही नहीं बनाने को। I want to ask doubt, बताइए विष्णु क्या डाउट है, बताइए विष्णु क्या डाउट है। अरे भाई साहब बाईस हजार का कैसे आया, बाईस हजार कैसे आया, कहाँ फंस गए ये बच्चे? आप एक बार दोबारा देखना ये पूरे वीडियो को। बाईस हजार ये वाला पूछ रहे हो कैसे है, बाईस लाख है भाई साहब। और कुछ बच्चे कौन सा, अच्छा ये ये 200 कुड नॉट ट्रेस और एक को 110 रुपए वापसी करना है तो यहाँ से बाईस हजार आया। और एक पूछ रहा है कि सर दो इक्कीस अठहत्तर कैसे आए, ये लो मैंने ये बताया तो बाईस लाख में से इस बाईस हजार रुपए माइनस करेंगे तो इक्कीस अठहत्तर बचेगा। चलो ज्यादा डाउट सर नरेशन जरूरी है, बिल्कुल बिना नरेशन के आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। पहली क्लास में देखें नरेशन दे रखा है। सर शेयर वाले चैप्टर में मैं शेयर वाले चैप्टर अगली क्लास में लूंगा डाउट, अगली क्लास में मैं डाउट लूंगा जिन बच्चों के रह गए। एक तो शेयर कैपिटल के ढूंढ के निकाल लेना, दूसरा इसके भी निकाल लेना जो भी बनते हैं आपके, मैंने सारे क्वेश्चन दे दिए, डाउट निकाल लेना, मैं क्लास में ही सॉल्व करूंगा। और आपका कौन सा करवाया मैंने, बाय बैक का, बोनस का जो भी मिलता है, ये चैप्टर के डाउट लेना, अगली क्लास में सिर्फ डाउट ही लेंगे। और डाउट पहले आप भेज देना मुझे व्हाट्सएप पे, अभी जो रिसेंट भेजेंगे उनका देख पाऊंगा, ताकि मैं उसको पहले स्लाइड पे लगा लूं और उसको क्वेश्चन कर पाऊं, ठीक है।